Hello everyone, my name is Hitendra Chaudhary and I welcome to all of you to Prep IAS. दोस्तों, आज के इस मैराथन सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Environment और Ecology का current affair. और ये current affair हम लोग पिछले साल के जनवरी के महीने से लेके अप्रैल 2022 तक कवर करने वाले हैं। तो बहुत ही एक्सटेंसिव और डिटेल्ड वीडियो होने वाली है, काफ़ी लंबा मैराथन सेशन होगा और इस सेशन में जितने भी टॉपिक हम लोग इंक्लूड कर रहे हैं बहुत ही सोच समझ के और बहुत सारे रिसोर्सेज को कंसीडर करके इनको किया गया है। तो आप इसको अपना एक वन स्टॉप सॉल्यूशन मान सकते हो। तो अपने प्रीलिम से पहले इन वीडियोस को ज़रूर देखें और वीडियो के साथ साथ आपको ये डॉक्यूमेंट भी प्रोवाइड करवा दिया जाएगा जहां से आप अपने current affair को आराम से पढ़ सकते हो। और उसके बाद जब आप टेस्ट सीरीज वगैरह लगाओगे तो कुछ टॉपिक आपके वहां से कवर हो जाएंगे। तो एक बहुत ही डिटेल्ड, एक एक्सटेंसिव तरीके से हम लोग यहाँ पे current affair कवर करने वाले हैं, क्योंकि आपको पहले से ही पता है कि जो Environment Ecology का हमारा सब्जेक्ट होता है वो ज़्यादातर current affair बेस्ड होता है। Current affair से वहां से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, अपनी सीट की पेटी बांध लीजिए क्योंकि फ्लाइट थोड़ी लंबी होने वाली है, और अपने ईयरफोन लगा लीजिए, अपनी नोटबुक हाथ में ले लीजिए और आपके आसपास कोई डिस्टर्बेंस नहीं होनी चाहिए, तभी इस सेशन का मजा भी आने वाला है। कई बार टॉपिक आपको ऐसे लगेंगे जो बहुत ईजी हैं, आपने पहले किए हुए हैं। कई सारे टॉपिक आपको मीडियम लेवल के लगेंगे और कुछ टॉपिक ऐसे भी होंगे जो आपने पहली बार सुने होंगे। तो कोशिश करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक को, सारे के सारे टॉपिक को थोड़ा सा ईजी वे में आपको बताया जाए। इसी के साथ आज के इस मैराथन सेशन की शुरुआत करते हैं और जो बच्चे इस साल का Prelims दे रहे हैं उनको मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक। शुरुआत करते हैं दोस्तों, चलिए पहले टॉपिक से। पहला टॉपिक आपके सामने है adaptation gap report 2020। Adaptation gap report 2020। देखिए, जब भी हम लोग कोई भी रिपोर्ट आप पढ़ो Environment Ecology के सेक्शन में, तो इसमें हर रिपोर्ट के बारे में दो तीन चीज़ें ऐसी हैं जो आपको खास ध्यान रखने की ज़रूरत है। पहली बात तो आपका उसका ईयर पता होना चाहिए कि वो रिपोर्ट कब इश्यू हुई, कब पब्लिश हुई। दूसरी चीज़, आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी मिनिस्ट्री है इंडिया में, मैं इंडिया की बात कर रहा हूं, और कौन सा डिपार्टमेंट है इंडिया में जो उस रिपोर्ट को रिलीज कर रहा है। अगर वो कोई इंटरनेशनल रिपोर्ट है तो आपको उस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का पता होना चाहिए, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन उसको रिलीज करती है। उसके अलावा कई बार ऐसा होता है कि कुछ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो हमारी जो लोकल एजेंसीज होती हैं उनके साथ कोलैबोरेशन करती हैं, तो कौन सी एजेंसी ने कोलैबोरेशन किया है वो आपको पता होना चाहिए। उस रिपोर्ट का एम क्या है, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। और रिपोर्ट्स के अंदर एक थीम भी होती है।
ठीक है, एक थीम होती है, वो थीम के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हर रिपोर्ट के बारे में बेसिकली आपको पता होना चाहिए। उसका एम क्या है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है, कोई एनजीओ है, कुछ भी है, इंडिया में वो कहाँ पे उसको किसके साथ कोलैबोरेट उसको किया गया है, इंडिया में कौन सी नोडल एजेंसी है, कौन सी मिनिस्ट्री है, कौन सा डिपार्टमेंट है जो उसकी इंप्लीमेंटेशन वगैरह को देखता है, कौन से ईयर में वो पब्लिश हुई थी, ये कुछ कुछ चीज़ें आपको हर रिपोर्ट के बारे में पता होना चाहिए। यहीं से आपके Prelims में सवाल पूछा जा सकता है। उस रिपोर्ट की ADAPTATION क्या होगी, उसका लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म इंपैक्ट क्या होगा, उस रिपोर्ट के अंदर कौन सी कमियाँ हैं, उसके अंदर कैसे उसको हम लोग इंप्रूव कर सकते हैं, उसके अंदर कौन कौन सी रिकमेंडेशंस हैं, कौन सी सजेशंस हैं, वो सब आपका मेंस के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होता है। लेकिन Prelims के लिए ये चार पाँच चीज़ें आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। ठीक है, चलिए तो बात करते हैं ADAPTATION गैप रिपोर्ट के बारे में। तो सबसे पहले पता होना चाहिए किसने इसको रिलीज किया था। दोस्तों ये रिलीज की गई थी किसके द्वारा, यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम के द्वारा। यहाँ पे एक चीज़ और आपको बताता चलूँ, जब भी आप इस तरह की कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी आ, कमेटी या कोई कमीशन, इनकी अगर आप रिपोर्ट पढ़ते हो ना, उनके बारे में तो आपको सेपरेटली भी पता होना चाहिए। अगर यहाँ पे यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम के बारे में बताया है तो इसके बारे में आप सेपरेट जाके ज़रूर पढ़ें, और मोस्ट प्रोबेबली आपने अपने नोट्स भी बना रखे होंगे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के, तो वो आप वहाँ पे भी इसको कवर कर सकते हो, क्योंकि जीएस पेपर थ्री में तो ऑलरेडी हमारे पास एक सेपरेट टॉपिक है ना, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। तो ऑर्गेनाइजेशन वो चाहे आपके इकोनॉमी वाले सेक्शन से हो, जैसे डब्ल्यूटीओ वगैरह ये सब होती हैं, आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक वगैरह, एशियन डेवलपमेंट बैंक, वो सब, या फिर आपके Environment सेक्शन से हो, या फिर जो जनरल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो हो, वो सब के बारे में आपको पता होना चाहिए। आपसे एग्जाम में डेफिनेटली पूछ सकता है, और खासकर वो ऑर्गेनाइजेशन जहां पे इंडिया एक स्टेक होल्डर है, वो भी आपको पता होना चाहिए। तो ये रिपोर्ट किसने रिलीज़ की थी? यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम ने इसको रिलीज़ किया था। अब इसका मेन मोटिव क्या है, वो मोटिव आप यहाँ पे जानिए। देखिए इसी रिपोर्ट का मेन मोटिव है ना, वो एक सिंपल से शब्दों में आपको अगर मैं बताऊं तो वो ये है। देखिए, The aim of report is to inform national and international efforts to advance climate change adaptation. देखिए इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी कंट्री जब Environment प्रोग्राम को लेके अपने कंट्री में कोई कोई प्रोग्राम चलाती है या कोई कानून पास करती है तो उसका एक टारगेट होता है, है ना, उसका एक टारगेट होता है। अब टारगेट तो आपने सेट कर लिया, लेकिन ऐसा जरूरी तो नहीं कि वो टारगेट आप अचीव भी करोगे। तो आपने जितना अचीवमेंट किया है।
और आपने जितना टारगेट रखा था उसके बीच में कितना गैप है, उसको कहा जाता है ADAPTATION GAP REPORT, राइट। तो ये हर कंट्री के लिए है कि जितना आपने टारगेट सेट किया था और उसमें से कितना आपने अचीव किया है और अपने टारगेट को अचीव करने के लिए कितना एफर्ट आपको और लेने की जरूरत है, कौन-कौन से स्टेप को अडेप्ट करने की जरूरत है, उसे कहते हैं ADAPTATION GAP REPORT, right. United Nations Environment Programme has managed the production of UNEAG report series since the first edition in 2014. सबसे पहला एडिशन कब आया था? 2014 में आया था। ये भी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। कहता है इसमें कई सारी चीजें होती हैं। एक होती है ADAPTATION कॉस्ट, कि मान लो आपको मीथेन को जो है रिड्यूस करना है, अब ये आपका मान लो टारगेट है, अब इस टारगेट को आप ऐसे तो अचीव नहीं कर सकते, उसके लिए जो भी आप पॉलिसी बनाओगे, जो भी टेक्नोलॉजी आप अडेप्ट करते हो, उसके लिए तो भैया कॉस्ट लगेगा। कॉस्ट बहुत सारी चीज़ों के लिए लगता है, आपको उसके लिए प्लानिंग करनी पड़ती है, लोगों को हायरिंग करनी पड़ती है, उसके लिए आपको बहुत सारी चीज़ें प्रिपेयर करनी पड़ती हैं, फिर जाके आप उसको इंप्लीमेंट करते हो। इन सभी के लिए लगता है कॉस्ट, राइट। तो जितना उस टारगेट को अचीव करने के लिए कॉस्ट चाहिए और कितना हमारी सरकार उसके लिए फंड दे रही है, वो जो गैप होता है ना, वो भी इस ADAPTATION GAP REPORT के अंदर इंडिकेट किया जाता है, राइट। चलिए आगे क्या कहता है देखिए, ये सिंपल सी स्लाइड आपको यहाँ पे दी हुई है। कहता है कि फाइनेंस बढ़ाना है। एक्चुअली दुनिया में इस समय समस्या पता क्या है, क्लाइमेट चेंज से बड़ी समस्या है फंडिंग की। कि हमें पता है क्लाइमेट चेंज है, हमें यह भी पता है क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए क्या किया जाना चाहिए, थ्योरी वाला पार्ट हम सबके पास है और एक्चुअली हमारी नीयत भी है, हम करना भी चाहते हैं, लेकिन उसमें हमारी आ जाती है मजबूरी। मजबूरी क्या है? फाइनेंस। मजबूरी है फंडिंग। तो जो हम चाहते हैं और जो हम कर रहे हैं उसके बीच में एक्चुअली काफी गैप है, और वो गैप है फंडिंग, फंडिंग नहीं है। तो पहली बात तो आपको फाइनेंस यहां पे बढ़ाने की जरूरत है, ये यहां पे कह रहा है। आगे देखिए क्या कहता है, कहता है इस रिपोर्ट के अंदर कुछ कुछ हाईलाइट इन्होंने दी हैं। कहता है the annual cost of adaptation to the effect of the climate change for the developing countries estimated to be at least quadruple by the 2050। मतलब डेवलपिंग कंट्री, अब यहां पे आप इंडिया का एग्जांपल ले सकते हो। कहता है कि इंडिया को आज जितनी जरूरत है, आज 2022 के अंदर, क्योंकि रिपोर्ट वैसे 2020 की है, 2020 कह सकते हो, जितना इंडिया को 2022 में चाहिए पैसा, 2050 में इस पैसे की रिक्वायरमेंट 4 गुना ज्यादा हो जाएगी।
आज जो इसकी रिक्वायरमेंट है वो है 70 बिलियन डॉलर। 2050 तक जाते जाते यह रिक्वायरमेंट आपकी 280 से लेके 500 बिलियन डॉलर हो जाएगी। बिलियन, मिलियन की बात नहीं कर रहा हूं, मिलियन तो कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। तो वो इस रिपोर्ट के अंदर बेसिकली यहाँ पे मेंशन किया गया है। बाकी ये जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं ये इतनी खास नहीं। The ever increasing adaptation cost has also outpaced the growth of the adaptation finance. मतलब ये कहता है देखिए ये फाइनेंस जितना हमें चाहिए और जितनी हमें रिक्वायरमेंट है वो एक दूसरे के पीछे भाग रहे हैं, और हमें हमेशा अपनी रिक्वायरमेंट से ज़्यादा पैसा चाहिए, बेसिकली उसके बारे में बात कर रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से सारी समस्याएं क्रिएट हो गई हैं। और जो जैसे हमारी डेवलपिंग कंट्री है या जो अंडर डेवलप्ड कंट्री है, एशियन कंट्री है, अफ्रीकन कंट्री है, साउथ अमेरिकन कंट्री है, वो डेवलपिंग कंट्री से लगातार फाइनेंस की डिमांड करती रहती हैं। नीयत तो हमारी भी है भैया एफर्ट लेने की, लेकिन मजबूरी में हमारे पास फंड नहीं है, तो आप हमें फंड दे दोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, फंड वहाँ से हमें मिल नहीं रहा है। तो इनका कहना है कि इस समय ये जो गैप है उसमें कौन-कौन से चैलेंजेस हैं, क्यों नहीं हम अचीव कर पा रहे हैं अपने गोल्स को, what are the global challenges. देखिए कहता है राइजिंग टेम्परेचर, सबसे बड़ा तो चैलेंज यही है। हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि वर्ल्ड के टेम्परेचर को थ्री डिग्री, अ, मतलब सॉरी टू डिग्री और 1.5 डिग्री के बीच में रोक दिया जाए। बेस्ट एफर्ट अगर हम लोग लेंगे तो 1.5 डिग्री, लेकिन चलो कोई बात नहीं, 2 डिग्री तक हम लोग मैनेज कर सकते हैं। लेकिन रिपोर्ट का कहना है कि एक्चुअली हम लोग ना तो 1.5 डिग्री ना ही 2 डिग्री, हम लोग बढ़ रहे हैं 3 डिग्री टेम्परेचर राइज की तरफ। और एक बात मान के चलिए, अगर 3 डिग्री टेम्परेचर राइज हो गया ना तो फिर हालत ख़राब होने वाली है, फिर आपके पास करने के लिए कुछ नहीं होता। वो बोलते हैं ना जंगल में आपके पास सामने शेर आ गया तो भाई आप क्या करोगे, फिर हम कुछ नहीं करेंगे ना, फिर जो करेगा शेर करेगा। तो एक बार अगर टेम्परेचर 3 डिग्री के आसपास पहुंच गया तो फिर सारा काम नेचर करेगा, हम लोग उसके बारे में फिर ज़्यादा कुछ कर नहीं पाएंगे, सिचुएशन बहुत ख़राब हो जाएगी, ठीक है। कहता है पेंडेमिक की वजह से क्या हुआ, पेंडेमिक की वजह से हमारी फंडिंग और भी कम हो गई, ADAPTATION गैप और भी ज़्यादा बढ़ गया क्योंकि इंडस्ट्री बंद हो गई, एफर्ट बंद हो गए, सारी सरकारों का ध्यान कहाँ चला गया, पेंडेमिक की तरफ चला गया, क्लाइमेट चेंज वो सेकेंडरी हो गया। ये इन्होंने बात बोली है। कुछ और छोटे-छोटे चैलेंजेस हैं। एक्चुअली जो चैलेंज वाला पार्ट है ये आपका मेंस के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Prelims के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, तो इसलिए मैं इसको थोड़ा यहीं पे छोड़ सकता हूँ। आगे बढ़ते हैं। जो स्पीसीज, खास स्पीसीज होते हैं, ऐसे स्पीसीज या तो जो नॉर्मल कैटेगरी से वल्नरेबल में आ गए हैं, या फिर वो वल्नरेबल से क्रिटिकली एंडेंजर्ड में आ गए हैं, और या फिर उसका रिवर्स होता है। कई सारी स्पीसीज ऐसी भी होती हैं जो पहले क्रिटिकली एंडेंजर्ड थी, अभी वो वल्नरेबल में आ गई हैं।
दोनों तरह की स्पीसीज के बारे में आपको पता होना चाहिए, और अगर वो स्पीसी खास कर अगर वो इंडिया से बिलोंग करती है तो आपको ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में इस चीज़ को खास ध्यान रखा जाता है जो इंडिया स्पेसिफिक स्पीसीज होते हैं। और ये जो स्पीसी है जिसका नाम है Kolar Leaf-Nosed Bat, देखिए वैसे भी आजकल केजीएफ बहुत पॉपुलर हो रहा है, है ना। कोलार केजीएफ का क्या मतलब होता है? Kolar gold KGF, Kolar gold field, जहां से सोना निकाला जाता है भैया। और ये कर, पड़ता कहाँ पे है? कर्नाटका के अंदर पड़ता है। तो वहीं से रिगार्डिंग एक और न्यूज़ है, इसका नाम है Kolar Leaf-Nosed Bat, क्योंकि ये जो बैट है, ये जो बैट को क्या बोलते हैं हिंदी में, चमगादड़, इसका जो नोज है बेसिकली, इसका जो माउथ है वो पत्ते के जैसा नजर आता है, इसीलिए इसका नाम पड़ा। तो जैसा ये दिखता है वैसे इसका नाम है। न्यूज़ में क्यों है ये? न्यूज़ में इसीलिए है क्योंकि ये बिल्कुल विलुप्त होने वाली है, एक्सटिंक्ट होने वाली है, thanks to humans, thanks to climate change, thanks to loss of habitat, thanks to illegal killing of the wildlife. So many wildlifes are in the danger position now. तो हमारा जो बैट कंजर्वेशन इंडिया ट्रस्ट है, बहुत बड़े लेवल पे, जिसको कहा जाता है वॉर फुटिंग, मतलब बहुत बड़े लेवल पे इस बैट को बचाने में जुट गया है ताकि इसका एक्सटिंक्शन ना हो और इसको सेव किया जा सके। कहाँ मिलता है? कर्नाटका में मिलता है। Prelims के लिए ये इंफॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड है। थोड़ा सा कुछ और चीज़ें इसके बारे में आपको जाननी है तो आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। इसका जो कॉमन नेम होता है वो होता है Kolar Leaf-Nosed Bat और leafleted leaf nose bat. Scientific name याद करने की जरूरत नहीं है, इतना ज़्यादा UPSC में वो डीप ले जाएगा नहीं, ठीक है। कौन सी फैमिली से बिलोंग करता है ये भी इतना Prelims में नहीं पूछा जाता। आपका मन करे तो आप पढ़ सकते हो, क्योंकि फिर इतनी छोटी छोटी डिटेल करने लगेंगे तो डेटा बहुत ज़्यादा हो जाता है, और फिर जितना डेटा हम लोग याद करते चले जाते हैं पीछे से उतना ही भूलते चले जाते हैं। तो कम से कम ऐसी इन्फॉर्मेशन पर ज़्यादा फोकस करें जहाँ से चांसेस जो हैं वो ज़्यादा हैं। कहाँ मिलता है? इसका जो नेचुरल हैबिटाट होता है वो होता है सब ट्रॉपिकल और tropical dry forest and caves. गुफाओं में पाई जाती हैं भैया चमगादड़। आपने बैटमैन देखा होगा ना, वो बैटमैन जब नीचे जाता है अपने घर के, वहाँ पे केव होती है, उसमें दुनिया भर के बैट्स होते हैं। गुफाओं में जो पुराने जो बंद हुए कुएं होते हैं या फिर डीप जंगलों में पाए जाते हैं, वहाँ पे मिलते हैं। और ये सब ट्रॉपिकल और ट्रॉपिकल रीजन में मिलते हैं, मतलब ये ठंडी जगह पे नहीं मिलते हैं। और इंडिया तो एक ट्रॉपिकल कंट्री है ना, तो इसीलिए कर्नाटका वाले रीजन में ये पाए जाते हैं। It is endemic to India, मतलब ये इंडिया में ही पाए जाते हैं।
ठीक है, कहाँ पे मिलते हैं इसके लिए? केव है, एक खास केव, क्या नाम है उसका? हनुमान हल्ली विलेज में कोलार डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है वहां पे केव्स पाई जाती हैं, वहां पे मिलता है ये स्पेशल बैट हनुमान हल्ली। याद रखना इसको, हनुमान हल्ली गांव है, वहां पे कोई केव है उसके अंदर पाए जाते हैं। सिर्फ और सिर्फ हमारे पास 200 के आसपास बचे हुए हैं, इसीलिए इसको प्रोटेक्ट करना ज़रूरी है। और क्रिटिकली एंडेंजर्ड है भैया ये आईयूसीएन की लिस्ट में। तो अभी कई बार स्टूडेंट को ये डाउट होता है कि हम लोग किस चीज़ को पढ़ें। आईयूसीएन की जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज होते हैं वो आपका पढ़ना होता है। उसके अलावा जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 है, यहाँ के जो खासकर शेड्यूल 1 और शेड्यूल 2 वो आपको पढ़ना रहता है। हालांकि शेड्यूल 3 और 4 5 भी पढ़ लोगे वो भी सही है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कम से कम 1 और 2 तो आपको मस्ट है याद करना। उसके अलावा साइट्स के कौन से अपेंडिक्स में आता है, अगर साइज के साइट्स के वो अगर अपेंडिक्स 1 में आता है तो आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जो कैटेगरी होती है ना, वो स्पीसीज उनको सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन की रिक्वायरमेंट होती है, वो कीस्टोन स्पीसीज होते हैं, राइट, और इनको सबसे ज़्यादा प्रोटेक्शन कानून के द्वारा दी जाती है। तो ये आपको ज़रूर याद करने पड़ेंगे। तो इस बैट के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, Sigur plateau ये क्या है इसके और ये न्यूज़ में क्यों है? देखिए एक चीज़ आपको मैं बताता चलूं कि इंडिया में जो 30% से ज़्यादा जो एलिफेंट पाए जाते हैं वो एक्चुअली आपके पाए जाते हैं कर्नाटका के अंदर, लेकिन तमिलनाडु और केरला यहाँ पे भी काफ़ी बड़े नंबर ऑफ संख्या में आपके पाए जाते हैं एलिफेंट। और एलिफेंट की एक खास बात होती है, एलिफेंट का एक कॉरिडोर होता है बेसिकली, कॉरिडोर। कॉरिडोर का मतलब होता है रास्ता, क्योंकि एलिफेंट भी जो है वो एक तरह से माइग्रेशन करते हैं from one place to another place. तो और, और एलिफेंट के रास्ते फिक्स होते हैं, ये अपना रास्ता चेंज नहीं करते हैं। इनकी मेमोरी बहुत शार्प होती है, कई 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 सालों के बाद भी वो अपने रास्ते से ही जाते हैं। एलिफेंट की एक खास बात होती है। तो इनके कॉरिडोर्स को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एलिफेंट हमारा एक हेरिटेज एनिमल भी है और एक कीस्टोन स्पीसीज भी है। और इसी तरह का एक और एक जो हम लोग यहाँ पे कॉरिडोर की बात कर रहे हैं वो है Sigur plateau में, इसीलिए थोड़ा सा न्यूज़ में है। जैसा कि आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, यहाँ पे हमारा आता है वेस्टर्न घाट, इधर से हमारा आता है ईस्टर्न घाट। ईस्टर्न घाट और वेस्टर्न घाट जहाँ पे मिलते हैं उसको कहा जाता है नीलगिरी।
नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व भी है हमारे पास, ये हमारा जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है और बहुत ज़्यादा यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी भी पाई जाती है। तो नीलगिरी के अंदर ही पाया जाता है यहाँ पे आपका Sigur plateau. ये आपका वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट दोनों को आपस में जोड़ता है। और यहाँ पे है एलिफेंट कॉरिडोर, ठीक है। तो उनके पाथ को बेसिकली प्रोटेक्ट करना है। और हुआ ये कि तमिलनाडु ने एक्चुअली इस रास्ते को, इस कॉरिडोर को आइडेंटिफाई किया था, इसको एज अ प्रोटेक्टेड साइट उसको डिक्लेयर किया था और बाद में चला गया कि सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट ने भी तमिलनाडु के उस डिसीजन को अपहेल्ड किया है क्योंकि ये काफ़ी इकोलॉजिकली फ्रजाइल रीजन है, ठीक है। तो एक तो आपको ये पता होना चाहिए। तो इसकी वजह से क्योंकि Sigur plateau न्यूज़ में था तो दो चार इन्फॉर्मेशन आपको Sigur plateau के बारे में पता होना चाहिए। तो आपको मैंने बता ही दिया, Sigur plateau is in the north and the east of Nilgiri district in the Nilgiri hills of Tamil Nadu. North और ईस्ट, UPSC के एग्जाम में वो बड़ा चालाकी से इस नॉर्थ को क्या लिखेगा, इसको ईस्ट लिखेगा, और इस ईस्ट को क्या लिखेगा, इसको वेस्ट लिखेगा। ये आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। North and east of Nilgiri hills in Tamil Nadu, it connects western and the eastern Ghats, और वहां पे काफी ज्यादा एलिफेंट पॉपुलेशन भी पाई जाती है। It has the Nilgiri hills on the south westerly side and Moyar river valley on the north east side. Moyar river valley ये भी आपने यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। और ये माइग्रेटरी, यहाँ पे एलिफेंट जो है वो माइग्रेट करते हैं। ये थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको पता होगी तो इतना हमारे एग्जाम के पर्सपेक्टिव से मोर देन सफिशियंट है। अगले टॉपिक के बारे में पढ़ते हैं दोस्तों, वो है Climate Adaptation Summit 2021। कोई खास इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है, बस थोड़ा सा देख लेते हैं और फिर उसको निकलेंगे। ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक आएंगे उस पर हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करेंगे। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अभी Climate Adaptation Summit को जो है एड्रेस किया था। किसने होस्ट किया? नेदरलैंड ने होस्ट किया। Prelims के लिए होते हैं इस तरह के पॉइंट। कौन सी कंट्री ने होस्ट किया, ऑनलाइन था या ऑफलाइन था, उसका you know tagline क्या थी, इस तरह के सवाल वो आपसे डेफिनेटली पूछ सकता है। तो क्या करता है ये? Significant focus on the securing new investment in ensure that the millions of the small holders farmers can adapt to the stress of the climate and the food production. तो बेसिकली इसका मेन पर्पस ये था कि जो दुनिया भर में छोटे फार्मर्स हैं जिनके ऊपर क्लाइमेट चेंज का सबसे ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, उनके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, बेसिकली क्लाइमेट चेंज को कैसे दूर कर सकते हैं, ये इसका बेसिकली मेन रीज़न है। और जितने भी कंट्री वहाँ पे जाते हैं वो अपना टारगेट लेके जाते हैं।
और उस टारगेट को अचीव करने के लिए क्या किया जा सकता है उसको प्लान करने की कोशिश करते हैं। तो इंडिया का अपना टारगेट है। कौन से टारगेट है इंडिया के वो हम आपको बताने की जरूरत नहीं, आपको पहले से पता है। इंडिया का टारगेट है कि हम लोग 2030 तक 450 गीगावाट एनर्जी रिन्यूएबल सोर्सेज से पैदा करेंगे। हालांकि अभी इसको टारगेट को बढ़ा के 500 कर दिया गया है, लेकिन इतना आपको बस ध्यान रखो 450 यहाँ पे हम लोगों ने बात किया था इस समिट के अंदर में। इसके अलावा हम लोग क्या करेंगे, हम जो घरों में बल्ब जलाते हैं, ट्यूब बल्ब या जो भी जलाते हैं, पहले तो हम लोग फ्लोरोसेंट का यूज़ करते थे और उससे पहले हम जो है टंगस्टन वाले बल्ब का यूज़ करते थे जो कि काफ़ी ज़्यादा एनर्जी खर्च करते हैं। लेकिन हम लोग क्या करेंगे, उनको एलईडी से रिप्लेस करेंगे, है ना। एलईडी क्या करती है, कम बिजली लेती है, ज़्यादा लाइट प्रोड्यूस करती है और जिससे हमारी इलेक्ट्रिसिटी की जो खपत है, कंजप्शन, वो थोड़ी सी कम हो जाती है। उससे कई सारे बेनिफिट होते हैं। इससे एक तो बेनिफिट ये होता है कि जो गरीब आदमी का इलेक्ट्रिसिटी का बिल आता है वो थोड़ा कम हो जाता है, अगर हम उस बात को भी छोड़ दें। इसका सीधा सा मतलब यह है कि अब हम लोग इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड कम हो जाती है या फिर उसको सेव कर लेते हैं। और आपको पता है कि हमारी कंट्री में 70% से ज़्यादा जो हम लोग इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं वो coal based thermal power plant से करते हैं। तो अगर हम लोग एलईडी लाइट का यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली थोड़ी सी डिमांड कम हो जाएगी और थोड़ा सा कोल की कंजप्शन कम होगा एंड ओवरऑल फिर हम लोग उसको क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए, एड्रेस करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा हमारे जो गांव हैं, हमारी जो माताएं हैं, बहनें हैं, वो लोग क्या यूज़ करते हैं, आज भी उपले उपलों का यूज़ करते हैं, काव डंग का यूज़ करते हैं या फिर लकड़ी का यूज़ करते हैं, एज उसको बायोफ्यूल यूज़ कर, उसको, उसको लकड़ी का यूज़ करते हैं आग वगैरह जलाने के लिए, खाना बनाने के लिए। तो उनको क्या करना है, उनको क्लीन कुकिंग फ्यूल प्रोवाइड कराना है, उनको सिलेंडर प्रोवाइड करवाना है। उसके अलावा गांव में, घरों में जो है पाइप से पानी पहुंचाना है पीने के लिए। तो ये कुछ बातें जो हैं इस समिट के अंदर की गई थी। इन टॉपिक्स में हम लोग आगे भी बात करेंगे। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ANTARCTIC OZONE HOLE, environment ecology के रिगार्डिंग बहुत ही कम समय में ऐसा होता है जब कोई खुशखबरी हमें मिलती है, लेकिन जब वहाँ से कोई खुशखबरी आती है ना, किसी स्पीसीज़ को की पॉपुलेशन इंक्रीज होने लगी है ना, आ, कहीं कंजर्वेशन एफर्ट वो सक्सेसफुल होता है या फिर कहीं पे पोल्यूशन कम होता है, तो दिल बड़ा खुश होता है। क्लाइमेट चेंज में जब यहाँ से आ, कुछ अच्छी खबर आती है, तो यहाँ से भी बेसिकली एक अच्छी खबर आई है। अच्छी खबर ये है कि जो अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन होल था वो बंद हो गया है। मतलब अब वहाँ पे हमारी जो ओजोन लेयर थी वो पूरी तरह से रिपेयर हो गई है। अब इसका मतलब ये नहीं कि वो होल, होल फ्यूचर में नहीं हो सकता, हो सकता है। और होल का मतलब क्या होता है? होल का मतलब होता है कि ओजोन लेयर की थिनिंग।
होल का मतलब ये नहीं होता कि वहाँ से होल बिल्कुल ख़त्म हो गया, नहीं। जैसे आप मान के चलो कि यहाँ पे ओजोन जो लेयर है ये जो है थर्टी किलोमीटर थिक है, लेकिन अगर ये बाई चांस मान लो फिफ्टीन किलोमीटर रह गई तो इसको बोलते हैं ओजोन होल। तो वो बेसिकली रिकवर करना था जो कि रिकवर यहाँ पे हो गया है, ठीक है। According to World Meteorological Organization one of the deepest largest जो ओजोन होल था इन लास्ट फोर्टी ईयर्स वो बंद हो गया है। ओजोन होल की जो अंटार्कटिका वाले जो ओजोन होल की जो सबसे पहले डिस्कवरी की गई थी वो किसने की थी? ब्रिटिश अंटार्कटिक सर्वे साइंटिस्ट जिनका नाम था Farman Gardiner and the Shanklin in 1885। वैसे तो ओजोन को डिप्लीट करने की जिसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन वगैरह को आइडेंटिफाई किया गया था वो 1970 में ही कर लिया गया था, लेकिन अंटार्कटिका के अंदर भी ऐसा कुछ होता है वो 1885 में किया गया था। और 1970s में जब साइंटिस्ट लोगों को ये पता चला और उन्होंने दुनिया को बताया कि भैया ऐसा ऐसा करके भी कुछ होता है, ओजोन लेयर हमें प्रोटेक्ट करती है अल्ट्रावायलेट रेज से और वो थिन हो रही है जिससे हमें कैंसर हो सकता है, तो पूरी दुनिया में एकदम हल्ला मच गया कि इसके लिए कुछ किया जाना चाहिए। और जल्दी ही पाँच सात सालों के अंदर जो है इसके लिए एफर्ट्स भी लिए गए। और 1985 में वियना कन्वेंशन हुआ, फिर 87 में आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ, है ना, वो सारी की सारी चीज़ें हुई। लेकिन साइंटिस्ट लोगों ने जितना ज़्यादा सोचा था कि ये ओजोन होल उससे भी बड़ा निकला। और ओजोन होल के अंदर जो ओजोन होती है वो डिप्लीट क्यों होती है, उसकी क्वांटिटी रिड्यूस क्यों होती है, उसके लिए जो सबसे बड़ा जो केमिकल या फिर जो कंपाउंड जो रिस्पॉन्सिबल होता है वो होता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। मतलब यहाँ पे क्लोरो, जहाँ पे भी क्लोरो नज़र आए ना तो समझ लो ये आपके लिए खतरनाक है, क्योंकि ये क्लोरो क्या करता है, ये ओजोन के साथ रिएक्शन करता है, सी एल ओ जो है वो अलग से प्रोड्यूस करता है और ओ टू अलग से प्रोड्यूस करता है। बेसिकली हमारी ओजोन ऑक्सीजन के अंदर कन्वर्ट हो जाती है, लेकिन हमें ऑक्सीजन नहीं चाहिए, हमें ऑक्सीजन सरफेस के ऊपर चाहिए। अपर एटमॉस्फेयर में हमें ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट नहीं है भैया, वहाँ पे हमें ओजोन चाहिए। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन बेसिकली इनको कहा जाता है ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस। और अंटार्कटिका के अंदर क्या होता है, देखिए हम लोग ऑलरेडी अपने ज्योग्राफी के मेन टॉपिक में कुछ चीज़ें पढ़ गए, पढ़ लिया होगा हम लोगों ने। हम लोगों ने वहाँ पे एक चीज़ पढ़ी है स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर, जिसमें हम लोग कुछ लेयर्स की बात करते हैं, है ना, लेयर्स की बात करते हैं। तो सबसे पहले हमारी जो लेयर होती है वो होती है ट्रोपोस्फेयर, इसके ऊपर वाली जो लेयर होती है वो होती है स्ट्रेटोस्फेयर, उसके ऊपर वाली फिर वो उसके में जाने की जरूरत नहीं है, मेसोस्फेयर, थर्मोस्फेयर, एक्सोस्फेयर। तो ये हमारी होती है 18 किलोमीटर से लेके 9 किलोमीटर तक।
जो हमारे पोलर रीजन्स होते हैं वहां पे होती है 9 किलोमीटर और इक्वेटर के ऊपर होती है 18 किलोमीटर। फिर हमारा आता है स्ट्रेटोस्फीयर, और पोलर रीजन के अंदर एक स्पेशल तरह का क्लाउड पाया जाता है जिसे कहते हैं पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड। क्योंकि पोलर्स के, पोलर रीजन के ऊपर थर्मो जो हमारा ट्रोपोस्फीयर होता है वो काफ़ी थिन होता है, थिन मतलब उसकी हाइट ज़्यादा नहीं होती, ओनली 9 किलोमीटर होता है। तो स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर भी कुछ क्लाउड्स पाए जाते हैं इस तरह से, और इन्हीं क्लाउड का यूज करके जो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस होते हैं वो ओजोन के साथ रिएक्शन करते हैं। एक्चुअली ये जो क्लाउड होते हैं ना वो उनको बेस प्रोवाइड करवाते हैं, जिस बेस का यूज करके वो रिएक्शन करते हैं ओजोन के मॉलिक्यूल्स के साथ और उसको डिस्ट्रॉय कर देते हैं। तो ये पोलर स्ट्रेटोस्फेरिक क्लाउड आपको यहाँ पे याद रखना है, ठीक है। तो इसको एक्चुअली थोड़ा सा रिकवर कर दिया गया है। रिकवर करने का जो यहाँ पे एक रीजन वो है आपका पोलर वॉर्टेक्स, ये भी एक रीजन होता है। एक्चुअली हुआ ये कि पिछले एक डेढ़ साल में जो पोलर वर्टेक्स है सदर्न हेमिस्फीयर में खासकर वो काफ़ी स्टेबल रहा है, वो काफ़ी स्टेबल। पोलर वर्टेक्स क्या होता है वैसे तो आपको पता होगा क्योंकि हम लोगों ने पहले भी इसके बारे में दो तीन बार बात कर लिया है, लेकिन अभी दो तीन टॉपिक छोड़ के दोबारा से पोलर वर्टेक्स के बारे में बात करेंगे। थोड़ा सा मैं बता देता हूं कि जो पोलर वर्टेक्स होता है वो पोलर रीजन के अंदर जो हाई ऑल्टीट्यूड, हाई ऑल्टीट्यूड्स होते हैं वहां पे साइक्लोनिक कंडीशंस होती हैं। तो जब पोलर वर्टेक्स स्ट्रॉन्ग होता है तो वो ठंडी हवाएं सिर्फ पोलर रीजन तक रहती हैं, लेकिन जब पोलर वर्टेक्स वीक हो जाता है तो वो एक्सपैंड हो जाता है। तो हुआ ये कि पिछले कुछ समय में, एक डेढ़ साल में हमारा पोलर वर्टेक्स जो है वो काफ़ी स्टेबल रहा। उस स्टेबल होने की वजह से जो, जो पोलर रीजन की जो हवाएं थी बेसिकली वो टेम्परेट रीजन की गर्म हवाओं के साथ मिक्स नहीं हो पाई, और जब वो मिक्स नहीं हुई तो इसका मतलब जो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस है वो भी पोलर रीजन के अंदर एंट्री नहीं कर पाए, है ना। आप इसको थोड़ा सा इस तरह से समझिए। यहाँ पे हमारा आर्कटिक सर्कल है और यहाँ पे बनते हैं हमारे पोलर वर्टेक्स, और ये हमारा टेम्परेट रीजन है जहाँ पे जो एयर होती है वो कंपेरेटिवली वार्म होती है और यहाँ की एयर होती है काफ़ी कोल्ड, ठीक है। तो जब ये वीक हो जाता है तो इनकी आपस में मिक्सिंग शुरू हो जाती है, वीक होता है। लेकिन जब ये स्ट्रोंग होता है तो मिक्सिंग नहीं होती, और सारा खेल इस मिक्सिंग का ही है बेसिकली। और पिछले एक डेढ़ साल में एक्चुअली ये पोलर वर्टेक्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहा सदर्न हेमिस्फीयर में, मिक्सिंग नहीं हो पाई, जिसकी वजह से ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस वो अंटार्कटिका के अंदर नहीं जा पाए, और जिसकी वजह से हमारी ओजोन का जो होल था वो एक्चुअली रिकवर हो गया।
ठीक है, लेकिन जब ये वीक हो जाता है तो वो रिकवर नहीं हो पाता। और बहुत सारे रीज़न हैं इसके कि ये जो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस है आ, वो इतने ज़्यादा क्यों हो जाते हैं, वो ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से एक्चुअली वो बहुत ज़्यादा हम लोग उनको प्रोड्यूस करते हैं। क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को हम लोग प्रोड्यूस करते हैं ट्रैफिक से या इंडस्ट्री से, वहाँ से हम लोग उसको प्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, तो बस ये थोड़ा आपको इसके बारे में पता होना चाहिए कि फाइनली वो रिकवर हो गया है। ठीक है, Global convention to tackle ozone depleting problem, आपको मैंने अभी बताया कि नाइनटीन सेवेंटीज़ में बेसिकली हम लोगों ने डिक्लेयर कर दी, उसको कर दिया था। दस बारह साल तक लगातार बातचीत होती रही, नए नए एविडेंस आते रहे और फाइनली नाइनटीन एटीज़ में जाके पूरी ह्यूमैनिटी ने सोचा कि भैया अब तो कुछ करना पड़ेगा, अगर नहीं करोगे तो बात हाथ से निकल जाएगी। तो क्या किया हम लोगों ने, कन्वेंशन किया। जैसे अभी हम लोग क्लाइमेट चेंज के लिए कर रहे हैं, वैसे ही कन्वेंशन हम लोगों ने ओजोन को भी प्रोटेक्ट करने के लिए किया। तो पहली कन्वेंशन हुई कहाँ पे, वियना में। किसको प्रोटेक्ट करने के लिए, ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए कन्वेंशन हुई। फिर हमारे पास हुआ मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1887 में। कन्वेंशन हुई थी 1985 में, जिसमें 29, 28 कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। अब यहाँ पे दो वर्ड हैं, एक है कन्वेंशन, एक है प्रोटोकॉल। दोनों में क्या फ़र्क होता है दोस्तों? जो प्रोटोकॉल होता है वो लीगली बाइंडिंग होता है, लेकिन कन्वेंशन लीगली बाइंडिंग नहीं होता। एक्चुअली कन्वेंशन एक मीटिंग होती है जस्ट, जिसमें एजेंडा फिक्स किया जाता है, लेकिन उस एजेंडा को कैसे अचीव किया जाता है उसके लिए प्रोटोकॉल बनाया जाता है। तो वियना के अंदर एजेंडा फिक्स किया गया, मॉन्ट्रियल के अंदर उसके लिए टारगेट फिक्स किया गया, और ये टारगेट अलग-अलग कंट्रीज के लिए हम लोगों ने अलग-अलग रखे। डेवलप्ड कंट्री के लिए टारगेट अलग रखे, डेवलपिंग कंट्री के लिए टारगेट अलग रखे। ठीक है, तो उसके अंदर कई सारी गैसेस को, कई सारे कंपाउंड्स को हम लोगों ने इंक्लूड किया, जिसमें से सबसे ज़्यादा थे क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, कि भैया इनकी प्रोडक्शन को रोकना है। तो कई ऐसी चीज़ें हैं जहां से ये चीज़ें प्रोड्यूस होती हैं, जैसे हमारा रेफ्रिजरेटर हो गया, हमारे एयर कंडीशनर्स हो गए, या फिर हम लोग जो परफ्यूम वगैरह यूज़ करते हैं, पेंट वगैरह यूज़ करते हैं, वहाँ से ये निकलते हैं। तो बेसिकली उनकी प्रोडक्शन को रोकना है। देखिए हम लोग मतलब रेफ्रिजरेटर को प्रोड्यूस करना तो नहीं रोक सकते, लेकिन कम से कम उसके अंदर जो हम लोग क्लोरोफ्लोरोकार्बन यूज़ करते हैं वो तो यूज़ ना करें, है ना, ऐसा जुगाड़ तो कर सकते हैं। तो हुआ ये कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के अंदर ये डिसाइड किया गया कि हम लोग आज के बाद क्लोरोफ्लोरोकार्बन और हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन यूज़ नहीं करेंगे हमारे रेफ्रिजरेटर में, हमारे एयर कंडीशनर वगैरह में। तो फिर क्या करेंगे भैया, कुछ तो यूज़ करना पड़ेगा ना, तो हम यूज़ करेंगे हाइड्रोफ्लोरोकार्बन।
क्योंकि हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जो है वो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस नहीं होता। चलिए कोई बात नहीं, कुछ सालों तक हम लोग इसको यूज करते रहे, लेकिन अल्टीमेटली ये बात पता चली कि ये जो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन होते हैं वो ओजोन को तो दिक्कत नहीं है, ओजोन को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, लेकिन ये बहुत ही खतरनाक वाली ग्रीन हाउस इफेक्ट प्रोड्यूस करते हैं, बहुत ही strong green house effect produce करते हैं। मतलब ये क्लाइमेट चेंज में पार्टिसिपेट करते हैं, ग्लोबल वार्मिंग जिसको आप कहते हो। तो फिर डेवलप्ड कंट्री से डिमांड उठी कि इनको भी बंद करो। डेवलपिंग कंट्री ने कहा कि भैया हम लोग कैसे बंद करें, आप तो कर सकते हो क्योंकि आपके पास टेक्नोलॉजी है, आपके पास पैसा है, क्योंकि ये जो कंपाउंड है वो काफ़ी महंगे आते हैं, काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं, और जब इन एक्सपेंसिव कंपाउंड को हम लोगों ने रेफ्रिजरेटर एयर कंडीशन के अंदर यूज़ करेंगे तो वो भी महंगे हो जाएंगे, तो लोग कैसे खरीदेंगे उसको, है ना। तो वो थोड़ी सी समस्या है। धीरे धीरे तक वो बातचीत चलती रही, चलती रही, और फाइनली हम लोगों ने 2016 के अंदर एक और अग्रीमेंट किया जिसे कहा जाता है किगाली अमेंडमेंट या किगाली एग्रीमेंट। इसमें क्या हुआ, डेवलपिंग कंट्रीज भी अग्री हो गई कि हम लोग हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को प्रोड्यूस नहीं करेंगे, लेकिन उसके लिए, लिए जो है अलग-अलग टाइम लिमिट सेट किया गया। वो टाइम लिमिट कितना है वो हम लोग थोड़ी देर में करेंगे, अभी करने की उसको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें हैं basically, Vienna convention, Montreal protocol और किगाली एग्रीमेंट। ये तीन अग्रीमेंट के बारे में आपको पता होना चाहिए, which are related to the ozone layer, ठीक है। यहीं पे जो है आपको मो-, पोलर वोर्टेक्स वगैरह के बारे में बताया गया है। ज्योग्राफी का टॉपिक है, ऑलरेडी हम लोग ज्योग्राफी के मैराथन सेशन में इसको बहुत डिटेल में कर चुके हैं। न्यूज़पेपर के एनालिसिस में भी हम लोगों ने दो तीन बार इसको कर लिया है, इसलिए बार-बार करने का कोई फ़ायदा नहीं। वैसे भी ये मेनली ज्योग्राफी का टॉपिक है, फिर भी एक हल्की सी इंट्रोडक्शन आपको दे देता हूँ कि पूरा मामला क्या है, ठीक है, ज़्यादा नहीं, हल्का हल्का। देखिए ये होता है हमारा यहाँ पे पोलर रीजन, ठीक है, और ये हमारा हो गया यहाँ पे ट्रोपोस्फेयर। अब हमें पता है कि पोलर रीजन के अंदर टेम्परेचर काफ़ी कम होता है, इसलिए ग्राउंड के ऊपर क्या होता है, हाई प्रेशर। ट्रोपोस्फेयर के अंदर होता है हाई प्रेशर, लेकिन अपर एटमॉस्फेयर के अंदर होता है लो प्रेशर, क्योंकि वहां पे टेम्परेचर कंपैरेटिवली ज़्यादा होता है। तो जब और जहां पे लो प्रेशर होता है वहां पे साइक्लोनिक कंडीशंस होती हैं, तो मतलब वहां पे साइक्लोन्स बनते हैं। तो पोलर रीजन में अपर एटमॉस्फेयर में साइक्लोन्स बनते हैं इस तरह से, और इनको ही कहा जाता है पोलर वॉर्टेक्स। लेकिन होता क्या है, यहीं पे चलती हैं आपकी जेट स्ट्रीम्स। जेट स्ट्रीम्स क्या करती हैं, इन साइक्लोन को पोलर रीजन के अंदर कन्फाइन करके रखती हैं, उनको बांध के रखती हैं, ठीक है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि जेट स्ट्रीम भी वीक हो जाती है, और जब जेट स्ट्रीम वीक हो जाती है तो मिएंडर करती है। जैसे दो सिचुएशन यहाँ पे हो सकती हैं।
पहली सिचुएशन होती है ये जब जेट स्ट्रीम स्ट्रॉन्ग होती है, और जेट स्ट्रीम जब स्ट्रॉन्ग होती है तो लगभग लगभग स्ट्रेट लाइन में चलती हैं और हमारा पोलर वोर्टेक्स यहाँ पे बनता है, कोई दिक्कत नहीं। दूसरे में जब जेट स्ट्रीम वीक हो जाती हैं तो वो इस तरह से चलने लगती हैं, मियांडरिंग करती हैं लाइक अ रोजबी वेव्स। और उस केस में हमारा जो पोलर वोर्टेक्स है बेसिकली वो ठंडी हवाएँ थोड़ा सा साउथवर्ड शिफ्ट हो जाती हैं, इसे ही कहा जाता है पोलर वोर्टेक्स। और जब वो साउथवर्ड शिफ्ट होती हैं तो आपका Canada, USA, part of Europe, part of Siberia, even Japan तक भी इसका असर नज़र आता है। ठंडी हवाएँ पोलर की वो नीचे की तरफ आ जाती हैं, इसको कहा जाता है पोलर वोर्टेक्स। ठीक है, और जब पोलर, अब ऐसा नहीं है कि पोलर वोर्टेक्स सिर्फ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होता है, वो सदर्न हेमिस्फीयर के अंदर भी होता है। और इस पोलर वोर्टेक्स की वजह से ही जो हार्मफुल केमिकल्स होते हैं वो आपके स्ट्रेटोस्फीयर में चले जाते हैं और वो आपकी ओजोन के साथ रिएक्ट करके उसको वीक कर देते हैं। ठीक है, ओजोन लेयर के बारे में आपको सेपरेटली बताने की ज़रूरत नहीं है। ओजोन लेयर जो है वो स्ट्रेटोस्फीयर में बेसिकली पाई जाती है। ओजोन लेयर हमारे अल्ट्रा वायलेट जो रेज होती हैं उनको बेसिकली एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, और एब्जॉर्ब करने के बाद उसको हमें प्रोटेक्ट करता है, अर्थ के ऊपर उसको नहीं आने देता है। ठीक है, तो ओजोन बेसिकली काफ़ी हार्मफुल गैस है जिसके अंदर काफ़ी ज़्यादा हाई एनर्जी होती है। ठीक है, बस वो थोड़ा बहुत आपको यहाँ पे देख लेना है, बाकी चीज़ें यहाँ पे आराम से हो गई हैं। ओजोन, अगर आप ज़्यादा देर तक अगर आप ओजोन के संपर्क में रहते हो, ओजोन तो कई सारी चीज़ें कर सकती है। वो कैंसरस भी होती है, हमारे स्किन कैंसर हो सकता है। ठीक है, हमारे डीएनए को के स्ट्रक्चर को चेंज कर सकती है, हमारे जो प्लांट्स होते हैं उनकी फोटोसिंथेसिस कम हो जाती है, इवन हमारी सोइल के अंदर ड्राइनेस भी पैदा कर सकती है। बड़ी हार्मफुल होती है ओजोन, सो ये दिस, ये जो अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं, सॉरी। तो thanks to ozone layer that we are protected. Why? Because this ozone layer absorbs harmful ultraviolet radiations. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला जो टॉपिक हमारे सामने वो है हमारा MARINE HEAT WAVES। ये क्या है? हीट वेव के बारे में ऑलरेडी हम लोग अच्छे से कर चुके हैं ज्योग्राफी वाले सेक्शन में, और अगर आप हमारी न्यूज़पेपर एनालिसिस पढ़ते हो तो वहाँ पे भी उसको हम लोग अच्छे से कर चुके हैं हीट वेव्स के बारे में। हीट वेव यूजुअली जो प्लेन एरिया होते हैं वहाँ पे जब 40 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर होता है कुछ समय के लिए तो उसको हीट वेव बोल देते हैं। माउंटेन एरियाज में, हिली एरियाज में जब टेम्परेचर 30 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा होता है उसको हीट वेव बोल देते हैं। लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं MARINE HEAT WAVE की। मरीन मतलब वाटर, ओशियन वाटर की बेसिकली हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो जब ओशियन वाटर गर्म होने लगता है और वो कई हफ्तों तक लगातार गर्म रहता है और वो मूव करता है, उसे कहते हैं MARINE HEAT WAVE। ठीक है, तो एक अच्छे खासे एरिया में अगर ओशन वाटर गर्म रहता है for a period of time, for few days to few months, that is called your heat wave. कारण क्या है? कारण आपको बताने की जरूरत नहीं, कारण तो सिर्फ एक ही है, क्लाइमेट चेंज।
या फिर आपके जो ओशन करंट्स होते हैं उनके अंदर जो मूवमेंट होती है, ओशन करंट्स, क्योंकि ओशन करंट क्या करते हैं, वो टेम्परेचर को ट्रांसफ़र ही तो करते हैं। तो जो हमारे इक्वेटोरियल रीजन से जो वार्म ओशन करंट चलते हैं वो वार्म वाटर को लेके चले जाते हैं पोलर रीजन की तरफ, और पोलर रीजन से जो कोल्ड करंट्स आते हैं वो हमारे इक्वेटर की तरफ आते हैं। तो ये ओशन करंट की वजह से भी जो है वो मरीन हीट वेव जनरेट होती है। अगर आप ओशन करंट ही वार्म हुआ तो, तो क्या वो हीट वेव जनरेट नहीं करेगा? वो हंड्रेड परसेंट करेगा। जैसे किसी एक आपको वार्म करंट का एग्जांपल देता हूँ, हम यहाँ पे बात कर सकते हैं नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट। ये एक वार्म करंट है जो कि ट्रॉपिकल रीजन में पैदा होता है और उसके बाद वो वेस्टर्न यूरोप तक जाता है, वो इवन नॉर्वे तक भी चला जाता है। तो अगर ये ज़रूरत से ज़्यादा गर्म हुआ तो वो हीट वेव पैदा कर सकता है। मरीन हीट वेव की बेसिकली हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। और कई बार ऐसा होता है, देखिए विंड जो होती है हमारी, एक चीज़ आपको और दिखाता चलूँ मैं यहाँ पे, देखिए मान लो ये आपकी जो है वाटर बॉडी है, यहाँ पे ये हमारा वाटर है, ठीक है, और यहाँ से विंड चलती है। तो जब यहाँ से विंड चलती है, कहाँ गया, हाँ जी, तो ये विंड क्या करती है, वाटर को ड्रैग करती है, एक साइड से दूसरी साइड में लेके जाती है। और जब ये वाटर को ड्रैग करती है तो नीचे से ठंडा पानी ऊपर की तरफ आ जाता है, जिसे हम लोग बोलते हैं अपवेलिंग। जितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग विंड होंगी उतना ही ज़्यादा पानी ड्रैग होगा और उतनी ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अपवेलिंग होगा। लेकिन जब ये विंड वीक हो जाती है तो अपवेलिंग भी वीक हो जाती है और यहाँ पे जो वाटर है वो कंपैरेटिवली वार्म रहता है। तो जो वीक विंड होती है वो भी एक कारण हो सकता है मरीन हीट वेव का, ठीक है। तो मरीन हीट वेव के बहुत सारे नेगेटिव इंपैक्ट भी होते हैं, ऑब्वियस सी बात है। देखिए हमारे पास एक चीज़ होती है जिसे हम लोग बोलते हैं कोरल्स, और कोरल्स काफ़ी सेंसिटिव होते हैं टेम्परेचर को लेके और वाटर की क्वालिटी को लेके, क्योंकि हमारे जो कोरल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा एसिडिक वाटर में सर्वाइव नहीं कर सकते। और वाटर की एसिडिसिटी का सीधा रिलेशन होता है टेम्परेचर के साथ और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ, क्योंकि दोस्तों जो वार्म वाटर होता है उसके अंदर सी ओ टू को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी ज़्यादा होती है, और जितना ज़्यादा वाटर के अंदर सी ओ टू होगा उतना ही ज़्यादा हमारा एसिडिक वाटर भी होगा। तो मरीन हीट वेव की वजह से एसिडिसिटी इंक्रीज होती है और ये हमारे कोरल्स के लिए बड़ा ही घातक होती है। कोरल मरना शुरू हो जाते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं कोरल ब्लीचिंग, ठीक है। ये कुछ इंपैक्ट आपने यहाँ से याद रखने हैं। उसके अलावा एक हमारे पास होता है केल्प फॉरेस्ट।
केल्प फॉरेस्ट एक्चुअली थोड़ी ठंडी जगह पे पाए जाते हैं जहाँ पे ठंडा वाटर होता है और थोड़े से ट्रॉपिकल एरिया से हट के पाए जाते हैं। हालांकि इक्वेटोरियल रीजन में भी मिल सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो 90% से ज़्यादा जो केल्प फॉरेस्ट होते हैं वो थोड़े से ठंडी जगह पे पाए जाते हैं। अब होगा क्या, अगर हीट वेव आएगा तो केल्प फॉरेस्ट तो भैया डैमेज हो जाएंगे, है ना। और इसी तरह के केल्प फॉरेस्ट के जो, जो डैमेज हो गए हैं वो कई बार देखे गए हैं। जैसे ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में यहाँ पे पाए जाते हैं केल्प फॉरेस्ट, लेकिन क्योंकि यहाँ पे धीरे धीरे पानी गर्म हो रहा है, मरीन हीट वेव चल रही हैं, तो यहाँ से केल्प फॉरेस्ट थोड़ा थोड़ा साउथ की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, तस्मानिया की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, ठीक है। और केल्प फॉरेस्ट काफ़ी ज़्यादा मरीन प्रोडक्शन भी करते हैं, तो वो भी कम हो रही है। और उसके अलावा अगर पानी गर्म होगा तो अलगे बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव ग्रोथ होने लगेगी, जिसकी वजह से अलगे ब्लूम आ सकता है। अलगे ब्लूम जब आता है तो कई बार ऐसे अलगे होते हैं जो कि टॉक्सिक होते हैं, जो पॉइजनस काइंड ऑफ कंपाउंड जो है उसको रिलीज़ करते हैं, तो ये हमारी मरीन लाइफ के लिए बड़ा ख़तरनाक होता है। जो फिशरीज़ होती हैं, जो एक्वाकल्चर हम लोग करते हैं, तो ये जो मरीन हीट वेव है बेसिकली वो कई सारे रीज़न से काफ़ी ख़तरनाक होता है, ठीक है जी। चलिए, तो थोड़ा बहुत आप यहाँ से भी पढ़ सकते हो। मरीन हीट वेव, अ, जो है इंडिया, इंडियन ओशन का क्या यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है। देखिए, हाँ, जब हम लोग इंडियन ओशन की बात करते हैं तो एक चीज़ हमें पहले से पता ही है कि हमारा जो बे ऑफ बंगाल है ये कंपैरेटिवली ज़्यादा जो है वार्म होता है, ठीक है, और अरेबियन सी कंपैरेटिवली इतना ज़्यादा वार्म नहीं होता, और इसी वार्मनेस की वजह से बे ऑफ बंगाल के अंदर ज़्यादा साइक्लोन्स भी आते हैं। लेकिन अभी ये पैटर्न थोड़ा सा चेंज हो रहा है। अरेबियन सी पहले से ज़्यादा गर्म हो रहा है thanks to marine heat wave. ऐसा देखा गया है कि पिछले एक डेकेड में, पिछले 10 सालों में अरेबियन सी का जो टेम्परेचर है वो 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड ज़्यादा हो गया है, जबकि बे ऑफ बंगाल का जो टेम्परेचर है वो सिर्फ 0.5 डिग्री सेंटीग्रेड इंक्रीज हुआ है, ठीक है। ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए। ओके, चलिए जी, और तो इसमें कुछ है नहीं। और एक्चुअली होता क्या है कि जब इंडियन ओशन के अंदर, अ, टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है तो इसका इम्पैक्ट पड़ता है। इसका इम्पैक्ट ये पड़ता है कि जो हमारा पेनिनसुलर इंडिया होता है यहाँ पे रेनफॉल थोड़ा सा ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा, वाटर वार्म होगा, तो उसकी वजह से इवेपोरेशन होगा, है ना। इवेपोरेशन होगा तो हमारी जो साउथ वेस्टर्ली मानसून विंड होती हैं उनके अंदर ज़्यादा मॉइस्चर होगा, मॉइस्चर होने से वहाँ पे ज़्यादा रेनफॉल होगा, ठीक है। तो रेनफॉल की अगर बात करें तो लेट्स होप कि दिल्ली में भी रेनफॉल हो जाए, बहुत गर्मी है भैया, ठीक है। और मार्च और अप्रैल के महीने में जो है सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं गर्मी के।
लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जून जुलाई भी गर्म होगा, ऐसा ज़रूरी नहीं है। इस बार ये गर्म इतना ज़्यादा इसलिए हो गया क्योंकि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस वगैरह नहीं आई और जो एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस बन रही थी वो भी थोड़ा सा लंबे समय तक बन गई अनफॉर्चुनेटली। और जहाँ पे एंटी साइक्लोनिक कंडीशंस होती हैं वहाँ पे टेम्परेचर कई बार बहुत ज़्यादा भी हो जाता है क्योंकि हवाएँ नीचे की तरफ आती हैं, सिंक करती हैं, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। National marine turtle action plan 2021-2026, तो ये मतलब देख सकते हो पाँच साल का प्रोग्राम है, 2021 से लेके 2026 तक का। क्या कहता है प्रोग्राम देख लेते हैं। कौन इसको रिलीज़ करता है? ये रिलीज़ किया जाता है ministry of environment forest and the climate change के द्वारा, ठीक है। इसने किया national marine turtle action plan. देखिए टर्टल की जब हम लोग बात करते हैं तो हम लोग सिर्फ एक ही टर्टल के बारे में ज़्यादा जानते हैं, ओलिव रिडले टर्टल। लेकिन उसके अलावा कई टाइप के टर्टल्स इंडिया में पाए जाते हैं और ये सारे टर्टल हमारे इकोसिस्टम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। कुछ टर्टल जो हैं वो ऑनशोर होते हैं, कुछ टर्टल जो हैं वो ऑफशोर भी होते हैं। लेकिन हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ओलिव रिडले टर्टल के बारे में बात नहीं करने वाले हैं। हाँ, उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन दूसरे टर्टल भी हैं, जैसे ओलिव रिडले के अलावा ग्रीन टर्टल भी है, लोगर हेड टर्टल भी है, हॉक्सबिल टर्टल भी है, लेदर बैक टर्टल भी है। <coughs> अब यहाँ पे जैसा कि देख सकते हो, यहाँ पे जो हॉक्सबिल टर्टल है वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, इसका मतलब ये आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओलिव रिडले टर्टल भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन के अंदर है, तो हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन इसको भी दिया गया है। हालांकि इंडिया के अंदर तो सबको हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन दिया गया है, लेकिन जब हम लोग वर्ल्ड ओवर बात करते हैं तो हॉक्सबिल सबसे ज़्यादा क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, सबसे ज़्यादा खतरा उसको है। और इंडिया जो है home to the largest known nesting population of olive ridley turtle, जैसे कि हमें पता है ओडिशा कोस्ट पे जो गढ़ीमाथा जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वहाँ पे सबसे ज़्यादा ओलिव रिडले टर्टल जो है आते हैं अंडे देने के लिए, नेस्टिंग करने के लिए, है ना। गढ़ी माथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पड़ती है? ओडिशा के अंदर पड़ती है। तो क्या वो सिर्फ एक ही जगह है? नहीं, ऐसा भी नहीं है। वहाँ पे एक दो छोटी छोटी जगह और हैं, जैसे वहाँ पे एक रिवर है, डेबी नाम है उस रिवर का, तो उस रिवर के माउथ पे भी बहुत सारे टर्टल्स आते हैं, वो भी उड़ीसा में ही आपकी पड़ती है, ठीक है। और वहीं पे जो है एक कोस्टल कोस्ट है जिस कोस्ट का नाम है ऋषिकुलिया।
ऋषि कुलिया रूकी, R double O K E R Y, ये कोस्ट है बेसिकली उड़ीसा वाले कोस्ट पे ही। उसके अलावा हमारा जो कावेरी रिवर होती है, जहाँ पे कावेरी रिवर डेल्टा बनाती है, यहाँ पे भी कुछ ओलिव रिडले टर्टल जो है वो नेस्टिंग करने के लिए आते हैं, ठीक है। थोड़ा सा आपको ये पता होना चाहिए, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं। ओलिव रिडले टर्टल का स्टेटस तो आपको पहले से पता ही है, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम लोग कहाँ थे? हाँ जी, तो ये प्रोग्राम जो है इंडिया ने चलाया है इनको प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। बस वो थोड़ा आपको इतना पता होगा तो आपके लिए मोर देन सफिशिएंट है। और उसके ओलिव रिडले टर्टल के लिए, टर्टल्स की प्रोटेक्शन के लिए, कंजर्वेशन के लिए ऑलरेडी हम लोगों ने एक नाइनटीन एटीज़ में प्रोग्राम चलाया था जिसका नाम था ऑपरेशन ओलिविया, ठीक है। ये इंडियन कोस्ट गार्ड ने चलाया था बेसिकली, ठीक है। ये थोड़ा आपको पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला जो टॉपिक है वो है जल जीवन मिशन अर्बन। तो हमारे पास दो होते हैं, एक होता है जल जीवन अर्बन और एक होता है जल जीवन मिशन रूरल, दोनों होते हैं। तो क्या कहता है देखिए यहाँ पे, it was announced by the ministry of housing and the urban affair. ये आपको पहले तो मिनिस्ट्री पता होनी चाहिए, फिर जो है हम उसके कुछ फीचर्स भी देख सकते हैं। फीचर्स देखिए, फीचर क्या है, फंडिंग जब यहाँ पे बात आती है फीचर में, तो जो यूनियन टेरिटरी है, यूनियन टेरिटरी के लिए जो हंड्रेड परसेंट फंडिंग है वो सेंटर के द्वारा दी जाएगी। जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं या जो हिली स्टेट्स हैं जैसे हिमाचल, उत्तराखंड, सिक्किम वगैरह, उनके लिए नाइन्टी परसेंट जो बजट है फंडिंग वो सेंटर के द्वारा की जाएगी और टेन परसेंट वो खुद करेंगे। ओके, उसके अलावा फिफ्टी परसेंट फंडिंग जो ऐसे सिटीज़ जिनकी संख्या एक लाख से कम है वहाँ पे फिफ्टी परसेंट सेंटर के द्वारा और फिफ्टी परसेंट वहाँ के लोकल स्टेट के द्वारा। उसके अलावा जिन अर्बन एरियाज की संख्या एक लाख से लेकर दस लाख तक है वहाँ पे वन थर्ड जो है वो सेंटर के द्वारा और टू थर्ड जो है स्टेट के द्वारा। जहाँ पे की पॉपुलेशन दस लाख से ज़्यादा है, वन मिलियन प्लस है, वहाँ पे जो है ट्वेंटी फाइव परसेंट सेंटर के द्वारा, बाकी स्टेट के द्वारा। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए। दूसरी बात, ये जो फंडिंग दी जाएगी बेसिकली वो तीन इंस्टॉलमेंट में दी जाएगी, ट्वेंटी, फोर्टी और फोर्टी के। लेकिन तीसरी तीसरी इंस्टॉलमेंट के बाद जो फंडिंग दी जाएगी वो फंडिंग डिसाइड की जाएगी कि भैया आपकी परफॉर्मेंस कैसी है, परफॉर्मेंस बेस्ड।
आउटकम बेस्ड, और यहाँ पे पीपीपी मॉडल को भी हम लोग फॉलो करेंगे, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, ठीक है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। लेकिन जब हम लोग बात करते हैं कि ये जल जीवन मिशन अर्बन ये है क्या, तो इसका एम क्या है, बेसिकली क्या करने के लिए हम लोगों ने इसको चलाया है। देखिए, इसका मेन पर्पस है कि 2024 तक जो हमारे रूरल हाउस होल्ड हैं वहां पे हम लोग पाइप से पानी पहुंचाएंगे, पीने का पानी, ठीक है। हर घर, हर घर बोलते हैं ना, हर घर जल, है ना, वो इसी प्रोग्राम को बोला गया है, हर घर नल से जल, हर घर नल से जल। और ये जो जल होगा ना, ये काफ़ी क्वालिटी वाला जल होगा, ठीक है। तो ये चीज़ हम लोगों ने बोली। एक चीज़ में हम लोगों ने यहाँ पे और बोली, कितना पानी मिलेगा वो भी पता होना चाहिए। यहाँ पे पानी मिलने वाला है 55 litres of water per person per day, per person per day, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, इससे ज़्यादा आपको इतनी ज़्यादा जानने की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। उसके अलावा लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, ग्राउंड वाटर को रिचार्ज करना है जब बारिश वारिश वहाँ पे होती है, है ना। जो भी सेंटर और स्टेट की स्कीम है सबको इंटीग्रेट करना, वो बड़ी बड़ी बातें बोली गई हैं, इतना ज़्यादा आपको जानने की ज़रूरत नहीं। आगे बढ़ते हैं। WCCB wins Asia Environment Enforcement Award 2020। देखिए न्यूज़ ये 2020 की है, लेकिन एग्जाम में पूछ सकता है, लेकिन क्योंकि न्यूज़ थोड़ी पुरानी हो चुकी है इसलिए ज़्यादा फोकस नहीं करेंगे। देखिए क्या कहता है, Wild life crime control bureau, ये डब्ल्यूसीसी का मतलब है wild life crime control bureau. जैसे हमारे पास सीबीआई है, सीबीआई तो नॉर्मल क्राइम को देखती है, लेकिन ये जो डब्ल्यूसीसीबी है ये उन क्राइम्स को देखती है जो कि वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड होते हैं, जहाँ पे वाइल्ड लाइफ को इलीगली मारा जाता है, उनकी पोचिंग की जाती है, उनके जो शरीर के अंग हैं उनको निकाल लिया जाता है या उनकी स्मगलिंग की जाती है, उनके रिगार्डिंग जो क्राइम होते हैं उन क्राइम को देखा जाता है W wild life crime control bureau के द्वारा, और इसको अभी अवार्ड मिला है। एक चीज़ आपको और बता दूं, ये इतना ज़बरदस्त काम करती है कि इसको पिछले तीन साल में दो बार अवार्ड मिल चुका है।
पिछले तीन साल में। और ये अवार्ड देता कौन है? ये अवार्ड दिया जाता है यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम के द्वारा, यूएनईपी कहीं लिखा होगा, हाँ ये रहा, यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम के द्वारा। तो इंडिया में है ये body wild life crime control bureau, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं क्योंकि न्यूज़ में रही है। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है बेसिकली, जो कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर में इसको बनाया गया है। मिनिस्ट्री ऑफ Environment फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज ये मिनिस्ट्री है, ठीक है। काम क्या है वो आपको बता ही दिया, जो ऑर्गेनाइज्ड वाइल्ड लाइफ क्राइम होते हैं उनके लिए। दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। इसके अलावा कुछ रीजनल ऑफिस भी होते हैं, जैसे दिल्ली में, कलकत्ता, मुंबई, चेन्नई वगैरह, वो सब आपका हो गया। और कई सारे प्रोग्राम ऐसे हैं जिसके तहत ये चीज़ काम करता है, जैसे आपका से, सेव कुरमा, सेव कुरमा एक basically operation save Kurma programme है जो कि हम लोगों ने टर्टल को प्रोटेक्ट करने के लिए चलाया गया था। उसके अलावा थंडरबर्ड, वाइल्ड नेट, ठीक है, लेस्नो, bird bill, thunderstorm, लेस्नो two, one on rhino, rhino mission, वो सब प्रोग्राम के अंदर में ये काम करता है। और ये रियल टाइम डेटा कलेक्ट करता है, रियल टाइम मतलब जब जहाँ पे क्राइम होता है तुरंत के तुरंत अपडेट हो जाता है, जिसकी वजह से जो क्रिमिनल्स होते हैं उनको हम लोग ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है, वो सारी सारी चीज़ें हैं। चलिए, उसके अलावा एक और यहाँ पे एशिया Environment एनफोर्समेंट अवार्ड भी है। इतना ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं, इतना ज़्यादा फैक्चुअल हम याद भी नहीं कर पाएंगे एग्जाम के लिए। कहता है heavy metal water pollution. Pollution भैया कई तरह का होता है, है ना। तो बेसिकली जो हैवी मेटल्स होते हैं, जैसे हैवी मेटल की हम लोग यहाँ पे बात करें, आयरन है ना, लेड, क्रोमियम, कॉपर, ये ना आपके वाटर बॉडीज में ऐड हो जाते हैं, निकल, ठीक है। तो ये जब ऐड हो जाते हैं तो हमारा वाटर कंटेमिनेट हो जाता है, जिसे हम लोग कहते हैं हैवी मर्करी हो गया, है ना, आ, ये सब आर्सेनिक हो गया, वो सब जिसे हम लोग कहते हैं हैवी मेटल वाटर पोल्यूशन। और इंडिया में ये बहुत बड़ी समस्या है इस समय, ठीक है। तो रिसेंटली स्टडी से पता चला कि पेंडेमिक के दौरान हैवी मेटल जो कंटेमिनेशन हो रहा था हमारी वाटर बॉडीज के अंदर, वो थोड़ा सा रिड्यूस हुआ है, ठीक है, रिड्यूस हुआ है। हुआ इसलिए क्योंकि ज़्यादातर जो हैवी मेटल पोल्यूशन होता है वो इंडस्ट्रीज़ की वजह से होता है, और क्योंकि इंडस्ट्री काफ़ी समय तक बंद रही पेंडेमिक के दौरान, क्योंकि डिमांड तो थी नहीं तो वो बंद थी, तो ये हैवी मेटल जो है वहाँ पे ऐड नहीं हो पाई, जिसकी वजह से थोड़ा सा वो रिडक्शन कम हो गया। खासकर जो गंगा बेसिन है, गंगा बेसिन का मतलब होता है हमारी मेन गंगा रिवर और गंगा की ट्रिब्यूटरीज।
ठीक है, ये बात है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आ, इसके बारे में थोड़ा हैवी मेटल के बारे में मैंने आपको मेटल्स के नाम थोड़ा आपको मैंने बता ही दिया है, ठीक है। उसके अलावा जैसे कई सारे कारण हो सकते हैं हैवी मेटल प्रोडक्शन के, इंडस्ट्री तो मेन कारण यहाँ पे है ही, डोमेस्टिक वेस्ट भी हो सकता है जो घरों वगैरह से, मकान वगैरह से निकलता है, एग्रीकल्चर भी हो सकता है क्योंकि एग्रीकल्चर वगैरह के हम लोग जो केमिकल फर्टिलाइजर वगैरह का यूज़ करते हैं, पेस्टिसाइड का यूज़ करते हैं, उससे भी हो सकता है, लाइव स्टॉक से हो सकता है, ट्रांसमिशन वगैरह उससे हो सकता है, ठीक है। नेचुरल कॉज भी हो सकते हैं metal, heavy metal production pollution के, जैसे जो वोल्केनिक एक्टिविटीज़ होती हैं उनसे भी हो सकता है। ये सब एग्जाम में आपसे पूछ सकता है which of the following reasons are responsible for the heavy metal pollution. तो volcanic eruption can be one thing, ठीक है। उसके अलावा जो सोइल और वाटर होता है वहाँ से जो इवेपोरेशन वगैरह होता है सोइल से या वाटर से, तो वहाँ से भी जो कुछ ट्रेस मेटल्स होती हैं वो ऐड हो सकती हैं। तो कई सारे रीज़न बेसिकली जो है यहाँ पे आपके मेटल के रिगार्डिंग हो सकते हैं। कुछ मेटल की लिस्ट जो है मैंने आपके लिए यहाँ पे दिया हुआ है जिसको आप पढ़ सकते हो कि कौन सी मेटल से कौन सा डिसीज़ होता है, उससे कौन कौन से सिम्टम्स होते हैं। जैसे आर्सेनिक होता है या कार्सी जो है कार्सिनोजेनिक होता है, मतलब कैंसर पैदा हो सकता है इससे आपको, ठीक है। प्रोड्यूसिंग लीवर ट्यूमर, लीवर में ट्यूमर हो सकता है, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल इम्पैक्ट हो सकते हैं, गैस की प्रॉब्लम हो सकती है। कैडमियम से जो है आ, जो है आपका ये भी कार्सिनोजेनिक होती है, लंग में लंग फाइब्रोसिस, ठीक है, डिस्पोनिया। कॉपर से जो है लॉन्ग टर्म एक्सपोजर आपके जो है पेट में दर्द कर सकता है, नोज़ में इरिटेशन हो सकती है, माउथ आई वगैरह में हेडेक हो सकता है। आयरन से जो है वो पल्स रेट आपकी कम हो सकती है, ज़्यादा हो सकती है। मरकुरी से जो है हेडेक हो सकता है, एब्डोमिनल पेन हो सकता है, और अगर बच्चे एक्सपोजर में आते हैं मरकुरी के तो उनकी मेमोरी भी लॉस हो सकती है। तो ये थोड़ा सा आप यहाँ पे डेफिनेटली जाके देख सकते हो। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। इंडिया एनर्जी आउटलुक 2021, ये क्या बात करता है देखिए। बात यह है कि अभी इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी ने एक रिलीज किया है रिपोर्ट जिसका नाम है India energy outlook 2020 report. Basically इस रिपोर्ट का मतलब ये होता है कि आने वाले समय में इंडिया को कितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी और अभी प्रेजेंटली इंडिया को कितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट है, कितना परसेंट इंक्रीज होगा, कितना परसेंट डिक्रीज होगा, उसे कहा जाता है एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट, ठीक है। और ये कौन रिलीज करता है? International energy agency. और इसमें जो फिर कोविड का इम्पैक्ट आया वो सारी की सारी चीज़ें वो भी रही। तो थोड़ा सा तो हमें एनर्जी इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के बारे में पता होना चाहिए, कुछ कुछ चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। ये एक ऑटोनोमस इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, 1974 में एस्टेब्लिश की गया था पेरिस और फ्रांस के अंदर, ठीक है। और भी आ, आ, तो बस इतना इतना पता हो काफ़ी है। तो इंडिया के रिक्वायरमेंट के ऊपर इसका जो है क्या कहना है।
रिपोर्ट का कहना है कि 2030 तक इंडिया दुनिया का थर्ड लार्जेस्ट एनर्जी कंज्यूमर बनने वाला है, ऐसा इसने कहा है। दूसरी बात, ये इंडिया ने इसके बारे में ये भी कहा कि अगले दो टू डेकेड्स में जो इंडिया के एनर्जी की डिमांड है वो 25% इंक्रीज होने वाली है। अभी इंडिया जो है वो चौथे नंबर पे है, पहले पे चाइना, उसके बाद यूएसए, उसके बाद यूरोपियन यूनियन और फिर इंडिया। तो आने वाले जो है 2030 में, मतलब आने वाले सात आठ सालों में हम लोग यूरोपियन यूनियन को टेक ओवर कर लेंगे एनर्जी के मामले में। ठीक है, कहता है उसके अलावा कि एक्चुअली पहले क्या होना था, 2030 तक हमारी जो ओवरऑल जो डिमांड है वो 50% हाई होनी थी, लेकिन पेंडेमिक की वजह से क्योंकि इकोनॉमी थोड़ा स्लो जा रही है जिसकी वजह से डिमांड भी थोड़ा कम हो जाएगा, अभी वो सिर्फ 35% ही डिमांड होगा। तो थोड़ा सा हमारा इकोनॉमी स्लो हो गया है, उस, उसकी वजह से ये सारी चीज़ें हैं। उसके अलावा कहता है कि ये डिमांड बेसिकली आती कहाँ से है, तो ये 10% की जो डिमांड है इंडिया में, जो एनर्जी की टोटल डिमांड है उसका 10% जो है वो इंडस्ट्रियल वैल्यू जो है वहाँ से आ रहा है। ठीक है, इंडस्ट्रियल वैल्यू से आ रहा है और धीरे धीरे जो है इसको हम लोग इंक्रीज होगा डेफिनेटली, क्योंकि और ज़्यादा आने वाले समय में हमारी इंडस्ट्रियल ग्रोथ होगी तो उसकी वजह से हमारी डिमांड भी बढ़ने वाली है। और इसने क्या कहा, ऑयल के बारे में भी कुछ कई बातें बोली हैं कि आने वाले समय में इंडिया के अंदर ऑयल की डिमांड भी बढ़ेगी। ठीक है, 2040 तक जो ये डिमांड है वो 74% तक इंक्रीज हो सकती है, क्योंकि इंडिया में आने वाले समय में 2040 तक जो पर कैपिटा जो कार हैं, जो कार या व्हीकल्स वगैरह हम लोग खरीदते हैं, उनकी संख्या 5 गुना बढ़ने वाली है। और इंडिया अभी भी अपनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट के लिए इंपोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है। फ्यूचर में भी हम लोग इंपोर्ट के ऊपर ही डिपेंड करेंगे, क्योंकि इंडिया डोमेस्टिकली काफ़ी कम क्रूड ऑयल प्रोड्यूस करता है, और सिर्फ क्रूड ऑयल की ही नहीं बल्कि नेचुरल गैस की डिमांड भी बढ़ने वाली है, कोल की डिमांड भी बढ़ने वाली है। और रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स के बारे में इन्होंने कहा कि डेफिनेटली जब सबकी डिमांड बढ़ेगी तो उसकी डिमांड भी बढ़ेगी। इंडिया के अंदर एक्चुअली रिन्यूएबल एनर्जी की काफ़ी अच्छी ग्रोथ है और चाइना के बाद इंडिया सेकंड ऐसा कंट्री है जिसके अंदर सबसे ज़्यादा रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज को यूज़ किया जा रहा है, उसकी ग्रोथ हो रही है। तो इंडिया बेसिकली उस मामले में सही पाथ पे जा रहा है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारी डिमांड इतनी ज़्यादा हाई है कि इतना ज़्यादा हम लोग सोलर पावर प्लांट लगाने के बावजूद भी अपनी डिमांड को फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं, और फ्यूचर में हमारे पास कोल की डिमांड और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है, ऐसा इसके अंदर कहा गया है। अगली जो न्यूज़ हमारे लिए है दोस्तों वो है जियोथर्मल एनर्जी।
जियोथर्मल एनर्जी का मतलब क्या होता है? देखिए, जियो का मतलब होता है अर्थ, और थर्मल तो आपका पता ही है, थर्मल का मतलब होता है हीट। जो हम लोग विंटर क्लोथ्स पहनते हैं ना, विंटर वियर, उसे भी थर्मल बोला जाता है। तो अर्थ के अंदर से जो हीट आती है, नीचे से जो हीट आती है, उसको कहा जाता है जियोथर्मल एनर्जी। कई बार आपने देखा होगा कि जो हॉट वाटर गीजर्स होते हैं वो भी जियोथर्मल एनर्जी का ही एक पार्ट होते हैं। जैसे कई जगह है आ, इंडिया के अंदर, मणिकर मणिकर्णिका है हिमाचल प्रदेश के अंदर, वहाँ पे जो है सिखों का, सिख भी जाते हैं, पिलग्रिमेज सेंटर है, हिंदूज़ भी जाते हैं वहाँ पे। और भी जो है आ, जैसे ताता पानी एक जगह है, वहाँ पे, और हिमालय के अंदर भी, आ, साउथ इंडिया के अंदर भी कई सारी जगह ऐसी मिलती हैं जहाँ से नीचे से गर्म पानी आता रहता है, उसे हम लोग जियोथर्मल एनर्जी बोलते हैं। तो उस जियोथर्मल एनर्जी का बेसिकली हम लोग यूज़ कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए, और ऐसा कई सारी कंट्री में किया भी जाता है, खासकर आइसलैंड के अंदर। आइसलैंड के अंदर जियोथर्मल एनर्जी काफ़ी ज़्यादा है, वहाँ पे हर चीज़ के लिए उसका यूज़ किया जाता है, क्योंकि वैसे तो वो ठंडी जगह है, जैसे वहाँ पे स्विमिंग पूल्स वगैरह को गर्म करने के लिए होटल्स वगैरह में भी यूज़ किया जाता है, हीटिंग पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है, इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन के लिए यूज़ किया जाता है। तो इंडिया भी कोशिश कर रहा है। देखिए, अब जियोथर्मल एनर्जी से हम लोग इतनी एनर्जी तो प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे, अपनी डिमांड फुलफिल कर ले, लेकिन एक्सपेरिमेंट के तौर पे हम इसको यूज़ करना चाहते हैं। तो हम लोगों ने एक्चुअली लद्दाख के अंदर, लेह के अंदर एक जगह खोजी है जहाँ पे हम लोग जियोथर्मल पावर प्लांट लगाने वाले हैं। और एक एक्चुअली छोटा सा गांव है जिसका नाम है पूगा विलेज। यहाँ पे हम लोग अपना इंडिया का सबसे पहला जियोथर्मल पावर प्लांट लगाना चाहते हैं और जिसकी कैपेसिटी हो सकती है हंड्रेड मेगावाट, अच्छी खासी कैपेसिटी भी हो सकती है। तो हमारा जो ओएनजीसी है या फिर जो लद्दाख का लोकल जो डेवलपमेंट काउंसिल है, है ना, जो वहाँ का थर्मल पावर प्लांट की जो डिपार्टमेंट है, वो सब बेसिकली हम लोग यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं। और एक्चुअली इंडिया में 350 से भी ज़्यादा साइट्स को आइडेंटिफाई किया गया है जहाँ पे जियोथर्मल एनर्जी से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने का पोटेंशियल है। कुछ लोकेशन अगर आपको याद करनी है तो मैंने आपके लिए यहाँ पे एक सेपरेटली मैप दिया हुआ है, जिस मैप को आप देख सकते हो, ठीक है। तो ताता पानी है, सूरज कुंड, गुड़गांव में सोहना भी है, ठीक है, मणिकर्णिका, ये देखिए ये रहा आपका पूगा, जहाँ पे हम लोग इंडिया का पहला लगाने वाले हैं। तो ये थोड़ी सी डिटेल आपको इसके बारे में पता होनी चाहिए, ठीक है। बहुत सारे यूज़ हो सकते हैं जियोथर्मल एनर्जी के।
और बहुत सारे एडवांटेज भी हो सकते हैं। ये वाला जो पोर्शन है बेसिकली आपका मेंस के पर्सपेक्टिव से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रादर देन Prelims, ठीक है। तो इसको आप खुद से पढ़ सकते हो, मेंस के लिए पूछ सकता है आपसे एग्जाम में वो, what do you mean by geothermal energy, discuss its uses and advantages. Simple सा सवाल आपसे पूछ सकता है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अटलांटिक मेरिडियोनल ओवरटर्निंग सर्कुलेशन, ये टॉपिक मैंने आपको ज्योग्राफी में भी करवाया था, Environment में ये दोबारा से रिपीट हो रहा है। रिपीटेड टॉपिक है इसलिए ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा, लेकिन थोड़ा आपको बता देता हूँ। रिसेंटली जो है ऐसी डिस्कवरी की गई है कि ये दुनिया का जो अटलांटिक मेरिडोनियल ओवरटर्निंग सर्कुलेशन है ये वीक हो रहा है। तो ये पूरी का पूरा कंसेप्ट क्या है थोड़ा आपको बता देता हूँ। देखिए आपके सामने जो पिक्चर आपको नज़र आ रही है ये है आपका थर्मोहलाइन सर्कुलेशन। थर्मोहलाइन सर्कुलेशन, इसमें होता क्या है, ओशन वाटर मूव करता है। कुछ ओशन वाटर जो है वो बॉटम पे मूव करता है, कुछ सरफेस के ऊपर मूव करता है। तो यहाँ पे आपको जो ऑरेंज कलर का नजर आ रहा है ये वो वाटर है जो सरफेस पे मूव कर रहा है, और जो ब्लू कलर का नजर आ रहा है बेसिकली बॉटम पे मूव कर रहा है। तो इससे होता क्या है, ट्रॉपिकल एरिया से हीट पोलर एरिया में ट्रांसफर हो रही है, पोलर एरिया से ट्रॉपिकल एरिया में ट्रांसफर हो रही है। तो यहाँ पे देखें हम लोग बेसिकली बात करें अटलांटिक वाले की, क्योंकि हमारा मेन मुद्दा ये है, ये है ना अटलांटिक मेरिडोनियल ओवरटर्निंग सर्कुलेशन, जिसे एमोक कहा जाता है, एमोक। तो साइंटिस्ट लोगों का कहना है कि ये भैया वीक हो रहा है। अब देखिए अगर, अगर आपने ज्योग्राफी में ओशन करंट पढ़ा होगा तो आपको ये पता होगा कि ये क्या है हमारा, ये है हमारा नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट। तो नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट से क्या होता है, जो ट्रॉपिकल एरिया में जो गर्म पानी होता है वो बेसिकली यूरोप की तरफ जाता है, जिसकी वजह से हमारा यूरोप बेसिकली वो गर्म रहता है और ये विंटर में भी फ्रीज नहीं होता, और ये बहुत ज़रूरी है वहाँ के लोकल क्लाइमेट के लिए। लेकिन मान के चलो कि नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट ही अगर डिसअपियर हो गई या फिर इसका वाटर कोल्ड हो गया, तो what will happen to Europe? Europe will freeze in the winter season. ठीक है, अब ये हो क्यों रहा है वो थोड़ा आपको जानने की ज़रूरत है। देखिए इस इसमें यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आर्कटिक ओशन में जो फ्रेश वाटर है वो तो फ्रीज हो जाता है, पीछे क्या बचता है, सॉल्ट। आप बोलोगे सर यहाँ पे सॉल्ट आया कहाँ से? सॉल्ट को लेके आया नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट, अपने साथ सॉल्ट लेके आया। तो यहाँ पे ये वाटर जो है सोल्टी हो जाता है, और आपको ये पता है कि जो सोल्टी वाटर होता है it is डेंसर, और जो डेंस वाटर होता है वो नीचे सिंक करता है। तो यहाँ से वाटर सिंक करता है, बाद में वो वाटर जो है यहाँ पे जाके जो है वो दोबारा से ऊपर की तरफ आता है। तो समस्या यहाँ पे पता क्या है? समस्या ये है कि भैया ये जो हमारा क्लाइमेट चेंज की वजह से यहाँ पे वाटर फ्रीज ही नहीं करेगा फ्यूचर में। तो जब फ्रीज ही नहीं करेगा तो वहाँ की सैलिनिटी कैसे बढ़ेगी, और जब सैलिनिटी ही नहीं बढ़ेगी तो वो सिंक नहीं करेगा, जिसकी वजह से हमारा पूरा ये थर्मोहलाइन सर्कुलेशन डिस्टर्ब हो सकता है फ्यूचर में। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के एंड तक आते आते ये डिस्टर्ब हो सकता है और इसके बहुत सारे नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ने वाले हैं। वो इसके नेगेटिव इम्पैक्ट कहाँ पड़ेंगे? यूरोप के अंदर तो पड़ेंगे ही पड़ेंगे। एल नीनो, ला नीना वो डिस्टर्ब हो जाएगा, जिससे हमारा मानसून भी डिस्टर्ब होगा। ठीक है, इसीलिए थोड़ा सा ये न्यूज़ में था। तो इसे हमारी जो गल्फ स्ट्रीम होती है, नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट होती है, ये डिस्टर्ब हो जाएगी। ये कन्वेयर बेल्ट है बेसिकली। ठीक है, वही जो है इस पूरे डिस्कशन में कहा गया है। कुछ कुछ एक्स्ट्रा डिटेल्स हैं आपको जाननी है, तो बेसिकली इसमें कुछ और जानने का है नहीं, जो मैंने आपको बताया था वो सब यहाँ पे मेंशन किया गया है। ठीक है, एक एक लाइन पढ़ के उसका मतलब समझाना तो उसमें तो भैया दस घंटे का मैराथन सेशन हो जाएगा, लेकिन मोर और लेस वही कॉन्सेप्ट है जो मैंने आपको बताया है। वैसे भी ज्योग्राफी में इसको ऑलरेडी हम लोग कर चुके हैं। अगला टॉपिक है दोस्तों, पर्टिकुलर सिटी से रिलेटेड है। हैदराबाद को ट्री सिटी डिक्लेयर किया गया है। Hyderabad has won the green contest among the cities in India and emerged as the one of the three green cities of the world. बधाई हो, हमारे देश की किसी सिटी को जो है green city of the world का खिताब मिला है। एक्चुअली ये अभी लेटेस्ट में मुंबई को भी मिल चुका है। एक एक्स्ट्रा डिटेल आपको मैं बता देता हूँ। हैदराबाद को पहले मिला, मुंबई को अभी मिला। तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है ना, it is the only city in India, नहीं ओनली सिटी नहीं है, अभी ये मुंबई को भी मिला है लेटेस्ट। अवार्ड किसने दिया? ये अवार्ड दिया जाता है आर्बर डे फाउंडेशन के द्वारा और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। ठीक है, और हैदराबाद के अंदर एक्चुअली प्रोग्राम चलाया गया था, हरित हरम प्रोग्राम, जिसमें लाखों की संख्या में वहां पे पेड़ लगाए गए थे, लाखों की संख्या में पेड़ लगाए गए थे। ठीक है, और उसका बेनिफिट भी नज़र आया। बेनिफिट ये नज़र आया कि उसको अवार्ड मिला। अब ये सेम अवार्ड जो है मुंबई को भी मिल गया है। ठीक है, इस फाउंडेशन के बारे में थोड़ा आपको जानना है तो आप यहाँ से जान सकते हो। आर्बर डे फाउंडेशन एक नॉन प्रॉफिट कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1972 में नेब्रास्का यूनाइटेड स्टेट के अंदर इसको किया गया था। ठीक है, और ये ट्री प्लांटेशन के मामले में बेसिकली दुनिया की सबसे लार्जेस्ट नॉन प्रॉफिट एक मेंबरशिप प्रोग्राम है।
और कई सारी कंट्री जैसे यूएसए के अंदर सबसे ज़्यादा ग्रीन सिटीज़ हैं, और tree city of the world, Canada के अंदर भी काफ़ी सारी हैं, ठीक है। तो कई सारी कंट्री में अवार्ड देता है। और इंडिया के अंदर अभी दो सिटी हैं, हैदराबाद और मुंबई, ठीक है। ये बस थोड़ा आपको पता होना चाहिए। और इस तुम्हें थोड़ी बहुत जैसे एक सौ two thousand eighteen world forum on the urban forest in Mantova Italy, world leaders issued the Mantova green city challenge, ठीक है। तो इसमें जो है सिटीज़ में जो ग्रीनरी है उसको इम्प्रूव करने की बेसिकली यहाँ पे बात कही गई थी। तो कुछ कुछ चीज़ें हैं, बस थोड़ी बहुत डिटेल आपको पता होना चाहिए। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। Go electric campaign launched, go electric campaign launched. देखिए, Central government has launched the Go Electric campaign to spread awareness on the benefit of e-mobility and the EV charging infrastructure as well as electric cooking in India. वैसे तो अगर आप आजकल न्यूज़ सुन रहे होंगे ना, तो एक चीज़ आपको सुनने को मिल रही होगी, कई सारी इलेक्ट्रॉनिक स्कूटी स्कूटर जो रहती हैं उनके अंदर आग लग रही है। ओला की एक स्कूटर के अंदर आग लगी, वीडियो बहुत वायरल हुआ, उसके बाद कई जगह पे आग लग गई। अभी लास्ट वीक एक ट्रक के अंदर आग लग गई खड़े खड़े, जिसके अंदर इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स थे। तो आजकल बड़ा न्यूज़ में है और गवर्नमेंट पुश कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का यूज़ करें, राइट। अभी हमारे जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर हैं मिस्टर नितिन गडकरी जी, वो भी एक इलेक्ट्रिक गाड़ी में पार्लियामेंट में पहुंचे थे। इलेक्ट्रिक में नहीं बल्कि हाइड्रोजन हाइड्रोजन वाली गाड़ी में वहाँ पे पहुँचे। तो सरकार ये लगातार अवेयर करने की कोशिश कर रही है लोगों को कि आपका जो नॉर्मली पेट्रोल और और पेट्रोल और डीजल से चलने वाली गाड़ी है उनसे थोड़ा दूर हटिए, इलेक्ट्रिक गाड़ियों को खरीदिए, चाहे वो रिक्शा हो, आपका फोर व्हीलर हो, आपका टू व्हीलर हो। इवन दिल्ली में तो जो बसेज हैं वो भी आपकी जो है हाइड्रोजन पे या फिर इलेक्ट्रिक कर दी गई हैं। तो उसके लिए हम लोगों ने प्रोग्राम चलाया गो इलेक्ट्रिक। लेकिन इलेक्ट्रिक होने में एक्चुअली दो समस्याएं हैं, सबसे बड़ी दो चैलेंजेस हैं। पहला जो चैलेंज है वो है चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर। अब जैसे मान लो आपको पेट्रोल करवाना है, डीजल करवाना है, हर दो किलोमीटर के बाद आपको पेट्रोल और डीजल पेट्रोल पंप मिल जाते हैं। आप वहाँ पे गए, अपने आपको सिर्फ पाँच मिनट भी नहीं लगते हैं, आपने टैंकी को फुल कराया और आगे चल पड़े। लेकिन इलेक्ट्रिक वाली में वो समस्या है। यहाँ पे समस्या एक तो वहाँ पे चार्जिंग पॉइंट नहीं है, दूसरी समस्या इसको चार्ज करने में समय लगता है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। तो फ्यूचर में क्या होगा, आपको अपनी बैटरी चार्ज नहीं करनी है, वहाँ पे जो पावर जो स्टेशंस होंगे वहाँ पे ऑलरेडी चार्ज बैटरीज होंगी।
तो जैसे सिलेंडर वाले केस में करते हैं ना, हर बार आप अपना खुद का सिलेंडर थोड़ी भरवाते हो, आप वहाँ पे जाते हो, अपने सिलेंडर को दे आते हो, वहाँ से भरा हुआ सिलेंडर वापस ले आते हो। तो ऐसा ही होगा फ्यूचर में भी। बैटरी को आप लेके जाइए, वहाँ पे बैटरी को रखिए, उस बैटरी को अपनी गाड़ी में डालिए, बैटरी के स्विच लगाइए और बैटरी लेके तैयार। वही जो पाँच मिनट आपको पेट्रोल में लगता है वही आपको वहाँ पे भी लगने वाला है। यहाँ पे इससे बड़ी एक और समस्या है, इससे बड़ी समस्या है कि इलेक्ट्रिसिटी, अब आपने इलेक्ट्रिक गाड़ी तो ले ली और आप मन में खुश भी हो गए आराम से, अरे वाह मैं तो बढ़िया जो है कंट्रीब्यूट कर रहा हूँ, मैं तो ग्रीन टेक्नोलॉजी का यूज़ करता हूँ और मेरे तो मज़े हैं, मैं तो बड़ा कंट्रीब्यूशन दे रहा हूँ। लेकिन आपको ये नहीं पता कि जो आप इलेक्ट्रिक गाड़ी को चार्ज करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हो, ले रहे हो, वो तो कोल से आ रही है ना। क्या वो विंड एनर्जी से आ रही है? क्या वो सोलर एनर्जी से आ रही है? क्या वो हाइड्रो एनर्जी से आ रही है? ये भी तो इंपॉर्टेंट है ना। तो इंडिया में अगर आपको रियल में क्लाइमेट चेंज के लिए कुछ करना है तो पहली बात तो हमें कोल से हटके जो है थोड़े दूसरे तरीकों के बारे में सोचना पड़ेगा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए, ठीक है। वो जो है यहाँ पे जो है बातें बोली गई हैं और इसमें इससे ज़्यादा जो है कुछ खास है नहीं, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला जो टॉपिक हमारे सामने रहेगा वो है हमारा ये वाला टॉपिक, स्वच्छ आइकॉनिक प्लेसेस। स्वच्छ आइकॉनिक प्लेसेस ये क्या है? बेसिकली ऐसे जो हमारे पिलग्रिमेज सेंटर होंगे या जो कल्चरल जो सेंटर्स हैं उनकी स्वच्छता, उनकी साफ सफाई को लेके ये प्रोग्राम है। कौन सी मिनिस्ट्री ने चलाया है? Department of drinking water and the sanitation ने अंडर मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। किसके एसोसिएशन के साथ चलाया है? Ministry of housing and the urban affair, ministry of tourism, ministry of culture, ठीक है, उनने मिलके चलाया है। तो यहाँ पे क्या है, जो टूरिस्ट प्लेस हैं कुछ खास खास, उनके ऊपर फोकस किया जाएगा। और इंडिया में जो है ट्वेल्व सिटीज़ को स्वच्छ आइकॉनिक प्लेसेस डिक्लेयर किया गया है। उनके नाम जो है आपको यहाँ पे पता होने चाहिए। Ajanta caves Maharashtra, Sanchi Stupa, Kumbhalgarh fort Rajasthan, Jaisalmer fort Rajasthan, rock garden Chandigarh, Banke Bihari temple Mathura, Agra fort Agra और कालीघाट टेम्पल वेस्ट बंगाल, ठीक है। ये थोड़े से सिटी आप नाम याद रख लोगे, एक दो मिनिस्ट्री को याद कर लेना, यहाँ से आपका क्वेश्चन बन सकता है। छोटा सा टॉपिक है। नेक्स्ट जो टॉपिक है दोस्तों वो है आपका कार्बन वॉच। कार्बन वॉच के साथ साथ एक और टॉपिक छोटा सा होता है जिसे कहा जाता है कार्बन फुटप्रिंट।
अब फुटप्रिंट क्या होता है, जब आप मान लो रेत के ऊपर चलते हो तो आप तो वहाँ से निकल लिए, लेकिन आपने पीछे से वहाँ पे क्या छोड़ा, आपका फुटप्रिंट छोड़ा। मतलब आपके जाने के बाद भी आपकी निशानी वहाँ पे रहती है। और कार्बन फुटप्रिंट में भी ऐसा होता है। हम लोग बहुत सारी चीज़ों का यूज़ करते हैं जहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है। हम लोग इलेक्ट्रिकल व्हीकल चलाते हैं, हम लोग फॉसिल फ्यूल को बर्न करते हैं, है ना, वो सारी सारी चीज़ें हो गई। अब हम तो उसको यूज़ करके चले जाते हैं, लेकिन वो कार्बन तो एटमॉस्फेयर के अंदर ही रहती है ना, उसको ही कहते हैं कार्बन फुटप्रिंट। हर इंडिविजुअल पर्सन का, हर सिटी का, हर कंट्री का, सबका अपना कार्बन फुटप्रिंट होता है, जो जितनी कार्बन प्रोड्यूस करते हैं। तो कार्बन इसको जो है लगातार ऑब्जर्व करने के लिए कौन कितना कार्बन प्रोड्यूस कर रहा है उसको ट्रैक करने के लिए चंडीगढ़ के अंदर प्रोग्राम चलाया गया, जिसे कहा गया चंडीगढ़ कंट्री का पहला ऐसा कंट्री बन गया है जिसने कार्बन वॉच के नाम का प्रोग्राम लॉन्च किया है। ठीक है, इसमें क्या किया जाएगा, इसमें जो वहाँ के सिटीजन्स हैं उनको अवेयर किया जाएगा, उनको बताया जाएगा कि भैया आप इतना कार्बन प्रोड्यूस करते हो, इसको कम कैसे करना है, इलेक्ट्रिसिटी को कैसे अच्छे से यूज़ करना है, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे बताई जाएंगी। बस ये आपको पता होना चाहिए that car Chandigarh has become the first city in India, first union territory that has launched carbon watch. ठीक है, एक्चुअली ये मोबाइल एप्लीकेशन है, तो जो चीज़ें आप यूज़ करते हो उसके बेसिस पे ये आपको कैलकुलेट करके बताता है कि कितना कार्बन आपने प्रोड्यूस किया है, ताकि नेक्स्ट टाइम आप उसको ट्रैक कर सको। Next topic that we have is caracal included in the list of the critically endangered species. तो it's a bad news for us कि जब भी कोई स्पीसी क्रिटिकली एंडेंजर्ड में जाता है तो इसका मतलब भैया उसके उसके एग्जिस्टेंस के ऊपर खतरा है और उसको हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन की रिक्वायरमेंट है। तो इसी तरह का एक हमारे पास यहाँ पे एक अपना स्पीसी है जिसका नाम है कराकल। ठीक है, इसको अभी डिक्लेयर किया गया है। इसके बारे में थोड़ा आपको पता होना चाहिए। जैसे आप इसकी पिक्चर देख सकते हो, ये जो पिक्चर आप देखते हो ना, ये थोड़ा थोड़ा सा कैट के जैसा लगता है, थोड़ा थोड़ा ये गोट के जैसा लगता है, है ना। तो मीडियम साइज एक्चुअली ये वाइल्ड कैट है। कहाँ पे पाई जाती है? राजस्थान में और गुजरात में। तो national board of wild life जो है हमारा, उसने इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड डिक्लेयर किया है। तो जो, और इसकी हम लोगों ने रिकवरी करनी है। तो national board of wild life के द्वारा इस समय 22 वाइल्ड लाइफ स्पीसीज को लेके जो कि क्रिटिकली एंडेंजर्ड डिक्लेयर की गई हैं, उनकी रिकवरी के लिए प्रोग्राम चलाया गया है। और ये कोई आज का नया कोई ऐसा जानवर नहीं है भैया जिसको खोजा गया है। इंडस वैली सिविलाइजेशन के समय से ही इसको हम लोग जानते हैं, तब से जो है इसके प्रमाण मिलते हैं हम लोगों को।
इवन अकबरनामा के अंदर भी इसको मेंशन किया गया है, क्योंकि उस समय इसको शिकार करने के लिए यूज़ किया जाता था। हालांकि आईयूसीएन की लिस्ट में ये अभी भी लीस्ट कंसर्न्ड है, क्योंकि अफ्रीका में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, लेकिन हम लोगों ने इंडिया में इसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड जो है लिस्ट में डाल दिया है, तो इंडिया में इसकी लार्जेस्ट प्रोटेक्शन की रिक्वायरमेंट है। ठीक है, आईयूसीएन की को अभी इसकी ज़्यादा चिंता है नहीं, क्योंकि एक बिल्ली जैसा ही होता है बेसिकली, वाइल्ड कैट होती है। World sustainable development summit 2021, ठीक है, क्या कहता है देखिए। तो रिसेंटली जो है टेरी, जिसे कहा जाता है the energy and the resource institute, इसने जो है फ्लैगशिप इवेंट जो है जिसका नाम है सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट, उसको ऑनलाइन हेल्ड किया। ऑनलाइन, ऑफलाइन नहीं हुआ। इसकी थीम क्या है? Redefining our common future, safe and secure environment for all. कौन सी मिनिस्ट्री है जो इंडिया से? India's ministry for the environment, forest, climate change, ministry of new renewable energy, ministry of earth science, ये इसके की पार्टनर हैं। थोड़ा सा टेरी के बारे में आपको बता देता हूँ। टेरी जो है वो एक, जो है एक मल्टी डायमेंशनल ऑर्गेनाइजेशन है और एक्चुअली 1974 में इसका एस्टेब्लिश किया गया था और उस समय इसका नाम हुआ करता था टाटा एनर्जी रिसर्च इंस्टीट्यूशन। थोड़ा एक्स्ट्रा आपको इसके बारे में जानना है तो आप विकीपीडिया पे इसकी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास टॉपिक है वो है बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट। तो कल्चरल हेरिटेज तो आपने सुना होगा, नेचुरल हेरिटेज भी आपने सुना होगा। तो वो जो कैटेगरी होती है वो कैटेगरी बनाई जाती है यूनेस्को के द्वारा, यूनेस्को के द्वारा। लेकिन हम लोग जो है अपनी भी हेरिटेज साइट बनाते हैं। जैसे इस समय गढ़वाल के अंदर, मतलब उत्तराखंड के अंदर जो टिहरी गढ़वाल रीजन है, वहाँ पे एक रीजन है जिसका नाम है देवलसारी। इसको बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया गया है। और जब आप किसी साइट को डिक्लेयर कर देते हो, इसका मतलब वो इकोलॉजिकली काफ़ी सेंसिटिव है, इकोलॉजिकली काफ़ी रिच है और बढ़िया डाइवर्सिटी वहाँ पे पाई जाती है। तो वहाँ पे जो टूरिज्म के चांसेस बढ़ जाते हैं, जिससे वहाँ के लोगों लोगों की इनकम भी होगी। और ये इसीलिए न्यूज़ में था क्योंकि यहाँ पे एक खास तरह का मोथ जिसको बोलते हैं वो यहाँ पे जो है डिस्कवर किया गया, जिसका साइंटिफिक नेम होता है अक्यूलरा बाइफेसियाट। ये वहाँ पे पाया गया था। और भी वहाँ पे जो है इसके अलावा और भी बहुत सारे मोथ वगैरह पाए जाते हैं।
तो इस हेरिटेज साइट के बारे में थोड़ा आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है। स्पीसीज रिचनेस होती है, हाई एंडेमिज्म होता है, आ, वो सारी की सारी चीज़ें हैं, ठीक है। डाइवर्सिटी बढ़िया होती है भैया, है ना, दुनिया भर की चीज़ें। तो इतना ज़्यादा क्रिटीरियाज़ के बारे में जानने की ज़रूरत नहीं है, बस सिर्फ इसका नाम याद रख लेना, जो देवल सारी रीजन है उसको डिक्लेयर किया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। केन बेतवा इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट। तो बेसिकली इंडिया में थर्टी से ज़्यादा ऐसे इस समय इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट हैं जो या तो प्रपोजल में हैं या फिर जिनके ऊपर बात चल रही है, जिनमें से जो इंडिया का अभी तक का सबसे बड़ा और सबसे अभी जो कंस्ट्रक्ट किया जाने वाला है वो है केन बेतवा इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट। केन और बेतवा के बारे में आपको बताता चलूं कि ये दोनों जो है यमुना की डिस्ट्रीब्यूटरी हैं, यमुना की डिस्ट्रीब्यूटरी हैं। चंबल, बेतवा, सिंध, केन सब हैं। तो हम लोग जोड़ने वाले हैं केन को और बेतवा को, क्योंकि केन के अंदर जो है लगभग साल के लगभग साल भर पानी रहता है, तो ये वाटर सरप्लस है। लेकिन जो बेतवा है वो वाटर डेफिसिट है। और यहाँ पे हमारा जो है मालवा प्लेटू पड़ता है, और मालवा प्लेटू जो है वो ये जो है एक सेमी एरिड टाइप का प्लेटू है, मालवा प्लेटू। वहाँ पे पानी की इरिगेशन की रिक्वायरमेंट है, तो हम लोग क्या करेंगे, केन रिवर से पानी वहाँ पे ट्रांसफ़र करने वाले हैं, ठीक है। मालवा प्लेटू के बारे में तो आपको पता होगा, चंबल जिसको बोलते हैं चंबल, और डाकुओं के लिए बहुत फेमस रहा भैया। तो अगर आपने मूवी देखी हुआ है कुछ, जैसे पान सिंह तोमर आपने देखा होगा, तो वो चंबल की घाटियाँ ही हैं बेसिकली, जो कि जहाँ पे बेतवा रिवर जो है फ्लो करती है, ठीक है। तो वहाँ पे पानी हम लोगों को लेके जाना है, और ये दो तीन फेज़ में किया जाएगा। इतना फेज़ वगैरह को आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बस कुछ नाम बेसिकली आपको यहाँ पे बस पता होने चाहिए। और उस जो प्रोजेक्ट है वो है national national river linking project. बहुत पहले इसको प्रपोज किया गया था अंग्रेजों के ज़माने में, बेसिकली एटीन फिफ्टीज़ में जो आइडिया था वो आर्थर कॉटन ने दिया था, लेकिन उस समय उसको फुलफिल नहीं किया गया। बाद में ये आइडिया जो है नाइनटीन सेवेंटी टू में जो है के एल राव उन्होंने इसको प्रपोज किया, तब भी नहीं हो पाया। फाइनली अभी जो है इसको हरी झंडी दे दी गई है और इसको हम लोग काम को करने वाले हैं। तो बेसिकली सरप्लस रीजन से डेफिसिट रीजन की तरफ हम लोग पानी को ट्रांसफ़र करेंगे। नेशनल वाटर डेवलपमेंट अथॉरिटी के लग अंदर में जो है सारा काम होता है, उसके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए। नाइनटीन एटी टू में इसको एस्टेब्लिश किया गया था ऑटोनॉमस सोसाइटी के तहत, मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंडर में जो है ये फंक्शन करता है, ठीक है। बस ये थोड़ी बहुत आपको पता होना चाहिए। बेनिफिट क्या है वो सारी सारी चीज़ें ज़्यादा तक तो मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है कि केन बेतवा, एक्चुअली ये मेंस में ही क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंटरलिंकिंग जो वाटर प्रोजेक्ट है उसके उसको क्रिटिकली एनालिसिस करो, या फिर आपके उसको अलग से बेनिफिट और ड्रॉबैक भी पूछ सकता है। तो ये मेंस के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो वो उसको थोड़ा आप देख लेना। इंडिया में जो इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट है उसकी लिस्ट मैंने आपको यहाँ पे दे दी गई है, ठीक है।
इतना ज़्यादा लिस्ट को याद करने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा प्रोजेक्ट्स वगैरह के बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। रिसेंट डेवलपमेंट कौन कौन सी हुई है, तो क्या इंडिया में इससे पहले इंटरलिंकिंग प्रोजेक्ट नहीं हुआ है क्या? बिल्कुल हुआ है, इससे पहले भी हुआ है। जैसे इससे पहले हम लोगों ने ब्यास, रावी, सतलुज और ब्यास, ठीक है, इनको आपस में इंटरकनेक्ट किया है, राइट। उसके अलावा जो है कुडप्पा कनाल, कुडप्पा कनाल ये भी हम लोगों ने किया है। उसके अलावा आजकल एक और बड़ा डैम का एक कंट्रोवर्सी में है, उसका नाम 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 सुन रहे हैं, मुल्लार पेरियार डैम। बेसिकली वहाँ पे पेरियार रिवर के ऊपर हम लोगों ने डैम बना के एक और रिवर है जिसका नाम है वेगई, उन दोनों को आपस में कनेक्ट किया हुआ है कनाल के साथ। तो ऐसा तो नहीं है कि पहले हम लोगों ने इसके तरह के प्रोजेक्ट लिए नहीं हैं, लिए हैं, ठीक है, इससे पहले भी हम लोगों ने लिए हैं, लेकिन इस समय जो केन बेतवा वाला जो प्रोजेक्ट है वो काफ़ी बड़ा होने वाला है, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आगे जो है ये तो आप पढ़ ही लोगे, हाँ नहीं नहीं ये नहीं, हम्म, ये सी बकथोर्न क्या है ये देखिए, जैसे कि पिक्चर में आपको नज़र आ रहा है, ये एक एक्चुअली बेरी है, ठीक है, जो कि खाने में बड़ी स्वाद होती है। तो इसको एक्चुअली हम लोग प्लांट करने वाले हैं। कहाँ पे प्लांट करने वाले हैं? कोल्ड डेजर्ट के अंदर इसको प्लांट करने वाले हैं। और कोल्ड डेजर्ट कहाँ पे पाया जाता है? ये पाया जाता है हमारा जो हिमाचल में लाहौल स्पीति वाला जो रीजन है, लाहौल स्पीति और लेह लद्दाख वाला जो रीजन है, वहाँ पे इसको हम लोग प्लांट करने वाले हैं, ठीक है। हिमाचल की गवर्नमेंट ने ये बात बोली है कि इसको भैया हम लोग प्लांट करेंगे, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा बहुत आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। ये एक एडिबल है, मतलब इसको खाया जा सकता है आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। In Himachal Pradesh it is locally called, locally क्या कहा जाता है इसको? छरमा, छरमा कहा जाता है, ठीक है। और तो इसके बारे में कोई खास इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए नहीं। आपसे क्या आप पूछ सकते हैं Prelims में कि सी बकथोर्न नाम का आ, जो है वो ऑर्गन, जो स्पीसी है वो क्या है? पहले तो ये पता होना वो बेरी है। क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि हिमाचल इसको प्लांट करने का प्लान बना रहा है। कहाँ पे प्लांट करने वाले हैं? कोल्ड डेजर्ट के अंदर प्लांट करने वाले हैं, ठीक है। कौन सी सरकार? हिमाचल गवर्नमेंट इसको करने वाली है। तो ये कुछ कुछ चीज़ें आपको पता होना चाहिए, ठीक है जी। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगली जो न्यूज़ हमारे सामने है वो है ये वाला, C E E C double E A ecosystem accounting. खास टॉपिक नहीं है, बहुत दमदार नहीं है, हल्का सा बस आपको आइडिया दे देता हूँ। ये इकोसिस्टम अकाउंटिंग क्या है? देखिए, इकोसिस्टम से हमें दुनिया भर की सर्विसेज मिलती हैं, लेकिन क्या उस सर्विस को हम लोग जो है मनी टर्म में काउंट कर सकते हैं?
नहीं कर सकते। पॉसिबल तो है, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा एरर होने के चांसेस भी हैं। जैसे जो फॉरेस्ट हैं, रिवर्स हैं, जो सोइल है, जो एयर है, ये सब इकोसिस्टम का पार्ट है और ये हमें दुनिया भर की सर्विसेज देती हैं। तो क्या हम ये इन सर्विसेज को पैसे के टर्म में और डॉलर के टर्म में अकाउंट कर सकते हैं? नहीं कर सकते। कोशिश कर सकते हैं, लेकिन पूरी तरह से पॉसिबिलिटी नहीं है। लेकिन उस कोशिश का नाम ही है S double E A ecosystem accounting. तो रिसेंटली इंडिया ने भी इसको इंप्लीमेंट किया है, ठीक है, इंडिया ने भी इसको इंप्लीमेंट किया है। और जो हमारी आ, आ, जो मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स और जो प्रोग्राम इंप्लीमेंटेशन है बेसिकली वो इसको इंप्लीमेंट करने वाले हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, इकोसिस्टम के अंदर जितनी भी सर्विसेज होती हैं उसको मॉनेटरी टर्म में काउंट करेंगे और फिर हम लोग जो है उसको अपने जीडीपी में भी काउंट कर सकते हैं या फिर अपने पॉलिसी पर्पज़ के लिए उसको उसका हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और actually India is one of the 90 countries जहाँ पे ये सक्सेसफुली अडोप्ट किया गया है। कोई एग्जैक्ट मेथड हमारे पास नहीं है जहाँ पे जो है इस चीज़ को किया जाएगा। India is one of the five countries taking part in this project other than the Brazil, China, South Africa और मैक्सिको। ये लोग भी इसका यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। Natural capital accounting, natural capital मतलब जो हमारे रिवर्स हैं, जो सोइल होती है, जंगल होते हैं, लेक्स होती हैं, वेटलैंड्स होती हैं, वो सब हमारी नेचुरल कैपिटल होती हैं। तो उनकी अकाउंटिंग करनी है कि वो कितना पैसा हम लोगों को देती हैं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, ठीक है। बस उसके बारे में थोड़ा सा एक्स्ट्रा डिटेल मैंने यहाँ पे ऐड की है। खास इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है टू बी ऑनेस्ट, बस मैंने आपको ऐड किया था, आपके पास समय हो तो पढ़ लेना, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हो। जो नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक है दोस्तों वो है अर्थ आवर। यहाँ से ऑलरेडी UPSC में दो बार सवाल पूछा जा चुका है, तीसरी बार भी पूछ सकता है, वी नेवर नो। तो क्या है ये अर्थ आवर, देखिए अर्थ आवर 2021, लेकिन 2022 में भी तो मनाया गया था ना अर्थ आवर। एक्चुअली अर्थ आवर को मनाया जाता है मार्च के महीने के का जो लास्ट सैटरडे होता है, ठीक है, जो लास्ट सैटरडे होता है उसको मनाया जाता है। तो 2022 में इसको मनाया गया था 26 मार्च को, 26 मार्च को। 2021 में जो मनाया गया था, 2021 में जो मनाया गया था उसकी जो है थीम अलग थी। 2022 में जो मनाया गया है उसकी थीम अलग है। 2022 वाले की थीम थी हमारी शेप आवर फ्यूचर।
ये थीम आपको याद रखनी है। 2021 वाले से हमें कोई ज़्यादा मतलब यहाँ पे होना नहीं चाहिए, 2021 पे ज़्यादा, 2022 पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। एक्चुअली ये इसकी जो शुरुआत की हुई थी वो हुई थी 2008 के अंदर वैसे तो ऑफिशियल तौर पे, लेकिन उससे पहले 20 जो है 2007 के अंदर एक्चुअली ऑस्ट्रेलिया के सिडनी शहर में इसको सबसे पहले किया गया था, ठीक है। और जो world wild life fund of nature W W F जिसको बोलते हैं, उसने इनिशिएटिव को लिया था। इसमें होता क्या है, इसमें हम लोग शाम को साढ़े आठ बजे से लेके साढ़े नौ बजे तक अपने घर की लाइट को बंद कर देते हैं। ध्यान रखो, इसमें हम सिर्फ नॉन एसेंशियल इलेक्ट्रिसिटी को ही बंद करते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो मरीज लेटा हुआ है, वो हॉस्पिटल के बेड पे, उसको ऑक्सीजन चढ़ा हुआ है, उसको उसको मशीन लगी हुई है, उसको बंद कर दिया क्योंकि भैया मैं तो अर्थ आवर मना रहा था। <laughs> अरे वो नहीं है, वो एसेंशियल है, सिर्फ नॉन एसेंशियल को करना है। पंखा बंद कर सकते हो, अपना थोड़ी देर के लिए फ्रिज बंद कर सकते हो, घर की लाइट बंद कर सकते हो, है ना। ये बस इसलिए है। और इससे इसका मेन पर्पज़ क्या है, इसका मेन पर्पज़ है अवेयरनेस, ताकि लोगों को नेचर के बारे में अवेयर हों, वो कुछ ऐसे स्टेप लें इंडिविजुअली इंस्पायर होके जिससे हम लोग नेचर को सेव कर सकें, ठीक है। 2021 वाले की जो थीम थी वो थी climate change to save earth, climate change to save earth. अगर आपको याद रखना है तो वैसे आपको बता देता हूँ, 2022 वाले की थी shape our future, save our future. बहुत बेनिफिट होता है इससे, लोग जो है स्टेप लेते हैं, अवेयर होते हैं, वो सारी की सारी चीज़ें। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको होनी चाहिए। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जो दोस्तों वो है एक नॉन नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, मतलब एक एन जी ओ है। 1961 में इसकी स्थापना हुई थी और स्विट्जरलैंड के शहर ग्लैंड में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। उसके अलावा एक हमारे पास ऑर्गेनाइजेशन होती है जिसका नाम है ट्रैफिक। ट्रैफिक क्या करता है, जो हमारे जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं या जो प्लांट होते हैं उनकी इलीगल ट्रेडिंग को रोकने के लिए काम करता है ट्रैफिक। और कंट्रीज़ के बीच में वो उनको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाता है और ट्रैफिक एग्रीमेंट भी करवाता है। जैसे मान लो इंडिया से पाकिस्तान में अगर हम कोई वाइल्ड एनिमल को ट्रेड कर रहे हैं तो उसके बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, क्या वो एनिमल या वो प्लांट क्या वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है, वो सारी सारी चीज़ें, तो उनके बारे में वो आप बात करता है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई एफ और ट्रैफिक भी मिलकर कई सारे प्रोजेक्ट चलाता है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ एक रिपोर्ट भी पब्लिश करता है जिसका नाम है लिविंग प्लेनेट रिपोर्ट।
Living planet report, ठीक है। बस ये कुछ डिटेल आपको पता होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला जो टॉपिक हमारे सामने वो है ये African elephant species now endangered and critically endangered IUCN की रेड लिस्ट में, ठीक है। अफ्रीकन एलिफेंट स्पीसी, तो अफ्रीकन एलिफेंट के अंदर एक्चुअली दो स्पीसी होते हैं, एक होता है अफ्रीकन बुश एलिफेंट, दूसरा होता है अफ्रीकन फॉरेस्ट एलिफेंट। वहीं एशियाटिक जो एलिफेंट होते हैं उनके अंदर चार स्पीसी होते हैं, इंडियन एलिफेंट, बोर्नियो, श्रीलंकन और सुमात्रन। हम यहाँ पे जो बात कर रहे हैं वो अफ्रीकन एलिफेंट के बारे में बात कर रहे हैं। एक्चुअली देखिए कहता है only some male Asiatic elephant have tusk while both male and female African elephant has tusk. Tusk मतलब ये जो आप जो है टस्क की बात करते हो ना, टस्क उसको बोलते हैं, जो दांत होते हैं बेसिकली, ठीक है। तो एशियाटिक एलिफेंट में जो है वो किसी के अंदर हो भी सकते हैं, किसी के अंदर नहीं भी होता। मेल के अंदर होते हैं, फीमेल में यूजुअली नहीं होता। अफ्रीकन एलिफेंट के अंदर जो है वो मेल और फीमेल दोनों में ही होता है, ठीक है। तो थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन आपको बस ये पता होना चाहिए। तो हुआ ये कि आईयूसीएन के रेड लिस्ट में जो है अफ्रीकन एलिफेंट को हम लोगों ने आ, उसको क्रिटिकली एंडेंजर्ड वाली सिचुएशन में उसको कैटेगरी में उसको डाल दिया है। अफ्रीकन जो एलिफेंट है वो दोस्तों लार्जेस्ट लैंड मैमल माना जाता है उसको, और ओवरऑल जो लार्जेस्ट जो एनिमल है वो हमारा ब्लू व्हेल होता है। अफ्रीकन और इंडियन एलिफेंट में थोड़ा सा फ़र्क होता है। अफ्रीकन एलिफेंट के कान, ईयर जो है वो थोड़े से बड़े होते हैं, एशिया वाले के थोड़े छोटे होते हैं। साइज़ की बात करें तो उसका साइज़ थोड़ा बड़ा होता है, अफ्रीका वाले का, हमारे वाले का साइज़ थोड़ा छोटा होता है। और अगर उसकी जो टस्क होती है उसके अंदर इस तरह से फिंगर टाइप का एक स्ट्रक्चर होता है, जो सूंड होती है। हमारे वाले की जो है वो इस तरह से होती है, वो इंडिया वाले की, मतलब जो एशियाटिक होते हैं उसके अंदर वो फिंगर लाइक इस तरह से नहीं होता, ठीक है। थोड़े थोड़े से फ़र्क होते हैं यहाँ पे। और एलिफेंट एक ऐसा जानवर है जिसका जो है लॉन्गेस्ट जेस्टेशन पीरियड होता है, मतलब प्रेगनेंसी पीरियड होता है, वो होता है 22 मंथ तक का प्रेगनेंसी पीरियड होता है, ठीक है। चलिए जी, और इसके बारे में कुछ आपको जानना है तो आप यहाँ पे देख सकते हो एशियाटिक एलिफेंट के बारे में, ठीक है। अट्ठाईस हज़ार के लगभग जो है इंडिया में उनकी पॉपुलेशन है, जिसमें से 25% जो है सिर्फ कर्नाटका में है। आईयूसीएन के रेड लिस्ट में उनका जो स्टेटस है वो एंडेंजर्ड है, साइट में अपेंडिक्स वन में है। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन में उनको शेड्यूल वन के अंदर रखा गया है। वैसे भी एलिफेंट हमारा जो है एक हेरिटेज एनिमल भी है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला जो एनिमल है हमारे सामने वो है हिमालयन सीरो। हिमालयन सीरो देखिए ये गोट टाइप का है बेसिकली, लेकिन इसके जो कान हैं वो डोंकी टाइप के हैं।
और ये खड़ा रहता है, ये लेटता नहीं है, ठीक है। तो ये न्यूज़ में क्यों था? न्यूज़ में इसलिए है कि इसको जो है देखा गया है कहाँ पे, मानस टाइगर रिजर्व के अंदर देखा गया है काफ़ी लंबे समय के बाद। यूजुअली वहाँ पे नहीं पाए जाते, अगर पाए भी जाते होंगे तो हमें नज़र नहीं आते होंगे, अभी वो नज़र आए हैं इसलिए न्यूज़ में है, ठीक है। एक्चुअली नेटिव जो है वो हिमालय का ही नेटिव है और इसका कॉमन नाम भी हिमालयन स्यू ही कहा जाता है, और क्योंकि ये देखा गया है दोस्तों इसलिए न्यूज़ में है। लोकली इसको बोला जाता है जिंगल और येमू। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में वल्नरेबल है, साइट में अपेंडिक्स वन में है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल वन में है, मतलब हाईएस्ट लेवल इसको प्रोटेक्शन दिया गया है। आईयूसीएन के अंदर तो नहीं, लेकिन आ, हमारे लोकल कानून के अंदर ये थोड़ा आपको पता होना चाहिए। इंडिया इंडियन जो है राइनो विजन की हम लोग बात करते हैं ट्वेंटी ट्वेंटी। ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि ऑफिशियली अब इसका एंड हो गया है और इसके बाद में हम लोग कुछ और नया प्रोग्राम यहाँ पे लॉन्च करेंगे, ठीक है, इसलिए थोड़ा सा न्यूज़ में है। और भी किसी कुछ कारणों से न्यूज़ में है क्योंकि एक्चुअली इंडियन राइनो विजन जो ट्वेंटी ट्वेंटी हम लोगों ने चलाया था ये काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल भी रहा। जितना हमने सोचा था इनकी पॉपुलेशन बढ़ेगी उससे काफ़ी ज़्यादा पॉपुलेशन इसकी इंक्रीज हुई। और यहाँ पे एक चीज़ आपको और मैं बताता चलूँ कि इंडिया में आसाम के अंदर जो पोबित्रा नेशनल पार्क है और जो काजीरंगा नेशनल पार्क है, यहाँ पे सबसे ज़्यादा वन ओन राइनोज पाए जाते हैं, लेकिन मानस नेशनल पार्क के अंदर नहीं पाए जाते थे दस साल पहले। हम लोगों ने क्या किया, पोबित्रा नेशनल पार्क से कुछ राइनोज को मानस के अंदर उसको ट्रांसलोकेट किया, उसको लेके गए, और आज के समय में मानस के अंदर भी कुछ वन ओन राइनोज पाए जाते हैं। बेसिक बेसिकली ये जो राइनोज का जो मिशन था हमारा, उसका पर्पस ही यही था कि वन ओन राइनोज की पॉपुलेशन को अलग-अलग जगह पे डाइवर्स करना है, उनको डिस्ट्रीब्यूट करना है, क्योंकि राइनोज की लार्ज स्केल पे पोचिंग होती है, इलीगल ट्रेडिंग होती है, उनकी किलिंग होती है। तो अलग-अलग जगह पे रहेंगे तो खतरा कम होगा, एक जगह पे रहेंगे तो खतरा ज़्यादा होगा, राइट। और जब हम लोग आसाम की बात करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास कई सारे नेशनल पार्क हैं, जैसे रिमोना, मानस, ओरांग। ओरांग को पहले जो है राजीव गांधी ओरांग नेशनल पार्क भी कहा जाता था, राजीव गांधी वर्ड को अभी यहाँ से हटा दिया गया है। नामेरी, काजीरंगा, दिहिंग पटकई, डिब्रू सिकोहा, इनमें से दो तो ऐसे हैं जिसको 2021 में डिक्लेयर किया गया है, रेमोना वाले को और दिहिंग पटकई नेशनल पार्क को। पहले वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हुआ करता था, अभी हम लोगों ने इसको नेशनल पार्क डिक्लेयर कर दिया है, ठीक है। आपको ज़्यादा लोकेशन देखनी है तो आप यहाँ पे देख सकते हो, एक एक लोकेशन जाननी है तो यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। तो जैसे ये वाला है हमारा, ठीक है, ये है आपका काजीरंगा, लोखावा, ये हमारा लोखावा है। यहाँ पे भैया हमारा ओरांग आ गया, इधर ही इसके पास में ही जो है हमारा पवित्रा आ गया, थोड़ा आगे बढ़ोगे तो हमारा मानस भी है, ठीक है। इधर से हमारा जो है दिब्रू कोहा है, इधर से डेरिंग है, इधर से पानी दिहिंग है। बाकी इंडिया में और भी हैं, वो भी आप देख सकते हो, वाल्मीकि, चितवन, पारसा, ठीक है, पीलीभीत, जो आपको देखना है आप उसको देख सकते हो, ठीक है जी। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगली जो current affair का न्यूज़ हमारे सामने है, थोड़ा बहुत आप इसके बारे में पढ़ सकते हो, एक्स्ट्रा डिटेल अगर आपको जाननी है तो, ठीक है। चलिए वन ऑन राइनोज के बारे में आपको कुछ डिटेल चाहिए तो वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। आयुष यानी कि जो है रेड लिस्ट में राइनोज को जो है क्रिटिकली, एक्चुअली राइनोज की भी कई सारी कैटेगरी होती हैं। राइनोज में एक इंडियन कैटेगरी होती है और एक जो है जावा सुमात्रन कैटेगरी होती है। तो जो जावा सुमात्रा वाले हैं उनको जावा सुमात्रा वालों को क्रिटिकली एंडेंजर्ड डिक्लेयर किया गया है, लेकिन जो इंडियन वाली कैटेगरी है उसको सिर्फ वल्नरेबल डिक्लेयर किया गया है। साइट्स के अपेंडिक्स वन में है, मतलब हाईएस्ट लेवल प्रोटेक्शन है। और हमारे जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है भैया उसको तो हाईएस्ट लेवल प्रोटेक्शन है ही, उसको तो बताने की आपको ज़रूरत ही नहीं है, है ना। तो वो कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। राइनोज को आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। अगली जो हमारे सामने दोस्तों न्यूज़ आती है वो आती है क्लाउड बस्ट, ठीक है। एक्चुअली उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में, टिहरी गढ़वाल वाले रीजन में और रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में क्लाउड बस्ट को क्लाउड बस्ट हुआ था। क्लाउड बस्ट पिक्चर आप यहाँ पे देख सकते हो, देखिए दिखने में कितना भयानक लग रहा है। और एक्चुअली क्लाउड बस्ट होता ही ऐसे है, बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा जब रेनफॉल हो जाता है उसे क्लाउड बस्ट कहते हैं। तो बेसिकली जब एक घंटे के अंदर अंदर हंड्रेड मिलीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल हो जाता है तो उसे क्लाउड बस्ट कहते हैं। ये इसकी कोई ऑफिशियल डेफिनेशन तो नहीं है, लेकिन हाँ ऐसा कह सकते हो कि एक घंटे के अंदर अंदर हंड्रेड मिलियन मिलीमीटर से ज़्यादा रेनफॉल हो जाता है ट्वेंटी से थर्टी स्क्वायर किलोमीटर के अंदर, उसे हम लोग क्लाउड बस्ट कहते हैं, ठीक है। और ये होता क्यों है? ये होता तब है जब जो एयर राइज करती है तो वो क्लाउड बनाती है, क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बनाती है। क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड दोस्तों सबसे हाईएस्ट टाइप के क्लाउड होते हैं और इनके अंदर मॉइस्चर भी काफ़ी ज़्यादा होता है, तो थंडर होता है, लाइटनिंग होती है और बहुत ही खतरनाक लेवल पे रेनफॉल और स्टॉर्म होता है। इसे कहा जाता है क्लाउड बस्ट। ज़रूरी नहीं है कि हर बार जो क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बनते हैं वो क्लाउड बस्ट ही करें, लेकिन किसी किसी केस में कर सकते हैं। खासकर मानसून सीजन में जब साउथ वेस्टर्ली मानसून विंड जब हिमालय के ऊपर राइज करती हैं तो यूजली उत्तराखंड और हिमाचल वगैरह एरिया में आपको क्लाउड बस्ट नज़र आता है। अभी थोड़े समय पहले इस तरह का क्लाउड बस्ट आपको नैनीताल में भी नज़र आया था, ठीक है। तो जैसे जैसे जो ये एयर होती है जिसके अंदर मॉइस्चर होता है, जब ये हिमालय के ऊपर राइज करती है तो इस तरह के घने क्लाउड बनाती है जिसे हम लोग क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड कहते हैं। यहीं से हमारा जो है रेनफॉल होता है, इसलिए थोड़ा सा ये न्यूज़ में था, ठीक है।
और ज़्यादा कुछ ये सब आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, इतना ज़्यादा Prelims के पर्सपेक्टिव से ठीक नहीं। हाँ, क्लाउड बर्स्ट से क्या क्या हो सकता है, आपका फ्लैश फ्लड आ सकती है, लैंडस्लाइड आ सकता है, मड फ्लो आ सकता है, लैंड जो है केविंग हो सकती है, जो सिंक होल वगैरह टाइप के बन सकते हैं, है ना, वो बस थोड़ा आपको जानना है और इसमें कुछ नहीं। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास टॉपिक है वो है आपका COP 26, conference of party 26। कहाँ पे हुआ? हुआ भैया ग्लासगो में हुआ, यूके ने इसको होस्ट किया, ठीक है। मोदी जी भी गए थे, कई चीज़ें हम लोग वहाँ पे डिक्लेयर करके आए। बेसिकली हमारे जो टारगेट थे वो हम लोग वहाँ पे डिक्लेयर करके आए। और इसका मेन पर्पस क्या था ग्लासगो का? इसका मेन पर्पस था कि जो पेरिस के अंदर हम लोगों ने कमिटमेंट किए हैं, जिसे हम national determined contribution, determined contribution बोलते हैं, उनको कैसे अचीव करें, वो हम लोगों ने ग्लासगो में डिसाइड किया और आगे भी डिसाइड होगा। वो बेसिकली इसका मेन पर्पस था। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट निकल के आया है जिसे कहा जाता है नेट जीरो। नेट जीरो का मतलब होता है कि कोई भी कंट्री जितना CO2 release करेगी ना, उतना ही CO2 absorb भी करेगी और नेट आउटकम जीरो होगा। ना CO2 को ऐड करो, ना ही CO2 को, मतलब जितना ऐड करो उतना ही उसको ऑब्जर्व करो। तो हर कंट्री को एक्चुअली अचीव करना है। अगर हमें दुनिया का टेम्परेचर, अगर हमें वर्ल्ड टेम्परेचर अगर वो लिमिट में रखना है तो 2020 तक, 2050 तक सारी दुनिया को नेट ज़ीरो अचीव करना पड़ेगा। अगर टेम्परेचर आपको जो है 2 डिग्री सेंटीग्रेड करना है तो, मतलब ये तो वैसे 1.5 डिग्री वाला है, अगर 2 डिग्री तक करना है तो 2070 तक आपको नेट ज़ीरो अचीव करना पड़ेगा। तो हर कंट्री ने वहाँ पे अपने अपने टारगेट बताए कि भैया हम इसको कैसे अचीव करेंगे। इंडिया ने अपने टारगेट बताए, चाइना ने अपने बताए। तो इंडिया ने कहा कि मैं 2070 तक नेट ज़ीरो अचीव कर लूँगा। ओके, यूरोपियन यूनियन ने, यूएसए ने कहा कि 2050 तक कर लेंगे, चाइना ने कहा कि 2060 तक कर लेंगे। तो सभी कंट्री ने बेसिकली अपने अपने टारगेट वहाँ पे बताए हैं, ठीक है। और भी वहाँ पे कई सारी चीज़ें हुई टारगेट्स के अलावा, जैसे फंडिंग को लेके बात हुई, डेवलपिंग कंट्री लगातार फंडिंग की बात करने कि हमें फंड दे दो, तो 100 बिलियन डॉलर पर ईयर का वादा किया गया था कैनकुन के अंदर, लेकिन वो वादा पूरा नहीं हुआ। फिर वही यहाँ पे पेंडेमिक आ गया, पेंडेमिक तो उनकी हालत वैसे ही ख़राब हो गई, लेकिन अभी वो वादा कर रहे हैं कि 2023 के बाद।
हम लोग इस कंट्रीब्यूशन को फुलफिल करेंगे, अपने कमिटमेंट को फुलफिल करेंगे। लेकिन अभी रशिया ने यूक्रेन के ऊपर अटैक कर दिया, तो अभी इनको एक और बहाना मिल गया। और वैसे भी इस अटैक की वजह से you know कि पहले ही एजेंडा में जो है क्लाइमेट चेंज सेकेंडरी हो गया, पहले ये प्राइमरी हुआ करता था, तो सारा ध्यान जो है यूक्रेन की तरफ चला गया। तो आने वाले समय में बेसिकली समस्या यहाँ पे और ज़्यादा होने वाली है, ठीक है। उसके अलावा और भी कई चीज़ें यहाँ पे की गई, जैसे वैसे तो ये Prelims के लिए इतना नहीं है, मेंस के लिए है। न्यू अनाउंसमेंट्स, सॉरी कहाँ चला गया ये, ओपन कर लेता हूँ। आ, ये तो हुआ नहीं, ये भी नहीं हुआ, हाँ इसी के बारे में बात कर रहे थे। कुछ नई अनाउंसमेंट्स यहाँ पे की गई हैं, जैसे भैया फॉसिल फ्यूल से को कैसे रिड्यूस करें, ग्रीन एनर्जी को कैसे यूज़ करें, डेवलपिंग कंट्री को कैसे फंडिंग करें, ADAPTATION कैसे करें, जो हमारा पेरिस वाला रूल बुक है उसको कैसे फॉलो करें, ठीक है। वो सारी सारी बड़ी बड़ी बातें बेसिकली हमेशा यहाँ पे की जाती हैं। फॉलो वोलो इनको कोई करता नहीं है, बात बात करके वो लोग निकल जाते हैं वहाँ से। फॉरेस्ट को कैसे करें, मीथेन को ऊपर भी फोकस किया गया है। पहले यूजुअली मीथेन को इग्नोर कर दिया जाता था, अब ये लोग कह रहे हैं कि ट्वेंटी थर्टी तक मीथेन का जो प्रोडक्शन है वो तो हमें थर्टी परसेंट कम करना है, तो मीथेन भी यहाँ पे नया हीरो आ गया है। कार वगैरह का इन्होंने बताया है कि हम लोग फ्यूचर में जो हमारा ट्रांसपोर्ट होता है, हम लोग इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स का यूज़ करेंगे, वो सारी सारी चीज़ें बड़ी बड़ी बातें बोली गई हैं। कोल के बारे में भी बोला गया है कि कोल को यूज़ हम लोग कम से कम करेंगे, है ना, वो कुछ कुछ बातें यहाँ पे बोली गई हैं। प्राइवेट फाइनेंस जो है प्राइवेट सेक्टर को इंक्लूड यहाँ पे करेंगे एंड ऑल that. तो इंडिया ने यहाँ पे कॉन्सेप्ट दिया जिसे कहा गया पंच अमृत। तो मोदी जी इस तरह के वर्ड गेम खेलते रहते हैं। एक और जो है वर्ड उन्होंने दुनिया को दिया जिसका नाम है पंचामृत। पंचामृत का मतलब क्या है अब यहाँ पे देखिए, तो इंडिया ने अपने लिए पांच टारगेट सेट किए हैं। कौन से टारगेट हैं? India will increase its non fossil energy capacity to 500 gigawatt by 2030। पहले ये 550 था, 50 गीगावाट उन्होंने और ज़्यादा वहाँ पे बढ़ा दिया इस टारगेट को। चलिए 2030 तक हम ये अचीव करेंगे। इंडिया 2030 तक अपनी 50% जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है वो रीन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज से प्रोड्यूस करेंगे, चाहे वो विंड हो, सोलर हो, हाइड्रो हो, जियोथर्मल हो, और टाइडल एनर्जी हो, कोई भी हो, ठीक है, उससे प्रोड्यूस करेंगे। और इन्होंने ये कहा कि India will reduce the total projected carbon emission by one billion ton till 2030। ये कैसे होगा? ये फॉरेस्ट से होगा, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाए जाएंगे, फोटोसिंथेसिस होगा, कार्बन को जो है रिमूव किया जाएगा। और इन्होंने क्या कहा? इन्होंने कहा कि 2030 तक इंडिया अपनी इकोनॉमी का 45% जो है वो अब कार्बन रिड्यूस करेंगे। अपनी टोटल इकोनॉमी में जितना हम लोग कार्बन प्रोड्यूस करते हैं उसका 35% करेंगे 2030 तक। पहले ये 35% था, तो जोश जोश में हम लोगों ने 10% और भी बढ़ा दिया और 2070 तक हम लोग नेट ज़ीरो अचीव करेंगे। तो ये तो हैं दोस्तों हमारे पंचामृत। ऐसे ही टारगेट और कंट्री ने भी सेट कर रखे हैं। चाइना ने कहा कि हम लोग 2060 तक नेट ज़ीरो अचीव करेंगे। यूनाइटेड स्टेट्स ने कहा कि हम लोग ट्वेंटी फिफ्टी, अ, 2050 तक करेंगे और 555 बिलियन डॉलर का हम लोग रिन्यूएबल पावर वगैरह में जो है इन्वेस्टमेंट करेंगे। वो सारी की सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पे बोली हैं। उसके अलावा और भी कई चीज़ें वहाँ पे हुई। एक नया चीज़ वहाँ पे लॉन्च हुआ जिसे कहा गया ई अमृत पोर्टल। पोर्टल मतलब एक वेबसाइट टाइप की है, ठीक है। इंडिया ने इसको लॉन्च किया। तो वैसे भी Prelims में आपको नाम से ही पता चल जाएगा कि ई अमृत मतलब वो इंडिया से रिलेटेड ही है। हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं इस पोर्टल के अलावा, देखिए कई लोगों को इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स वगैरह को लेके कई सारे डाउट होते हैं मन में, तो मिथ जो होते हैं बेसिकली उस इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स को लेके और क्लीन एनर्जी को लेके उस पोर्टल के ऊपर पूरी साइंटिफिक जानकारी दी जाएगी। जो भी आपको इंक्वायरी करनी है आप वहाँ पे जाके कर सकते हो, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम के साथ जो है मिलके हम लोगों ने इस प्रोजेक्ट को बेसिकली लॉन्च करने वाले हैं। और इसके बारे में और कुछ खास है नहीं, इतना ही था। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी क्या होता है ये आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी जो बेसिकली हमारा जो UNFCCC था, United Nation Framework Convention on the Climate Change, जो हम लोगों ने शुरू किया था, फिर बाद में हम लोगों ने क्योटो प्रोटोकॉल वहीं से आया था, जो थर्ड कोप था। तो पहला कोप था हम लोगों ने 1993-4 में शुरू किया था। थर्ड जो हमारा कोप था आ, वो क्योटो प्रोटोकॉल के बाद भी वो सारी चीज़ें हुई। तो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग होता है बेसिकली कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। बहुत सारी कंट्री यहाँ पे पार्टिसिपेट करती हैं, जो 198 कंट्री यहाँ पे पार्टिसिपेट करती हैं, वो मिलते हैं, बैठते हैं, बातचीत करते हैं, क्लाइमेट चेंज को लेकर क्या एक्शन लिया जाएगा, वो सारी की सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। और इसका जो सेक्रेटेरिएट है वो बोन में है। तो यूजली जो है मीटिंग वो बोन में होती है, लेकिन जब उनका एनुअल मीटिंग करनी होती है, जो मेजर मीटिंग होती है, वो हर बार जो है अलग अलग जगह पे की जाती है, ठीक है। जैसे इस बार ग्लासगो के अंदर हुई है ना, आ, जो है मैड्रिड के अंदर हुई थी, वो सारी की सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो highest decision making basically body है ये आपकी COP. Glasgow Financial Alliance for the net zero. अब नेट ज़ीरो अचीव कैसे करें, उसके लिए तो पैसा चाहिए। पैसे के लिए हम लोगों ने एक और नया, एक और अलायंस बना दिया है। हर बार कुछ ना कुछ वो नया बनाते हैं, पुराने वाले को भी चलता रहता है, नए वाला भी आ जाता है, वही ढाक के तीन पात। ग्राउंड लेवल पे कुछ होता नहीं। हम लोग उनसे पैसा टेक्नोलॉजी मांगते रहते हैं, वो कहते हैं कि हाँ देंगे देंगे देंगे, तो साल दर साल ऐसे ही निकल रहे हैं, पता नहीं आने वाली जनरेशन का क्या होगा। तो भैया नया प्रोजेक्ट इन्होंने चलाया है ताकि हम लोग 2050 तक नेट ज़ीरो अचीव कर सकें। और इसमें तो कुछ खास है नहीं, थोड़ा बहुत पढ़ना था पढ़ सकते हो, अदरवाइज Prelims के रिगार्डिंग यहाँ पे कोई फोल्डर होगा आपके लिए है नहीं, ठीक है। चलिए, कहता है infrastructure for the resilience island states. ये एक बड़ी काम की चीज़ है जहाँ से सवाल पूछा जा सकता है। काम की चीज़ इसलिए है क्योंकि बेसिकली इंडिया यहाँ पे ये इनिशिएटिव इंडिया का लिया हुआ है और इंडिया ने ही इसको लॉन्च किया है। नाम से ही आपको समझ में आ जाएगा, infrastructure for resilient island states. Island state की जैसे आप बात करो, जैसे मॉरिशस, मालदीव, ये आइलैंड स्टेट हैं, फिजी, ये इतने छोटे छोटे आइलैंड्स हैं, तो क्लाइमेट चेंज को लेके जब सबसे ज़्यादा डैमेज होगा वो भी तो इन्हीं को होगा। अब आप एक चीज़ सोचिए, जैसे मॉरिशस का अगर हम लोग एग्जांपल लें, छोटा सा स्टेट है, अगर वहाँ पे कोई साइक्लोन हिट कर गया तो क्या होगा, अगर वहाँ पे सुनामी आ गई तो क्या होगा। अब बस मॉरिशस के अंदर एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है और बाई चांस मान लो वो डूब गया, साइक्लोन आया है, सुनामी जो भी आया, तो क्या मॉरिशस के अंदर ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर है जो इस तरह की कैलेमिटी के दौरान वो लोगों को सर्विस प्रोवाइड करवा सके, वो सेफ्टी प्रोवाइड करवा सके? नहीं है। क्या सेशल्स के अंदर है? क्या मालदीव के अंदर है? क्या श्रीलंका के अंदर है? क्या फिजी के अंदर नहीं है? नहीं है। तो इस प्रोजेक्ट के तहत बेसिकली ऐसे जो छोटे-छोटे आइलैंड स्टेट हैं उनके अंदर ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करवाना है ताकि नेचुरल कैलेमिटी के दौरान भी वो अपने आप को हैंडल कर सकें और उन तक हेल्प पहुंचाई जा सके। अब मान लो यार मॉरिशस के अंदर फ्लड आ गया, वहां का एयरपोर्ट डूब गया, तो भैया इंडिया से वहां पे हेल्प कैसे जाएगा? समस्या हो जाएगी ना। तो ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है। और ये इंडिया और यूनाइटेड किंगडम, एक्चुअली इसके अंदर ऑस्ट्रेलिया भी है, वैसे तो तीनों कंट्री के कोलैबोरेशन से ये है, आ, India Australia United Kingdom basically, लेकिन ये इंडिया और यूके का, आ, जो है वो एक, आ, एक कोलैबोरेटिव एक बेसिकली इनिशिएटिव है। यहाँ पर इसरो भी हेल्प करेगा क्योंकि हमारे जो सैटेलाइट वगैरह हैं उनका सबका यूज़ करके हम लोग, आ, वहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवा सकते हैं, मैपिंग वगैरह कर सकते हैं, ऑब्जर्वेशन वगैरह कर सकते हैं ना, वो सारी की सारी चीज़ें बेसिकली ये है आपका infrastructure for the resilient island states. ठीक है, रेजिलिएंट आइलैंड स्टेट्स। यहाँ पे जो एक, अ, जो है वो चीज़ बोली जाती है वो है आपका यहाँ पे जो टर्म आपको सुनने को मिलेगी C D R I. C D R I ये क्या है? बेसिकली, अ, सी डी आर आई जो है ना वो इसी रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में वो बात करता है सी डी आर आई में। तो वही, अ, अ, मतलब, अ, जो, अ, एक कन्वेंशन है बेसिकली एक तरह की, जो कि रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में, अ, जो है हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। कोलिशन है, coalition for the disaster resilient, uh, infrastructure. तो ये इंडिया और यूके ने बेसिकली वो मिलके बनाया, तो उसी के बारे में बात कर रहा है। ठीक है, इंटरनेशनल कई सारी कंट्री हैं, यूनाइटेड नेशन इसके अंदर, अ, काम कर रहा है, यूएसए की कुछ एजेंसी यहाँ पे हैं, वो सारी की सारी चीज़ें। ठीक है, बेसिकली वही है कि 2019 में मोदी जी ने जो United Nation climate action summit हुआ था वहाँ पे इसको लॉन्च किया था। अभी तक यहाँ पे कितना एक्शन ग्राउंड पे हुआ है, कितना नहीं हुआ है, वो एक्चुअली हमें अभी पता नहीं है।
आगे बढ़ते हैं। The green grids initiative one sun one world and one grid project, ये बड़ा ही ज़बरदस्त प्रोजेक्ट है, ठीक है। इस प्रोजेक्ट को कहा जाता है one sun one world one grid. देखिए जो सन की हम बात करते हैं ना, तो दुनिया में एक जगह पे सनसेट हो जाता है, दूसरी जगह पे सनराइज हो सकता है। तो दुनिया में कोई भी ऐसी जगह नहीं जहाँ पे हमेशा जो है वो सन सेट रहता हो। तो और सन जब हमेशा सनलाइट देता है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं से हमेशा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जा सकती है। तो इनका कहना यही है कि हम लोग पूरी दुनिया का जो इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड है उसको आपस में कनेक्ट करेंगे और जो सोलर से एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे वो हम लोग उस ग्रिड से कनेक्ट करेंगे, जिससे पूरी दुनिया में बिजली पहुंचाई जा सकती है। आपको सुनने में ऐसा, देखने में ऐसा लग रहा होगा सुनने में कि भैया ये तो किसी हॉलीवुड की फिल्म के प्रोडक्ट जैसा लग रहा है। एक्चुअली में है भी ऐसा ही। इसका जो मेन मंत्रा है वो यही है, सन नेवर सेट्स। और सन नेवर सेट्स का मतलब हम लोग सन का यूज़ करके हमेशा बिजली पैदा कर सकते हैं। तो अफ्रीकन कंट्री में भी हम लोग ग्रिड के थ्रू बिजली भेज सकते हैं, एशियन कंट्री में भेज सकते हैं, साउथ अमेरिकन कंट्री में भी भेज सकते हैं। वही इसका मेन पर्पज़ भी है। और 140 से ज़्यादा कंट्री को बेसिकली हम लोग यहाँ पे कनेक्ट करने की बात कर रहे हैं। तो हमारा जो रूफटॉप, जो सोलर पैनल्स वगैरह हम लोग लगाते हैं, उसको हम लोग अपने ग्रिड से कनेक्ट कर सकते हैं। तो दुनिया भर में जब ये ग्रिड कनेक्ट हो जाएगा तो बिजली की समस्या हम यहाँ पे दूर कर सकते हैं, है ना, कर सकते हैं ना। तो अच्छा लग रहा है सुनने में तो बहुत। अब ये ग्राउंड पे कितना काम करेगा वो अलग बात है, वो देखने की बात रहेगी। तो यहाँ पे जो है दो तीन फेज़ हैं। पहले फेज़ में हम लोग क्या करेंगे, मिडल ईस्ट, साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया को कनेक्ट करेंगे। दूसरे फेज़ में हम यहाँ पे जो है सोलर और दूसरे रिन्यूएबल एनर्जी जैसे विंड वगैरह उनको भी हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। फेज़ थ्री में जो है हम लोग इंटरकनेक्टिविटी की बात करने वाले हैं दूसरे एरियाज़ के साथ, जो बच गए होंगे एरिया उसके साथ उसको किया जाएगा। मोदी जी ने क्या कहा था, I firmly believe that this project can bring transformational benefit for the entire humanity humanity. ठीक है, थोड़ी थोड़ी सी बातें उन्होंने इस तरह से बोली थी। थोड़ा बहुत आपको जानना है तो इसके बारे में आप इतना पढ़ सकते हो। उसके अलावा एक और ऑर्गेनाइजेशन है, मतलब इनिशिएटिव है, जिसे इंटरनेशनल सोलर अलायंस कहा जाता है। ठीक है, ये भी मोदी जी ने आ, फ्रांस के प्रेसिडेंट के साथ मिलके हम लोगों ने बनाया था। तो जो सूर्यपुत्रा बेसिकली कंट्री हैं जो ट्रॉपिकल कंट्रीज़ के बीच में आती हैं, पहले तो ये प्रोजेक्ट सिर्फ उनके लिए था, अभी इस प्रोजेक्ट को जो है सारी कंट्रीज़ के लिए ओपन कर दिया गया है। ठीक है, तो सारी दुनिया को आपस में बेसिकली जोड़ना है एक ग्रिड से, वो ये पूरा प्रोजेक्ट है। ठीक है दोस्तों, अगला जो टॉपिक हमारे सामने है वो है Kigali amendment to the Montreal protocol. देखिए, इसके बारे में हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं। हमने बात किया था कि वियना कन्वेंशन क्या होती है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या होता है और किस तरह से हम लोगों ने मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के अंदर चेंज किए थे। तो बेसिकली उसी के बारे में है। पहले हम लोगों ने वियना कन्वेंशन किया था 1985 में, जिसमें हम लोगों ने एक मीटिंग करके एक अग्रीमेंट किया था कि ओजोन को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ ना कुछ किया जाना चाहिए।
1985 के दो साल के बाद 1987 में हम लोगों ने क्या किया, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किया, जो कि एक लीगल और जो कि एक लीगली बाइंडिंग अग्रीमेंट है, राइट। फिर जो है उसमें हम लोगों ने क्या किया, पहले हम लोग क्या करते थे, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स और हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन्स को हम लोग ने बैन किया। उसको हम लोगों ने रिप्लेस किया किसके साथ, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन के साथ, क्योंकि हाइड्रोफ्लोरो जो कार्बन है वो ओ, ओ, वो ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस नहीं है। चलिए कोई बात नहीं, लेकिन ये बहुत ही खतरनाक ग्रीन हाउस गैस है। तो इसको अभी हम लोगों ने रिप्लेस किया कब, 2016 के अंदर किगाली अग्रीमेंट करके, जिसमें हम लोग हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को भी रिप्लेस करने वाले हैं। तो वही है इसके अंदर, और इसमें ज़्यादा कुछ करने का है नहीं। 2016 में हुआ था। किगाली कहाँ पे पड़ता है, रवांडा के अंदर पड़ता है, उसकी कैपिटल है, राइट। क्या करते हैं, 2019 में ये पूरी तरह से अमेंडमेंट जो है फोर्स में आया। देखिए कोई भी अमेंडमेंट या कोई भी प्रोटोकॉल तब फोर्स में आता है जब एक कुछ नंबर ऑफ कंट्रीज उसको क्या करती हैं, रेक्टिफाई कर देती हैं। रेक्टिफाई का मतलब क्या होता है कि अपनी संसद के अंदर वो कानून पास कर देती हैं कि भैया इसको हम लोग लोकली भी इंप्लीमेंट करेंगे। तो क्या गोल है इसका, देखिए आपको मैंने पहले ही बताया था कि डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज के लिए गोल अलग अलग है, राइट। देखिए क्या कहता है गोल में, before the middle of this century, मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी फिफ्टी से पहले जो hydrofluorocarbon has to be curtailed by at least 85%। जितना हाइड्रोफ्लोरोकार्बन आज हम लोग आज यूज करते हैं 2050 तक उसका 85% हम लोग कम करेंगे। दूसरी बात, इंडिया को यह टारगेट कब अचीव करना है, 2047। 2047 तक इंडिया का टारगेट है और 2036 डेवलप्ड कंट्री का टारगेट है, जैसे कनाडा, जापान, यूएसए, यूके, फ्रांस, इनको ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्सटी तक करना है। एक चीज़ आप और देखिए, चाइना को कब तक करना है, 2045 तक करना है। मतलब इंडिया को चाइना से दो साल एक्स्ट्रा दिए गए हैं। अभी आप समझोगे सर ऐसा क्यों किया जाता है। डेवलप्ड कंट्री के लिए टारगेट इतना छोटा रहता है, डेवलपिंग कंट्री के लिए ज़्यादा रहता है। इवन जो अंडर डेवलप्ड कंट्री हैं उनके लिए टारगेट तो और भी ज़्यादा रहता है। देखिए जब हम लोगों ने क्लोरोफ्लोरोकार्बन से हाइड्रोफ्लोरोकार्बन पे शिफ्ट किया और अभी हम लोग हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को भी रिमूव करने वाले हैं, तो इसको किसी और सब्सटेंस से रिप्लेस करेंगे। इसके लिए बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल की टेक्नोलॉजी चाहिए। तो पहली बात तो हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है। दूसरी बात, अगर वेस्टर्न कंट्री हमें टेक्नोलॉजी दे भी देती हैं तो उस टेक्नोलॉजी को इतना फास्ट अडेप्ट करना आसान नहीं। तीसरी बात, ये टेक्नोलॉजी एक्सपेंसिव होती है, ये कंपाउंड्स भी एक्सपेंसिव होते हैं। तो इसीलिए डेवलपिंग कंट्री को थोड़ा एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है कि भैया आपका यहाँ पे जो इकोनॉमिक लेवल है वो इतना अच्छा नहीं है, तो इसलिए आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा समय ले सकते हो। और वैसे भी चाहे ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस हो, चाहे ग्रीन हाउस गैसेज हों, इनकी प्रोडक्शन में सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल कौन होता है? डेवलप्ड कंट्री होता है। तो भैया जब रिस्पॉन्सिबल वो हैं तो उसको कम करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी वही ज़्यादा लेंगे, हम थोड़ी ना लेंगे। ये थोड़ा बस आपके यहाँ पे देखना है। यही था कि उनकी किगाली एग्रीमेंट के बारे में। हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स क्या होते हैं? हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जो है they are known to be worse than the carbon dioxide, ये मैंने आपको पहले बता दिया। देखिए कार्बन डाइऑक्साइड का हम लोग नाम क्यों लेते हैं? एक्चुअली दो रीजन की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड बदनाम है। पहला रीजन ये है कि कार्बन डाइऑक्साइड की जो क्वांटिटी है वो दूसरे कंपाउंड्स के कंपैरिजन में कम है, थोड़ी ज़्यादा है, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये, किसी भी दूसरे ग्रीन हाउस गैस का या कंपाउंड का को जब हम लोग मेजर करते हैं तो वो मेजर किया जाता है CO2 के बेसिस पे। तो CO2 को हम लोगों ने स्टैंडर्ड मान लिया है, तो सबका कंपैरिजन हम लोग CO2 से करते हैं, इसीलिए हम लोग बार बार CO2 का नाम लेते हैं। अदरवाइज जितनी भी दूसरी गैसेज हैं most of them are stronger than the CO2। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। और तो ये हम लोगों ने पहले कर ही लिया था, आ, ये सब हम लोग कर चुके हैं, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में कर चुके हैं, आ, ये सब हम लोग पहले कर चुके हैं, राइट। तो इसमें कुछ करने का नया है नहीं। ओजोन की लेयर की प्रोटेक्शन के बारे में Vienna convention 85, India Montro Montreal protocol के लिए इंडिया के लिए भी जो है अलग अलग टारगेट रखे गए थे। वैसे तो अगर मैं आपको बताऊं कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के अंदर हम लोगों ने क्लोरोफ्लोरोकार्बन को हाइड्रोफ्लोरोकार्बन से रिप्लेस किया था। इंडिया ने भी उसमें काफ़ी हद तक काम किया है। कुछ प्रोडक्ट ऐसे हैं इंडिया में जहां आज भी हम लोग हाइड्रोफ्लोरोकार्बन का यूज़ करते हैं। जैसे किसी को अस्थमा हो जाता है तो उसमें हम जो पंप यूज़ करते हैं ना अस्थमा में, उसमें हाइड्रोफ्लोरोकार्बन यूज़ होता है, वो हम लोग करते हैं। उसके अलावा कुछ रेस्पिरेटरी डिसीज़ होते हैं, हॉस्पिटल वगैरह में यूज़ की जाती हैं वो मशीनें वगैरह, उसमें भी यूज़ की जाती है। तो कुछ ही गिने चुने आइटम हैं इंडिया में अभी जहाँ पे हम लोग हाइड्रोफ्लोरोकार्बन का यूज़ करते हैं, लेकिन मोस्टली हम लोगों ने उसको रिप्लेस कर दिया है बेसिकली। ठीक है, तो उसी के बारे में ये बात कर रहा है और इसमें कुछ खास है नहीं, लीगली बाइंडिंग है भैया और वो सारी की सारी चीज़ें हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फॉरेस्ट कार्बन क्रेडिट स्टाम्प्स, ये क्या है? पहले बस आपको ये पता होना चाहिए कि है क्या, दूसरा आपको पता होना चाहिए कि कौन सी कंट्री ने इसको लॉन्च किया है। तो भैया इसको किया है चाइना ने। चाइना दुनिया की पहली ऐसी कंट्री बन गई है जिसने फॉरेस्ट कार्बन क्रेडिट स्टाम्प दिया है। ये क्या करते हैं, इसकी वजह से चाइना के अंदर एक लोकल कार्बन मार्केट बन सकती है। होगा क्या कि जो वहां पे कंपनी, बहुत सारी कंपनी होती हैं, तो अगर किसी कंपनी के पास ये कार्बन क्रेडिट स्टाम्प होगा तो उसका यूज करके वो उनको परमिशन मिल जाती है CO2 को रिलीज करने की।
अब आप बोलोगे सर ऐसे तो किसी किसी को भी परमिशन मिल सकती है, नहीं मिल सकती। जो कंपनी ग्रीन एनर्जी के अंदर इन्वेस्ट करती हैं या फिर कुछ ऐसे स्टेप लेती हैं जैसे एफोरेस्टेशन उन्होंने किया वहाँ पे बहुत सारा, तो उनको जो है ये क्रेडिट दिया जाता है कि भैया क्योंकि आपने क्लाइमेट चेंज के लिए अच्छा काम किया है तो हम आपको ये क्रेडिट दे देते हैं, इसमें से आप इतना CO2 को प्रोड्यूस कर सकते हो। तो इस क्रेडिट स्टाम्प को लेने के लिए वहाँ की कंट्री कंपनीज क्या करेंगी, आपस में कंपीट करेंगी और इसके बेसिस पे आप बैंकों से लोन भी ले सकते हो। तो ये एक करेंसी के जैसे काम करता है। जैसे कई बार कूपन मिलते हैं ना आपको, तो ये एक तरह का कूपन है, डायरेक्ट मनी नहीं है लेकिन कूपन है। तो वो कूपन भी गारंटी हो सकती है बैंकों के अंदर जाने के बाद, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको देखना है बस, चाइना ने इसको रिलीज किया है, इसका पर्पस क्या है। Orca plant world's largest direct air capture plant, ठीक है। क्या कहता है देखिए, नाम से ही आपको समझ में आ गया होगा। एक तो आपको इसको कंट्री का पता होना चाहिए, ठीक है। आइसलैंड एक ऐसा कंट्री बन गया है जिसने इस टेक्नोलॉजी को अडेप्ट किया है। ये मशीन को आप ध्यान से देखिए, इस मशीन को आप जब लगाओगे तो ये मशीन जो है इतनी ज़बरदस्त मशीन है, एयर से डायरेक्टली CO2 को एब्जॉर्ब कर सकती है, जैसे हमारे प्लांट करते हैं। तो CO2 को जब ये एब्जॉर्ब करेगी तो उस CO2 को जो है ये कन्वर्ट कर सकती है, किसी सॉलिड में कन्वर्ट कर सकती है, और वहीं से सीधा हम इसको अंडरग्राउंड स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। तो वाटर के साथ मिक्स करके, वाटर के साथ भी मिक्स कर सकते हैं, उसको अंडरग्राउंड भेज सकते हैं और वहां पे वो उसको हजारों सालों के लिए स्टोर कर सकते हैं। बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है। अब आप सोच रहे होगे सर इसको चलाने के लिए तो बिजली भी चाहिए, तो क्या वो बिजली कोल से आ रही है? नहीं, इस मशीन को चलाने के लिए जो बिजली आ रही है वो भी जियोथर्मल सोर्स से आ रही है, और जियोथर्मल जो है एक क्लीन सोर्स होता है। अब इंडिया के जैसा तो नहीं होगा ना कि इंडिया में पहले तो हम लोग कोल से बिजली बनाएंगे, उस कोल से उस बिजली से फिर मशीन चलाएंगे और एयर से CO2 को एब्जॉर्ब करेंगे, तो इंडिया के केस में तो काम नहीं करेगा। हाँ, ये तब काम कर सकता है जब इसको चलाने के लिए बिजली भी क्लीन सोर्स से आ रही होगी, ठीक है। ये आपको थोड़ा पता होना चाहिए, इसका मैकेनिज्म आपने देखना है तो थोड़ा देख सकते हो। पहले तो ये मशीन होती है CO2 को एब्जॉर्ब करती है, फिर उसके अंदर फिल्टर्स लगे होते हैं, वो फिल्टर जो है CO2 को अलग कर देते हैं, फिर उसको जो है मॉइस्चर दिया जाता है, उसको हीट दिया जाता है, जिससे हमारा CO2 separate हो जाता है और जो बाकी रिमेनिंग एयर है वो हम उसको बाद में रिलीज कर देते हैं। बड़ा सिंपल है। देखिए ये क्या करेगी, हर साल 4000 टन ऑफ CO2 को ये हमारे एटमॉस्फेयर से रिमूव कर सकती है, जो कि एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। अगला जो टॉपिक हमारे सामने है वो है new fly ash utilisation rules for coal and lignite based thermal power plant. देखिए वैसे इसने यहाँ पे कोल और लिग्नाइट दोनों अलग से मेंशन किया हुआ है, लेकिन लिग्नाइट भी कोल की एक वैरायटी होती है। कोल की हमारे पास चार वैरायटी होती हैं।
Anthracite, bituminous, lignite and peat. तो पीट सबसे खराब क्वालिटी होती है, जहां पे हम लोगों को पीट मिलता है। एक्चुअली पीट को हम लोग एक्सट्रैक्ट ही नहीं करते, इसको हम लोग माइन नहीं करते, क्योंकि पीट के अंदर एनर्जी कम होती है और खाम खा की ऐश ज़्यादा होती है और सल्फर डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा सल्फर कंटेंट होता है, तो इसलिए तो हम इसको तो हम निकालते ही नहीं, वहीं पे छोड़ देते हैं। लिग्नाइट को हम लोग निकालते ज़रूर हैं, लेकिन लिग्नाइट से पोल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि लिग्नाइट के अंदर भी सल्फर कंटेंट और ऐश कंटेंट काफ़ी ज़्यादा होता है। एंथ्रेसाइट जो है बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी होती है, जो कि इंडिया में इतनी ज़्यादा पाई नहीं जाती, इंडिया में ज़्यादातर ब्यूटुमिनस पाई जाती है। तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए जब हम लोग चिमनी के अंदर जब हम लोग कोल को बर्न करते हैं तो यहाँ से बहुत सारा फ्लाई ऐश निकलता है। अब इसके इसको क्या करते हैं, पहले तो हम लोग क्या करते थे, इसको सीधा ही रिमूव कर देते थे, चलो भैया यहाँ से निकल रहा है फालतू में, उसको कहीं पे भी फेंक दिया, डाल दिया। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। ये जो फ्लाई ऐश होती है इसके भी कई सारे यूज़ होते हैं। इसे आप सीमेंट इंडस्ट्री के अंदर यूज़ कर सकते हो, इसे आप एग्रीकल्चर में यूज़ कर सकते हो एज अ फर्टिलाइज़र, इसे आप रोड कंस्ट्रक्शन वगैरह में यूज़ कर सकते हो, इसको इससे आप ब्रिक्स बना सकते हो। बहुत सारे यूज़ होते हैं। अब एक तो इसका यूज़ हो जाएगा, दूसरा ये जो फ्लाई ऐश है काफ़ी ज़्यादा पोल्यूटिंग भी होती है, राइट, तो आपका पोल्यूशन भी कम हो जाएगा। देखिए फ्लाई ऐश के बारे में ऑलरेडी UPSC में सवाल पूछा जा चुका है। सवाल ये आया था कि in which of the following compounds are found in the fly ash, उसमें कई सारे ऑप्शन थे। वो इस तरह के सवाल आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। जैसे इसके अंदर दोस्तों आर्सेनिक भी होता है, आर्सेनिक भी होता है, इसके अंदर बोरोन भी होता है, इसके अंदर क्रोमियम भी होता है, ठीक है, इसके अंदर लेड भी होता है, इसके अंदर सल्फर भी होता है, कुछ रेडियो एक्टिव एलिमेंट भी हो सकते हैं। ये जो है सवाल आपसे एग्जाम में ऑलरेडी पूछा जा चुका है, दोबारा फिर से पूछ सकता है। तो इतनी चीज़ें हो गई। अब सरकार चाहती है कि ये जो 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 ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूसिंग कंपनीज होती हैं जिनके थर्मल पावर प्लांट होते हैं, वो इस फ्लाई ऐश का यूज़ करें। उसके लिए बेसिकली सरकार जो है रेगुलेशन लेके आई है, रूल्स बनाए हैं सरकार ने। देखिए क्या कहता है ये रूल्स, क्या कहते हैं ये रूल्स? कहते हैं कि भैया थर्मल पावर प्लांट को फ्लाई ऐश का हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज करना पड़ेगा, अगर आप उसको यूटिलाइज नहीं करोगे तो आपको पनिशमेंट मिलेगा।
फ्लाई ऐश जो है बाई प्रोडक्ट होता है कोल थर्मल पावर प्लांट का, ये आपको बताने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी बता चुका है। ठीक है, देखिए क्या कहता है, इंडिया के अंदर जो जिस ग्रेड का कोल मिलता है उसमें 30 से लेके 45% तक का ये जो है फ्लाई ऐश, ऐश निकलता है, जबकि जो इंपोर्टेड कोल होता है जो हम लोग ऑस्ट्रेलिया वगैरह से इंपोर्ट करते हैं उसमें सिर्फ 10 से 15% का ही जो है ऐश कंटेंट होता है। तो इंडिया का कोल जो है ना वो इतना हाई क्वालिटी कोल एक्चुअली है नहीं, ठीक है, हाई क्वालिटी कोल नहीं है। अब देखिए क्या कहता है, कहता है with nearly 55% of our total power production through the coal and lignite based thermal power plant, the fly ash generation India is very very high. क्योंकि हम लोग बिजली पैदा करने के लिए कोल का ज़्यादा यूज़ करते हैं तो इंडिया में फ्लाई ऐश कंटेंट भी बहुत ज़्यादा है। सबसे पहली बार जो फ्लाई ऐश वाला नोटिफिकेशन दिया गया था वो 1999 में दिया गया था, जिसमें कहा गया था कि हम लोग 2009 तक, मतलब आने वाले 10 सालों में इस फ्लाई ऐश का 100% यूटिलाइज करेंगे। पहला नोटिफिकेशन वो था, टारगेट अचीव नहीं हो पाया। फिर हम लोगों ने दूसरा नोटिफिकेशन दिया 2016 के अंदर, जिसमें हम लोगों ने ये कहा कि 3 से 5 साल में हम लोग 100% फ्लाई ऐश का यूटिलाइजेशन करेंगे। किसी भी जगह से यूज़ कर सकते हैं, cement, fertiliser and all that, कई सारी चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं। अब ये वाला टारगेट हम लोगों को बेसिकली अचीव करना है। इसकी भी वैसे तो जो इसकी भी टाइम लिमिट तो पूरा हो चुका है, इसीलिए अभी सरकार ने एक और नया नोटिफिकेशन भेज दिया है और उनका कहना है कि आने वाले 3 सालों में 100% यूटिलाइजेशन होना चाहिए। और इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसको दे दी? पोल्यूटर्स को दे दिया, और इसको कहा जाता है पोल्यूटर पेज प्रिंसिपल। देखिए, मान लो किसी थर्मल पावर प्लांट ने 100 टन फ्लाई ऐश को प्रोड्यूस किया, जिसमें से उसने 60 टन का तो यूज़ कर लिया, बेच दिया, समझ लो किसी को भी बेच सकते हैं, 40 टन अभी भी बचा हुआ है, ऐसा भी हो सकता है ना। इस बचे हुए को कहते हैं लेगेसी ऐश। लेगेसी, इस लेगेसी ऐश को भी यूज करना पड़ेगा। अगर नहीं करोगे तो आपके ऊपर फाइन लगेगा। कितना फाइन लगेगा? 1000 रुपए पर टन, अगर आप इसको यूटिलाइज नहीं करोगे तो। और सुनिए, ये जो पावर वाली कंपनी होंगी इनकी ही जिम्मेदारी होगी कि ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट भी पूरा यही पे करेंगी अपने 300 किलोमीटर के एरिया में। मतलब अगर कोई एजेंसी इनसे ऐश को खरीदना चाहती है तो यही उसको भेजेंगे वहां पे, ट्रक से भेजेंगे, टेम्पो जैसे भी उनको भेजना है तो वो भेजेंगे 300 किलोमीटर तक। और सेंट्रल पोल्यूशन जो कंट्रोल बोर्ड है वो इसके ऊपर पूरी नज़र रखेगा और इनके ऊपर फाइन लगाएगा अगर उसका यूटिलाइजेशन नहीं होगा तो। तो इससे सरकार चाहती है कि जल्दी से जल्दी हम इस प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन यहाँ पे निकाल लें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला जो टॉपिक वो कहता है World Health Organization WHO air pollution standards. दुनिया भर में देखिए बहुत डिफरेंट तरह के पोल्यूटेंट्स हमारे सामने होते हैं। छह क्लासिकल पोल्यूटेंट जिसकी हम लोग बात करते हैं वो होता है आपका पी एम टू पॉइंट फाइव, ठीक है, पी एम टेन, हमारा ozone, nitrogen dioxide, sulphur dioxide और कार्बन मोनोऑक्साइड। ये छह तरह के हमारे प्राइमरी पोल्यूटेंट्स होते हैं। डब्ल्यू एच ओ ने इनकी लिमिट फिक्स कर रखी है। अगर उस लिमिट में अगर आप इन पोल्यूशन को रिलीज, पोल्यूटेंट्स को रिलीज करते हो तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब उस लिमिट से ज़्यादा आप क्रॉस करोगे तो भैया दिक्कत है। तो डब्ल्यू एच ओ ने स्टैंडर्ड फिक्स कर रखे हैं। आपको हंसी आएगी सुन के कि डब्ल्यू एच ओ का लेवल कितना है और इंडिया का लेवल कितना है। अगली स्लाइड में आपको दिखाता हूं। देखिए डब्ल्यू एच ओ कहता है कि जो पी एम टू पॉइंट फाइव का लेवल है वो कितना होना चाहिए, वो होना चाहिए टेन। इंडिया कहता है कि नहीं, वो होना चाहिए कम से कम फोर्टी। फोर्टी तो हम लोग दो हज़ार पाँच में कहते थे, अभी तो हम लोग कहते हैं सिक्सटी। और दो हज़ार पाँच में डब्ल्यू एच ओ कहता था कि टेन होना चाहिए उस, और ट्वेंटी ट्वेंटी वन में कहते हैं कि फाइव। वो अपने स्टैंडर्ड को कम कर रहे हैं, लिमिट को, और हम अपनी लिमिट को बढ़ा रहे हैं। सोच के देखो, पी एम टू पॉइंट फाइव की जो डब्ल्यू एच ओ की हेल्दी रेंज है वो है फाइव, इंडिया की हेल्दी रेंज है सिक्सटी, और इस सिक्सटी को भी हम लोग अचीव नहीं कर पाते हैं। मजे की बात तो ये है, सिक्सटी को भी अचीव नहीं कर पाते हैं। चलो कोई बात नहीं, पी एम टू पॉइंट फाइव तो अलग चीज़ होगी। ओजोन को देख लीजिए और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को देख लीजिए। डब्ल्यू एच ओ का नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का जो लेवल है दो हज़ार इक्कीस के अंदर वो कितना है? ओनली टेन, ओनली टेन। इंडिया का कितना है? एटी। भैया आठ गुना ज़्यादा है, और हम लोग एटी को भी अचीव नहीं कर पाते हैं। तो हमारी कंट्री में, इंडिया में इस पोल्यूटेंट को जो मेज़र करने का जो जिम्मेदारी है वो किसकी होती है? N A A Q S, National Air Quality Index. ठीक है, तो जो कि रियल टर्म में अगर आपके मोबाइल फोन में, फ़ोन में जो फ़ोन में जो वेदर ऐप होती है उसके अंदर भी तो दिखाते हैं ना कि गुड, सीवियर, सेटिस्फैक्ट्री, वो सब एक्चुअली इसी के द्वारा किया जाता है। तो नेशनल एयर क्वालिटी जो हमारा इंडेक्स है वो उसको करता है, national ambient air quality standard, जिसको वैसे तो पूरा जो इसकी फॉर्म होती है वो होती है national air, national ambient, ambient air quality standard.
ये मेजर करता है, ठीक है। तो वो थोड़ा सा यहाँ पे आप उसको देख सकते हो। उसके अलावा जो इंडिया में पोल्यूशन का क्या स्टेटस है भैया, वो भी आप देख लीजिए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हालत बहुत ख़राब है, डब्ल्यू एच ओ के लेवल से बहुत ऊपर हमारा लेवल है, है ना। लेकिन ऐसा नहीं है कि इंडिया की हालत इतनी ख़राब है। डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि दुनिया की 90% से ज़्यादा पॉपुलेशन वो पोल्यूशन से जो है वो परेशान है। तो इंडिया भी उससे अछूता नहीं है, कुछ खास कंट्रीज़ को छोड़ के वर्ल्ड की मोस्टली पॉपुलेशन जो है इससे परेशान है, ठीक है। तो इंडिया उससे अलग नहीं, हालांकि दुनिया की जो मोस्ट पोल्यूटेड कंट्रीज़ हैं, सिटीज़ हैं, उसमें से इंडिया की जो है बहुत सारी सिटीज़ होती हैं, है ना। तो दुनिया की आप ये देख ही सकते हो कि टॉप टेन जो पोल्यूटेड कंट्रीज़ सिटीज़ हैं उसमें से मेरे ख्याल से सात आठ तो इंडिया की ही होंगी, है ना। तो हालत तो खैर ख़राब है। अब नई गाइडेंस जो आई है उसका क्या बेनिफिट होगा क्या नहीं होगा। जैसे ही डब्ल्यू एच ओ ने अपना स्टैंडर्ड का वो किया, मॉडिफाई किया, इंडिया ने भी कर दिया। ग्राउंड रियलिटी पे कोई ज़्यादा फ़र्क इससे पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ पे पोल्यूशन इस समय काफ़ी ज़्यादा है, उसको कंट्रोल करने की यहाँ पे डेफिनेटली ज़रूरत है। तो ये वाला जो पार्ट है वो बेसिकली होता है मेंस के पर्सपेक्टिव से है। मेन Prelims में यहाँ से कोई ज़्यादा क्वेश्चन वगैरह पूछेगा नहीं इंपैक्ट वाली साइड से। दोस्तों अगला जो हमारा टॉपिक होता है वो होता है नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम। तो ये भी पोल्यूशन से ही रिलेटेड है। नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम के बारे में थोड़ा सा आपको मैं बताता चलूँ कि ये जो प्रोग्राम है वो लॉन्च किया गया by ministry of environment forest and climate change के द्वारा। कब किया गया था? 2019 के अंदर किया गया था। ये क्या कहता है? ये प्रोग्राम कहता है, मतलब ये जो नेशनल एनसीएपी जो है हमारा, ये प्रोग्राम कहता है कि 2024 तक हम लोगों को अपना जो पार्टिकुलेट मैटर 2.5 है उसको 20% कम करना है। किसका 20% कम करना है? 2017 का बेस ईयर से। मतलब ट्वेंटी, ट्वेंटी सेवनटीन में हम लोग जितना पार्टिकुलेट मैटर प्रोड्यूस कर रहे थे, 2024 में हम उसका सिर्फ 20% ही कम करेंगे, ठीक है। ये जो है हमारा प्रोग्राम था। उसके अलावा अभी ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि first meeting of national apex committee under national clean air programme उसकी मीटिंग हुई थी और उसने जो है रिपोर्ट मांगी है कि भैया बताइए जो हमने टारगेट रखा था आपने उस कितना अचीव किया है।
कितना अचीव किया है। और जो ये आपका जो ये आपका हमारा जो नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम है वो एक्चुअली इंडिया में जब इसको स्टार्ट किया गया था तो 132 सिटीज़ में किया गया था, लेकिन अभी तक जो है किसी भी सिटी ने उस स्टैंडर्ड को अचीव अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे नहीं किया है। ठीक है, तो गोल हमारा था, गोल अचीव हमारा हो नहीं पाया। वर्ल्ड की कई सारी एजेंसीज हैं जो यहाँ पे काम कर रही हैं, जैसे वर्ल्ड बैंक तो मोस्टली यहाँ पे रहता ही है, उसके अलावा फ्रेंच फंडिंग एजेंसी है, स्विस डेवलपमेंट कॉरपोरेशन है, ये लोग भी यहाँ पे काम कर रहे हैं, ब्लूमबर्ग है, वो भी यहाँ पे काम कर रहे हैं। तो कई सारी एजेंसी बेसिकली यहाँ पे काम कर रही हैं इस टारगेट को अचीव करने के लिए। तो पार्टिकुलेट मैटर जिनका साइज 2.5 होता है, बहुत ही छोटे पार्टिकल्स होते हैं जिसको हम लोग नेकेड आई से देख भी नहीं सकते। इवन ये इतने छोटे होते हैं कि ये मास्क के थ्रू भी हमारी बॉडी में चले जाते हैं, तो डबल मास्क लगाना पड़ता है इनको रोकने के लिए। खैर आगे बढ़ते हैं, आ, आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला जो टॉपिक हो जाता है हमारा वो हो जाता है इंडिया प्लास्टिक पैक्ट। तो इंडिया एशिया की पहली ऐसी कंट्री बन गई है जिसने प्लास्टिक पैक्ट को लॉन्च किया है। मैं एशिया की कह रहा हूँ, वर्ल्ड की नहीं कह रहा हूँ। वर्ल्ड में already UK, United Kingdom, South Africa और ऑस्ट्रेलिया इसको कर चुके हैं, वो इसको कर चुके हैं। लेकिन ये प्लास्टिक पैक्ट इंडिया के केस में है क्या? पहली बात तो ये किसने लॉन्च किया? ये लॉन्च किया दोस्तों कोलैबोरेशन ने। किसकी कोलैबोरेशन? WWF India और कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, जिसे CII कहा जाता है, दोनों के कोलैबोरेशन से हुआ। इनका क्या काम है? इनका काम है कि विद इन गिवन टाइम हम लोग सिंगल प्लास्टिक यूज को बैन करेंगे। जितने भी स्टेक होल्डर होते हैं जो प्लास्टिक प्रोड्यूस करते हैं या प्लास्टिक कंज्यूम करते हैं या प्लास्टिक डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, हर स्टेज के पर इसको हम लोग लागू करेंगे और जो सिंगल यूज प्लास्टिक है उसको हमारे यहाँ से बिल्कुल ख़त्म करेंगे और सर्कुलर इकोनॉमी को जो है यहाँ पे हम लोग उसको बढ़ावा देंगे। अब आप सोच रहे हो कि सर सर्कुलर इकोनॉमी क्या है? देखिए सर्कुलर इकोनॉमी एक वो इकोनॉमी होती है जहाँ पे चीज़ घूम के वहीं वापिस आ जाती है। मान लो यहाँ से प्रोडक्शन हुआ, प्रोडक्शन के बाद भैया उसका यूज़ होगा, यूज़ के बाद उसको आप थ्रो करोगे, थ्रो करने के बाद उसको रीयूज़ करोगे, रीयूज़ करने के बाद फिर से आप उसको रिसाइकिल करोगे, रिसाइकिल करने के बाद फिर से जो है वो हमारे इकोसिस्टम का पार्ट बन सकता है। ये एक सर्कुलर इकोनॉमी होती है।
और प्लास्टिक के केस में भी हम लोग सर्कुलर इकोनॉमी का यूज़ कर सकते हैं, यानी कि जो प्लास्टिक प्रोडक्ट होंगे उसको बार बार रिसाइकिल करेंगे, यूज़ करेंगे, उसको कलेक्ट करेंगे, उसको प्रोसेस करेंगे, प्रॉपर तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। ये जो है सर्कुलर इकोनॉमी का पार्ट हम लोगों को ये बनाना है। तो सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बेसिकली यहाँ पे जो है उसको हटाना है। अब उसके लिए क्या कर सकते हैं, कई चीज़ें कर सकते हैं। पहली बात तो उसके डिज़ाइन पे काम कीजिए, ठीक है। तो जो हमारे वेस्ट प्रोडक्ट हैं, जो पोल्यूशन जो करते हैं, उनके डिज़ाइन पे काम कीजिए। ऐसे प्रोडक्ट बनाइए जिसका हम लोग बार बार यूज़ कर सकें, रादर देन एक बार यूज़ कर सकें। ऐसी प्लास्टिक का यूज़ कीजिए जिसको हम लोग रीजनरेट कर सकते हैं। ऐसी प्लास्टिक बनाने की प्रोसेस का यूज़ करिए जिसमें जो है कम से कम पोल्यूशन का पोल्यूशन हो, कम से कम हार्मफुल जो है केमिकल्स हों, ठीक है। तो ये है हो जाता है हमारा इंडिया प्लास्टिक पैक्ट, ठीक है। अगला जो टॉपिक है हमारा वो भी प्लास्टिक से ही रिलेटेड है एक्चुअली, तो और चीज, थोड़ी चीज़ हमें समझ में आ जाएंगी। Plastic waste management amendment rule 2021, ये क्या कहता है? ये भी लगभग लगभग वही बात बोलता है लेकिन अलग तरीके से। ये भी सिंगल यूज प्लास्टिक की बात करता है, सिंगल यूज प्लास्टिक की बात करता है। ये प्रोविज़न कहाँ है हमारा? ये हाँ जी, ये हमारा देखिए प्रोविज़न है यहाँ पे। ये भी सिंगल यूज़ प्लास्टिक की बात करता है, ठीक है। देखिए क्या कहता है, पढ़िए क्या अभी ये न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसीलिए है क्योंकि plastic waste management amendment rule 2021 जो है वो ministry of environment forest and climate के द्वारा नोटिफाई किए गए हैं, जिसमें सिंगल यूज़ प्लास्टिक को आइडेंटिफाई करना है, उसके कचरे को रोकना है, कब तक? बाय 2022, बाय 2022। तो ये सिंगल यूज़ प्लास्टिक एक्चुअली होता क्या है? जैसे हम लोग पानी की बोतल पीते हैं तो वो एक सिंगल यूज़ प्लास्टिक है एक्चुअली, उसको हम लोग बार बार यूज़ कर लेते हैं लेकिन करना नहीं चाहिए। जैसे रैपर्स होते हैं, लेज का जो पैकेट होता है वो आपने खाया, जो प्लास्टिक के बैग्स होते हैं, जो स्ट्रो होती है जिसमें हम कोल्ड ड्रिंक वगैरह पी लेते हैं, कॉफ़ी के जो स्टीरर्स होते हैं जिसमें कॉफ़ी हम लोग ऐसे घुमाते हैं, है ना, सोडा कैन वगैरह होती हैं, ये सब सिंगल यूज़ प्लास्टिक होती हैं और ये सबसे ज़्यादा खतरनाक होती हैं क्योंकि एक तो हम इसको सिंगल एक ही बार यूज़ करते हैं, दूसरा इनके इनके अंदर जो है हार्मफुल केमिकल्स भी होते हैं, तो इनको बेसिकली दूर करना है। तो ये जो हम लोगों ने नया अमेंडमेंट किया है इसके अंदर कुछ ज़बरदस्त प्रोविजंस हैं। क्या प्रोविज़न है वो आपके सामने है, ठीक है। इस प्रोविज़न में एक चीज़ जो है वो सबसे ज़बरदस्त है, वो है producer responsibility, extended producer responsibility. अगर कहीं दिया होगा यहाँ पे, हाँ जी ये दिया हुआ देखिए, एक्सटेंडेड यूजर प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी। इसका मतलब ये है कि जो आदमी प्लास्टिक को प्रोड्यूस करेगा वही आदमी प्लास्टिक को कलेक्ट भी करेगा, वही उसको प्रोसेस करेगा, जैसे Coca Coca Cola company, Pepsi company या और भी कोई करती हैं, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी प्लास्टिक को कलेक्ट करने की, यही उसको प्रोसेस भी करेंगे। अब होता क्या है, क्योंकि प्लास्टिक सस्ती होती है, सस्ती वो इसीलिए होती है क्योंकि वहाँ हमारा जो एनवेलप होता है, जो प्लास्टिक होती, जो पॉलीथीन होता है बेसिकली जिसको पॉलीथीन बोलते हैं, वो काफ़ी थिन होता है। तो सरकार ने क्या किया, उसकी थिकनेस को बढ़ा दिया। अब थिकनेस बढ़ाने से क्या होगा, वो महंगा हो जाएगा और दुकान वाले उसको कम यूज़ करेंगे, तो उसकी थिकनेस बढ़ा दी गई है 50 माइक्रोन से लेकर 75 माइक्रोन, और बाद में इसकी थिकनेस को हम लोग और भी ज़्यादा बढ़ाएंगे 120 माइक्रोन। दूसरी बात, पहले इसमें सिर्फ अर्बन एरियाज को ही कवर किया जाता था, अभी इसमें रूरल एरियाज को भी कवर किया जाएगा। ठीक है, और कौन सी, जैसे हमारा जो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है वो इसकी नोडल एजेंसी होगी जो इस सारे काम को देखेगी। ठीक है, ये जो है कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अब देखिए सेकंड पॉइंट यहाँ पे पढ़िए क्या कहता है, कहता है prohibition of manufacture, import, stocking, distribution, sale and use of the single use plastic including the polystyrene and extended beyond committed effective from the first July 2022। यानी कि दो तीन महीने के बाद ये रूल पूरी तरह से लागू हो जाएगा। तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, प्रोहिबिट कर देंगे सिंगल यूज प्लास्टिक को मैन्युफैक्चर करना, इंपोर्ट करना, स्टॉकिंग करना, डिस्ट्रीब्यूशन करना, सेल परचेज करना। अगर कोई दुकानदार वो ऐसा करता हुआ पाया गया तो उसको पनिशमेंट भी मिल सकती है। ठीक है जी, तो ये जो है आपको प्रोविज़न यहाँ पे बताए गए हैं। उसके अलावा क्या कुछ और इनिशिएटिव भी हैं जो हम लोगों ने लिए हुए हैं? बिल्कुल लिए हुए हैं। जैसे हमारे पास स्वच्छ भारत मिशन है, उसमें भी हम लोग इस कंपोनेंट को यूज़ करते हैं प्लास्टिक वाले का। जो इंडिया प्लास्टिक पैक्ट है वो भी हम लोगों ने देखा था। एक हमारे पास प्रोजेक्ट रीप्लान भी है, project replan, unplastic collective, go litter partnership, अरे कई सारी चीज़ें हैं जो हम इंडिया यूज़ कर रहा है, लेकिन ग्राउंड पे कितना रियलिटी है वो तो खैर हम अभी नहीं कह सकते, लेकिन हाँ स्टेप हम लोग ज़रूर ले रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक हमारे सामने है वो है नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर। आसान सा टॉपिक, आपको बस ये पता होना चाहिए कौन से स्टेट के अंदर लिया गया है। भैया ये लिया गया है बिहार के अंदर। क्यों? क्योंकि दुनिया की जो 50% रिवर डॉल्फिन है वो सिर्फ बिहार में ही पाई जाती हैं, तो बिहार से ज़्यादा सूटेबल यहाँ पे कुछ हो ही नहीं सकता। पहले तो लोगों को पता ही नहीं था कि भैया रिवर डॉल्फिन नाम की भी कोई चीज़ होती है, बाद में पता चला कि अच्छा रिवर के अंदर भी डॉल्फिन होती है। पहले तो लोगों को लगता था सिर्फ ओशन के अंदर ही डॉल्फिन होती है, और जब रिवर के अंदर पता चला तो जो गंगा जो रिवर है, इसकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं गंगा बेसिन में एक्चुअली काफ़ी डॉल्फिन्स पाई जाती हैं, और डॉल्फिन फ्रेश वाटर में होती हैं। इसका मतलब अगर किसी रिवर के अंदर डॉल्फिन पाई जाती है तो ये, ये माना जाता है कि उसका पानी जो है वो साफ़ है।
क्योंकि जैसे ही पोल्यूशन होगा तो वो मर जाती हैं, बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं। और 2009 में हम लोगों ने डॉल्फिन को नेशनल एक्वेटिक एनिमल भी डिक्लेयर कर दिया था। और जो गंगा रिवर डॉल्फिन होती हैं बेसिकली वो ब्लाइंड होती हैं, तो ये देखती तो नहीं, लेकिन फिर ये ट्रैवल कैसे करती हैं, ये एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट कैसे करती हैं, उसके लिए ये जो है इनकी जो बॉडी में कुछ स्पेशल ऐसी चीज़ होती है जिसको ये प्रोड्यूस करती हैं। जैसे कुछ सोनिक टाइप ऑफ अल्ट्रासाउंड जो है अल्ट्रासोनिक साउंड होते हैं जिसको हम लोग नहीं सुन सकते ये, लेकिन ये लोग उसको प्रोड्यूस करते हैं और आपस में कम्युनिकेट करते हैं हंट करने के लिए, दूसरी फिश वगैरह को कंज्यूम करने के लिए। ठीक है, तो ये कहाँ खोला गया है? बिहार के अंदर। ठीक है, सबसे पहली बार जो डिस्कवरी हुई थी रिवर डॉल्फिन की वो हुई थी 1801 के अंदर। ठीक है, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, मेघना यहाँ पे थोड़ी बहुत नेपाल में और बांग्लादेश में भी पाई जाती हैं। ठीक है, फ्रेश वाटर में रहती हैं, तो कुछ इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए। लोकल भाषा में इसको सुसु भी कहते हैं। ठीक है जी, तो other dolphin found in India, Indus river dolphin, Indian Ocean humpback dolphin, Irrawaddy dolphin, ठीक है, जो कि म्यांमार वाले रीजन में पाई जाती हैं। इनका जो स्टेटस है वो एंडेंजर्ड है, तीनों का ही स्टेटस एंडेंजर्ड है, IUCN status. ठीक है, हाँ, लेकिन अगर आप गैंगेटिक डॉल्फिन की बात करोगे तो वो भैया हमारे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल वन के अंदर है, क्योंकि इंडिया का नेशनल एक्वेटिक एनिमल है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट जो टॉपिक हमारे सामने वो है चीता से रिलेटेड। बहुत बार आप इस टॉपिक को कर चुके होंगे, इसलिए डिटेल में जाने का कोई फायदा नहीं। इंडिया में हम लोग चीता को री इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, वर्ड पे फोकस कीजिए। री मतलब पहले ये इंडिया में था, फिर ये 1992 में एक्सटिंक्ट हो गया भैया, इसका हम लोगों ने इतना ज़्यादा शिकार कर लिया, ये खत्म हो गया, इसीलिए हम इसकी घर वापसी करवा रहे हैं, इसकी री इंट्रोडक्शन कर रहे हैं इतने सालों के बाद। सोच के देखो, सत्तर साल हो गए हैं, दोबारा मंगवा रहे हैं। क्यों मंगवा रहे हैं? वो तो ऑब्वियस सा रीज़न है कि अपने इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करना है, कंजर्व करना है, ग्रासलैंड का एंड ऑल that. कहाँ से मंगवा रहे हैं ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, जब चीता को मंगवाने की बात आई तो दो तरह के चीता होते हैं दोस्तों, एक होता है एशियाटिक चीता और एक होता है अफ्रीकन चीता। एशियाटिक चीता इस समय सिर्फ और सिर्फ ईरान में पाया जाता है। अफ्रीकन चीता जो है पूरे अफ्रीका में पाया जाता है, बोत्सवाना, कीनिया, साउथ अफ्रीका, बहुत जगह पाया जाता है। तो ईरान को सबसे पहले हमने लोगों ईरान को अप्रोच किया, ईरान ने हमें ईरान ने हमें चीता देने से मना कर दिया। तो हम लोग जो है किसी अफ्रीकन कंट्री को अप्रोच किया, तो हम लोग नामीबिया।
और साउथ अफ्रीका, इन दोनों को अप्रोच किया। इन्होंने कहा भैया कोई दिक्कत नहीं, आपको चीता चाहिए हमसे ले लीजिए। यहाँ से हमें परमिशन मिल गई। अब सवाल ये पैदा हुआ कि इंडिया में इसको हम लाएंगे कहाँ, क्योंकि ऑलरेडी हमारे यहाँ पे वाइल्ड लाइफ जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई डेंसिटी हो चुकी है। टाइगर्स हमारे यहाँ पे हैं, दूसरे जो जानवर पाए जाते हैं वो सब यहाँ पे हैं। लाएंगे कहाँ? तो जगह की आइडेंटिफिकेशन करना है। चीता के लिए जो बेस्ट हैबिटाट होता है वो होता है ड्राई, क्योंकि चीता को बहुत ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, तो ड्राई और सेमी एरिड रीजन में भी ये काम कर सकता है। थोड़ा डेजर्ट वाली सिचुएशन में भी सर्वाइव कर सकता है, ग्रासलैंड में भी सर्वाइव कर सकता है, हाई टेम्परेचर में भी सर्वाइव कर सकता है, ठीक है, वहाँ लाएंगे। दूसरी बात, जहाँ चीता के लिए खूब सारा भोजन होगा वो लाएंगे। क्या खाता है वो? डियर। लेकिन यहाँ पे दिक्कत ये है कि जो ब्लैक बक होता है वो चीता का फेवरेट भोजन है, और ब्लैक बक ऑलरेडी हमारे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर शेड्यूल वन में है, हाईली प्रोटेक्टेड है। तो चीता को लाएंगे तो भैया इसको खा जाएगा। तो ऐसी जगह भी ढूंढनी है जहां पे ज़्यादा ब्लैक बक ना हो। तो कई सारी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे कई सारे नेशनल पार्क वगैरह के अंदर आइडेंटिफाई किया। लेकिन बाद में जो अग्रीमेंट हुआ वो किसके ऊपर हुआ? मध्य प्रदेश के अंदर जो है क्यूनो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या क्यूनो नेशनल पार्क, इसके ऊपर अग्रीमेंट बना। देखिए, पहले तो 2012 में सुप्रीम कोर्ट में जब ये केस गया था तो सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया था कि नहीं, चीता इंडिया में नहीं आना चाहिए, इससे दूसरी वाइल्ड लाइफ को खतरा हो जाएगा। अब कोई चीता भैया ऐसा जानवर तो है नहीं कि आएगा घास पत्ते घास फूस खा लेगा, अरे वो तो दूसरे जानवरों को खाएगा ना, तो इसीलिए हम उसको मना कर दिया था। लेकिन अभी 2018 में उसको दोबारा से परमिशन मिल गया है और अभी आया नहीं है, पेंडेमिक वगैरह की वजह से थोड़ा डिले हो गया, लेकिन डेफिनेटली ये जल्दी ही अभी आ जाएगा। तो क्यूनो नेशनल पार्क के अंदर हम लोग इसको इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। कहीं और भी हम लोगों ने जगह देखी थी, जैसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है मध्य प्रदेश के अंदर एक और जिसका नाम है नौरादेही, एक गांधी सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है हमारे पास मध्य प्रदेश में है, वो भी आइडेंटिफाई की गई थी। उसके अलावा हमारे पास शाहगढ़, शाहगढ़ जो है राजस्थान के जगह अंदर जगह पड़ती है, वहाँ पे जंगलों में उसको जैसलमेर के अंदर वहाँ पे उसको करने की कोशिश की गई थी, लेकिन अभी क्यूनो के अंदर ही हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। चीता को बस थोड़ा सा आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। चीता के बारे में अगर हम लोग बात करें, जो एशियाटिक चीता है वो एक्चुअली क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज है, एशियाटिक चीता, जो कि सिर्फ ईरान में पाया जाता है। अफ्रीकन चीता जो है अभी इतना क्रिटिकली एंडेंजर्ड नहीं है। अगर थोड़ा सा डिफरेंस आपको पढ़ना है तो आप यहाँ पे भी उसको देख के पढ़ सकते हो। तो अफ्रीकन चीता जो है वो वल्नरेबल है, एशियाटिक चीता जो है वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है। साइट्स में दोनों अपेंडिक्स वन में है, मतलब दोनों को हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन दिया गया है। फिजिकल अगर करेक्टरिस्टिक्स की बात करो आप तो यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो।
ठीक है, ईरान के अंदर सिर्फ 40 से 50 पाए जाते हैं, जबकि अफ्रीका में जो है साढ़े छः हज़ार से सात हज़ार के लगभग पाए जाते हैं। जो आ, हमारा जो अफ्रीकन जो चीता होता है वो एक्चुअली साइज़ में थोड़ा सा बड़ा होता है एशियाटिक चीता के कंपैरिजन में। ठीक है, तो बस ये कुछ कुछ अगर आपको इन्फॉर्मेशन जाननी है तो आप वो भी जान सकते हो। ठीक है, चलिए जी दोस्तों आगे बढ़ते हैं। रेड सैंडर्स, अभी अभी मूवी आई थी पुष्पा, उसमें आपने देखा होगा रेड सैंडर्स के बारे में। तो रेड सैंडर्स की एक्चुअली कई सारी वैरायटी होती हैं। एक वैरायटी ऐसी होती है जिसे चंदन का वृक्ष कहते हैं, जिसमें से खुशबू आती है, और लोग पुराने लोग कहते हैं कि चंदन के पेड़ पे सांप लिपट जाते हैं। एक रेड सैंडर की ऐसी वैरायटी होती है जिसके अंदर खुशबू नहीं आती। तो कई तरह की वैरायटी होती हैं। तो इंटर जो IUCN है उसने अभी रेड सैंडर्स की कैटेगरी को एंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर रख दिया, एंडेंजर्ड की कैटेगरी के अंदर रख दिया, मतलब इसको भैया खतरा अभी है। पहले ये नियर थ्रेटेंड हुआ करता था 2018 में, इसके स्टेटस को अपडेट कर दिया क्योंकि बहुत ज़्यादा इलीगल इसकी जो है ट्रैफिकिंग होती है, इलीगल इसकी स्मगलिंग की जाती है विदेशों में, इंडिया में भी की जाती है। तो नॉन फ्रेगरेंट जो है वैरायटी है रेड सैंडर्स की, जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। एंडेमिक है ये, मतलब इंडिया में ही पाई जाती है, खासकर ईस्टर्न घाट में पाई जाती है, और ईस्टर्न घाट में भी आंध्र प्रदेश के अंदर जो है ये सबसे ज़्यादा पाई जाती है। कई सारे नामों से इसको जाना जाता है, आलमक कहते हैं, जो है सौंडरवुड कहते हैं, red sandal, red sandalwood, red sanders, येरा चंदनम, चंदनम मतलब देखो चंदन की हम लोगों ने बात किया है ना, रक्त चंदन बोलते हैं, लाल चंदन, रगत चंदन, रुख्तो चंदन, उंदुम चंदन, बहुत सारे नामों से जाना जाता है। परफ्यूम वगैरह इसका बनाया जाता है, आयुर्वेदा में इसका यूज़ किया जाता है कई सारे तरीके से, है ना। टिम्बर इंडस्ट्री, वो आयुर्वेदा, वो सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, तो थोड़ा बहुत आप इसको यहाँ से भी पढ़ सकते हो। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला टॉपिक हमारे सामने है India's first cryptogamic garden. Crypto का मतलब होता है हिडन, क्रिप्टो करेंसी ना हिडन करेंसी है, और गैमिक का मतलब होता है प्रोडक्शन, प्रोडक्शन करना, पैदावार करना, ठीक है, बर्थ देना, तो ये मतलब होता है। तो हमारे क्रिप्टोगैमिक गार्डन जो है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये कहाँ पे है। ये उत्तराखंड के देहरादून डिस्ट्रिक्ट में, कहाँ पे, दियोबान में जगह है, वहाँ पे, वहाँ पे इसको डिक्लेयर किया गया है। क्यों किया गया है? क्योंकि वहाँ पे कुछ खास वैरायटी पाई जाती हैं लाइकन्स की, फर्न्स की और फंजाई की। देखिए ये जो हमारे पास वैरायटी होती है ना, इनके सीड्स नहीं होते हैं, ये बिना सीड्स के प्रोडक्शन करते हैं, इसीलिए इसको हिडन प्रोडक्शन कहा जाता है और इसीलिए इसको क्रिप्टोगैमिक गार्डन कहा गया, क्योंकि इनके सीड्स नहीं होते। देखिए नाम से ही बहुत सारी चीज़ों का हमें पता चल जाता है।
ठीक है, जो क्रिप्टोगैमिक जो, जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, ये जो प्लांट्स होते हैं, ये अर्थ के ऊपर सबसे पुराने प्लांट्स में इनको गिना जाता है। ठीक है, जैसे अलगई हो गया, bryophyte, lichens, ferns and all that. तो बस ये थोड़ा आपको पता होना चाहिए इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, थोड़ा बहुत आप यहाँ पे देख सकते हो। एयर पोल्यूशन को मॉनिटर कर सकते हैं, सोइल इरोजन को प्रिवेंट कर सकते हैं, है ना, वो कुछ कुछ चीज़ें आप यहाँ पे उसको पढ़ सकते हो। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। महाशीर ये है क्या? जैसा कि पिक्चर में आप देख सकते हो दोस्तों, ये फिश है, फिश। और ये एक अच्छी न्यूज़ है। पहले महाशीर क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसी हुआ करता था और अभी ये लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आ गया है, तो इसकी प्रमोशन हो गई है भैया। पहले ये एक्सटिंक्ट होने की कगार पे था और आज इसकी इतनी ज़्यादा संख्या हो गई है कि आईयूसीएन ने इसको लीस्ट कंसर्न वाली कैटेगरी में रख दिया। इसका जो श्रेय क्रेडिट जाता है वो जाता है किसको? टाटा को, क्योंकि टाटाज ने नाइनटीन सेवेंटीज़ में एक प्रोग्राम चलाया था। कहाँ पे? मुंबई के पास एक जगह है लोनावला, वहाँ पे एक डैम बनाया था, आर्टिफिशियल डैम, जिसका नाम है W A V L A N, Wavlan dam. Walvan भी बोलते हैं कई लोग इसको, डब्ल्यू वालवन डैम। और इस डैम में इस फिश को प्रोड्यूस किया गया, उसको कंजर्व किया गया, उसको बचाने के लिए स्टेप लिए गए और अगले 50 सालों में इनकी संख्या इतनी हो गई कि आईयूसीएन ने इसको लीस्ट कंसर्न्ड वाली कैटेगरी में रख दिया। तो टाटा पावर का धन्यवाद, है ना। तो हम तो टाटा पावर के थैंक यू बोलेंगे। तो आज के समय में भैया महाशीर जो है वो काफ़ी ज़्यादा सही है। तो साफ़ सुथरे पानी में रहती है, फास्ट फ्लोइंग वाटर में रहती है, जिसके अंदर खूब सारी ऑक्सीजन होती है। ओमनीवोरस है, कुछ भी खा लेती है, सब कुछ खा लेती है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, अगला टॉपिक हमारे सामने वो है geo tourism sites. Geo tourism site, देखिए क्या पूरा मामला है। जैसे हमारा कल्चरल जो है टूरिस्ट साइट हो, साइट्स होती हैं, है ना, वैसी हमारे पास जियो टूरिज्म साइट्स भी होती हैं, जहाँ पे इनको हम लोग हेरिटेज डिक्लेयर कर देते हैं बेसिकली, जो बहुत यूनिक होती हैं, जो बहुत ही खास होती हैं टूरिज्म के पर्पज़ के लिए। तो अभी क्या किया जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने नॉर्थ ईस्ट इंडिया के अंदर कुछ जियो टूरिज्म साइट्स को आइडेंटिफाई किया है, क्योंकि उनके अंदर कुछ यूनिकनेस है। ये एक तरह की ना, आज जैसे यूनेस्को की हमारी वर्ल्ड हेरिटेज साइट होती है, इस तरह की हेरिटेज होती हैं।
ठीक है, तो कौन कौन सी साइट हैं थोड़ा सा आपको ये पता होना चाहिए। देखिए जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है, तो लोकटक लेक है जैसे मणिपुर के अंदर, बहुत खास होती है क्योंकि वहाँ पे पाया जाता है कियो कीबो लाम कैबुल लामजाओ नेशनल पार्क, और ये पार्क दुनिया का एकमात्र ऐसा पार्क है जो फ्लोटिंग पार्क होता है। और वहाँ पे एक बड़ी ही खास तरह का हिरण पाया जाता है, डियर पाया जाता है, जिसे कहते हैं सांगाई, और ये मणिपुर का जो है स्टेट एनिमल भी है, इसे डांसिंग डियर कहते हैं। उसके अलावा जो है सांगजार जो अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है, ये भी एक जो है आ, बड़ी अच्छी लेक है। मजूली आसाम के अंदर जो है रिवर आइलैंड है। मेवलू केव जो है मेघालय के अंदर पाई जाती हैं, वहाँ पे आ, जो है कास्ट टाइप की टोपोग्राफी पाई जाती है। मेबू जो है गोड रॉक मेघालय में ये भी पाई जाती हैं। तो कुछ साइट हैं जिसको अभी जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने डिक्लेयर किया है, तो इनके नाम आपको बेसिकली पता होने चाहिए। ठीक है, और एक और प्रोग्राम होता है जिसे कहा जाता है ग्लोबल जियो पार्क्स, तो वो यूनेस्को के द्वारा किया जाता है। अनफॉर्चुनेटली इंडिया में अभी कोई भी ग्लोबल जियो पार्क नहीं है, मतलब जियो हेरिटेज टाइप का साइट नहीं है, लेकिन जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने नॉर्थ ईस्ट के अंदर बारह साइट को आइडेंटिफाई किया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला छोटा सा टॉपिक है दिहिंग पटकई नेशनल पार्क। ठीक है, क्यों न्यूज़ में है? इसलिए न्यूज़ में है क्योंकि ये बन गया है आसाम का सेवन्थ नेशनल पार्क, जो कि 2021 के अंदर डिक्लेयर किया गया है आसाम की सरकार के द्वारा। तो आज आसाम में सात नेशनल पार्क हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा जो नेशनल पार्क पाए जाते हैं वो हैं मध्य प्रदेश के अंदर, कितने हैं? ट्वेल्व। दूसरे नंबर पे पाए जाते हैं अंडमान निकोबार के अंदर, जिसके अंदर पाए जाते हैं नाइन। इससे पहले एक और नेशनल पार्क है जिसका नाम है, कहाँ गया अगर यहाँ पे दिखेगा तो, रेमोना है बेसिकली एक्चुअली उसका नाम, ठीक है, हाँ रेमोना। तो ये भी 2021 के अंदर ही डिक्लेयर किया गया था, ये इसका सिक्स्थ नेशनल पार्क था। ठीक है, चलिए, तो यही थोड़ा सा बस आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे जो है रेमोना एक्चुअली बेसिकली वो यहाँ पे पाया जाता है कहीं, इधर जो है यहाँ पाया जाता है। और रेमोना की खास बात यह है कि भूटान के अंदर भी एक और नेशनल पार्क है पाया जाता है भूटान के अंदर, जिसका नाम होता है फिम्पसू। भूटान के अंदर जो पाया जाता है उसका नाम है Phibsoo, P H I P S double O, wild life sanctuary है, उसकी ही कंटिन्यूटी है ये। और यहीं पे बंगला वेस्ट बंगाल के अंदर पाया जाता है इस साइड में Buxa tiger reserve, Buxa tiger reserve है ना। तो इनकी जो लोकेशन है वो वो थोड़ा आपको पता होना चाहिए। और।
जो आसाम का जो हमारा मानस नेशनल पार्क है वो थोड़ा सा इसके जो है यहाँ पे एक्चुअली रमोना हमारा यहाँ पे पाया जाता है और मानस जो है उसका थोड़ा ईस्ट में होता है, बक्सा इसके वेस्ट में होता है, ठीक है। तो कुछ कुछ चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। दिहिंग पटकई नेशनल पार्क के बारे में एक दो इन्फॉर्मेशन आपको जाननी है तो आप देख सकते हो। ये लास्ट रिमेनिंग स्ट्रेच है जहाँ पे ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट पाए जाते हैं। ध्यान रखना, यहाँ पे वेट एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, ठीक है। कहाँ पे? तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है, आसाम के डिब्रूगढ़ में, थोड़ा पार्ट डिब्रूगढ़ का, थोड़ा सा तिनसुकिया का। और रिवर जो यहाँ पे फ्लो करती है वो है दीरक और बूढ़ी दिहिंग, ठीक है। फ्लोरा फोना की अगर बात करें तो यहाँ पे चाइनीज़ पेंगोलिन पाए जाते हैं, आ, उसके अलावा यहाँ पे जो है स्लो लोरीज पाई जाती हैं, क्लाउड लेपर्ड पाया जाता है, ठीक है। वाइट विंग्ड वुड डक भी यहाँ पे पाई जाती है, जिसकी पिक्चर मैंने यहाँ पे दिखा रखी है, आप इसको भी देख सकते हो, ठीक है। आपका मोड है तो देख सकते हो। आगे चलते हैं दोस्तों, India state of the forest report, ये बहुत बार हम लोग डिस्कस तो कर चुके हैं, न्यूज़पेपर में भी डिस्कस कर चुके हैं, ज्योग्राफी वाले में भी डिस्कस किया था, थोड़ा सा यहाँ डिस्कस कर लेते हैं, ज़्यादा डिटेल में तो जाएंगे नहीं। देखिए, जब फॉरेस्ट रिपोर्ट की बात आती है तो अभी जो है वो रिपोर्ट इशू की गई है और ये रिपोर्ट इशू की जाती है मिनिस्ट्री ऑफ Environment, फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज के द्वारा, ठीक है। फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया वो हर दो साल के बाद एक फॉरेस्ट रिपोर्ट निकालता है, एवरी सेकेंड ईयर। पहली जो ऐसी रिपोर्ट निकाली गई थी वो 1987 के अंदर निकाली गई थी, ठीक है। और ये वाली जो रिपोर्ट 2021 में आई है ये एक्चुअली सेवनटीन्थ रिपोर्ट है, जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं। ओवरऑल इंडिया का फॉरेस्ट कवर इंक्रीज़ हुआ कि डिक्रीज़ हुआ, कौन से स्टेट के अंदर इंक्रीज़ हुआ डिक्रीज़ हुआ, मैंग्रोव का स्टेट अलग से निकाला जाता है, बैम्बूज का स्टेटस अलग से निकाला जाता है, ओपन फॉरेस्ट कौन से हैं, डेंस फॉरेस्ट कितने इंक्रीज डिक्रीज हुए हैं। एक्चुअली बहुत सारी एक लंबी चौड़ी ये एक लिस्ट होती है, लंबी चौड़ी लिस्ट होती है। लेकिन इसका बेसिक जो कंक्लूजन अभी हम लोग निकाल सकते हैं वो ये है कि इंडिया में ओवरऑल फॉरेस्ट कवर एक्चुअली थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है। लेकिन चिंता की बात यह है कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया में डिग्रेडेशन हुआ है, ये थोड़ा सा चिंता का विषय है। लेकिन अगर थोड़ा सा अगर आपको देखना है तो हम यहाँ पे इस बार हमने थोड़ा कुछ नया इसके अंदर किया, थोड़े नए मेथड हम लोगों ने अपनाए। जैसे इस बार हमने इस रिपोर्ट के अंदर कुछ टाइगर रिजर्व और टाइगर कॉरिडोर्स की रिपोर्ट अलग-अलग से निकाली, अलग से निकाली। जैसे बक्सा टाइगर रिजर्व का निकाला कि वहाँ पे भैया फॉरेस्ट का जो एरिया है वो एक्चुअली थोड़ा सा इंक्रीज़ हुआ है, बक्सा जो टाइगर रिजर्व पाया जाता है वेस्ट बंगाल के अंदर। उसके अलावा हमारे पास अन्नामलाई, जो टाइगर रिजर्व है तमिलनाडु के अंदर, इसका इस यहाँ पे भी फॉरेस्ट का एरिया थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है। वहीं जो कुछ ऐसे भी हैं जिनका एरिया जो है वो डिक्रीज भी हुआ है, ठीक है। तो ये टाइगर रिजर्व को लेके भी जो है अलग अलग रिपोर्ट यहाँ पे निकाली गई है, ठीक है। जैसे जो है कर्नाटका के अंदर एक टाइगर रिजर्व है जिसका नाम है भद्रा, यहाँ पे फॉरेस्ट कवर जो है वो वो डिक्रीज हुआ है। उसके अलावा इंडिया में जो पाके टाइगर रिजर्व है अरुणाचल प्रदेश के अंदर पाया जाता है, यहाँ पे highest level of forest cover है 97 परसेंट, नाइन्टी सेवन परसेंट, ठीक है। और तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आप यहाँ पे पढ़ सकते हो। और अगर आपको डिटेल देखनी है तो वो भी हमने यहाँ पे दिया हुआ है। Increase in the forest and the tree area, ठीक है, कितना इंक्रीज हुआ कितना डिक्रीज हुआ, हर फैक्ट के पढ़ने की आपको ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। थोड़ी बहुत चीज़ें अगर आपको पढ़ना है। The state that have shown the highest increase कौन कौन से स्टेट में हुआ है? तमिलनाडु, तेलंगाना में, आंध्र प्रदेश में और उड़ीसा के अंदर, ठीक है। इंडिया में जो हमारे पांच नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं वहाँ पे एक्चुअली फॉरेस्ट कवर डिक्रीज हुआ है, जैसे अरुणाचल प्रदेश में, मणिपुर में, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड। इसका कारण क्या हो सकता है? मेजरली जो इसका कारण है वो है नेचुरल डिजास्टर, ठीक है। Forest fire, natural disaster, landslide, extensive level of rainfall monsoon के दौरान, शिफ्टिंग जो झूम कल्टीवेशन है वो भी इसका कारण है। उसके अलावा जो मैन मेड डिफॉरेस्टेशन किया जाता है वो भी इसका एक कारण है, और जो डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ होती हैं वो भी इसका एक कारण है, ठीक है। तो जिनके वजह से ये पाया जाता है। स्टेट जो है हाईएस्ट फॉरेस्ट कवर मध्य प्रदेश के अंदर सबसे ज़्यादा है, उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, महाराष्ट्र, जो कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हो, ठीक है। और परसेंटेज वाइज मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, वो सारी सारी चीज़ें हैं, ठीक है। फॉरेस्ट एरिया किसको कहते हैं, फॉरेस्ट कवर किसको कहते हैं, देखिए दोनों टर्म आपको बार बार देखने को मिलेंगी। तो फॉरेस्ट एरिया दोस्तों वो एरिया होता है जिस फॉरेस्ट को लीगल स्टेटस मिला होता है कि हाँ भैया ये फॉरेस्ट है लीगली, कानून तौर पे। फॉरेस्ट कवर कुछ भी हो सकता है, जैसे गांव की जो पंचायत की ज़मीन होती है वहाँ पे कुछ पेड़ लगा दिए जाते हैं तो वो भी फॉरेस्ट कवर होता है, लेकिन वो लीगली रिकॉग्नाइज नहीं होता, ठीक है। तो थोड़ा सा फ़र्क होता है दोनों टर्म्स के अंदर। उसके अलावा मैंग्रोव के बारे में थोड़ी बहुत रिपोर्ट इन्होंने दिया है, जो फॉरेस्ट फायर के बारे में थोड़ी बात की है। इंडिया के जो टोटल फॉरेस्ट हैं वो 46% जो है प्रोन टू फायर होते हैं, उनके आग लगने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। उसके अलावा कार्बन स्टॉक के बारे में बात की गई है। इंडिया में जितना भी फॉरेस्ट कवर है उसमें वो जो है 7204 मिलियन टन कार्बन को स्टोर करता है, जो कि काफ़ी बड़ा नंबर है, और इसको सरकार बेसिकली और ज़्यादा इंप्रूव करने की कोशिश करती है। बैम्बूज के लिए अलग से लिस्ट निकाली जाती है यहाँ पे।
बैम्बूज के लिए कहाँ गया, हाँ जी, बैम्बूज के लिए अलग से लिस्ट निकाली जाती है। कंसर्न का मुद्दा कौन कौन सा है ये सब आपका मेंस के पर्सपेक्टिव से है, ठीक है, Prelims के पर्सपेक्टिव से पॉइंट आप यहाँ पे छोड़ सकते हो। अगला जो टॉपिक आता है दोस्तों आता है हमारा वर्ल्ड हेरिटेज फॉरेस्ट। एक हेरिटेज के बारे में अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले बात किया था, वो इंडिया के हेरिटेज थे। ये जो हम लोग हेरिटेज की बात कर रहे हैं वो वर्ल्ड हेरिटेज की बात कर रहे हैं, ठीक है। कौन करता है? यूनेस्को। किसके साथ मिलके करता है? World resources institute and IUCN के साथ मिलकर रिपोर्ट इशू करता है वर्ल्ड हेरिटेज फॉरेस्ट, जिसमें वो लोग क्या करते हैं, जो नेचुरल हेरिटेज साइट होती हैं उनको आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है। और इस तरह की जो साइट हैं वो सबसे ज़्यादा पाई जाती हैं ट्रॉपिकल एरियाज़ में, ट्रॉपिकल एरिया। और ऐसे फॉरेस्ट या ऐसी जगह को आइडेंटिफाई करते हैं जिनके पास सबसे ज़्यादा पोटेंशियल होता है CO2 को एब्जॉर्ब करने का, और जिनके पास नेचुरल ब्यूटी होती है, जिनके अंदर काफ़ी ज़्यादा high level of you know biodiversity पाई जाती है। पिछले 20 सालों में जो वर्ल्ड हेरिटेज, मतलब जो हमारे नेचुरल जो वर्ल्ड हेरिटेज फॉरेस्ट हैं, साइट हैं, वो 3 पॉइंट मिलियन हेक्टेयर फॉरेस्ट उनका बिल्कुल ख़त्म हो चुका है 10 वर्ल्ड हेरिटेज साइट के अंदर, ठीक है। इंडिया के अंदर भी कुछ नेचुरल हेरिटेज साइट पाई जाती हैं, जैसे सुंदरबन नेशनल पार्क, यह हमारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, ठीक है। ब्लू कार्बन इकोनॉमी के लिए जाना जाता है। ब्लू कार्बन इकोनॉमी में हम लोग क्या इंक्लूड करते हैं? मैंग्रोव्स को इंक्लूड करते हैं, मार्श लैंड को इंक्लूड करते हैं, सी ग्रास को इंक्लूड करते हैं। वो सब हमारा जो है ब्लू कार्बन इकोसिस्टम या ब्लू कार्बन जो है उसका प्रोटेक्टेड कंजर्वेशन एफर्ट का पार्ट हो जाता है। तो सुंदरबन जो है हमारा ब्लू कार्बन इकोसिस्टम के अंदर में आता है। अगर हम लोग इंडिया के वर्ल्ड हेरिटेज साइट की बात करें तो बहुत सारी साइट हैं इंडिया में, ठीक है। फोर, जिसमें से 32 हमारे पास कल्चरल हैं, अब ये कुछ अपडेट भी हो गया होगा शायद। 7 हमारे पास नेचुरल हैं और एक हमारे पास मिक्स्ड है। इस मिक्स्ड को लेके ऑलरेडी सवाल पूछा जा चुका है हमारे UPSC के अंदर, जिसका नाम है काजीरंगा। ये हमारे इंडिया में मिक्स्ड वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। 2014 में शायद ये डिक्लेयर हुआ था, 2015 में यहाँ से सवाल आ गया था एग्जाम में, तो आपको थोड़ा ध्यान रखना है, इसलिए तो current affair इंपॉर्टेंट होता है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगला जो टॉपिक हमारे पास वो है कोरल रीफ। ज़्यादा इसके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं क्योंकि बहुत बार इसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं, लेकिन जो Global coral reef monitoring network है, ये क्या करते हैं, लगा ये रिपोर्ट निकालते हैं टाइम टू टाइम। और इस बार जो इन्होंने रिपोर्ट निकाली है उसमें इन्होंने कहा कि पिछले 10 सालों में हम लोग अपना 14% कोरल रीफ खो चुके हैं। मतलब या तो वो ब्लीचिंग का शिकार हो रहे हैं या वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुके हैं। कोरल भी दोस्तों कई टाइप के होते हैं। 1% जो कोरल है वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड होते हैं। वैसे तो ज़्यादातर जो कोरल है वो ट्रॉपिकल एरियाज़ में ही पाए जाते हैं, लेकिन कुछ जो है टेम्परेट एरिया में भी मिल सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं, ठीक है। तो कोरल के बारे में इन्होंने क्या कहा, और देखिए कोरल हमारे पास बैरियर रीफ होते हैं, वो भी एक कोरल का पार्ट होता है। फ्रिंजिंग रीफ होते हैं, कोरल का पार्ट होता है। अटोल होते हैं हमारे, वो भी कोरल का पार्ट होता है, जैसे आपका लक्षद्वीप में पाया जाता है, अटोल्स जो है वहाँ पे मिलते हैं, है ना। तो ये रिपोर्ट बेसिकली क्या कह रही है, ठीक है। देखिए पहली बात तो कहाँ पे मिलते हैं आपको मैंने बता ही दिया, ट्रॉपिक कैंसर कैप्रिकॉर्न में पाए जाते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम. लेकिन कभी-कभी ये कोरल वैसी जगह भी पाए जाते हैं, जैसे अगर हम देखें यहाँ पे जापान, अब जापान तो ट्रॉपिकल नहीं है, फिर भी यहाँ पे क्यों मिलता है, क्योंकि यहाँ पे क्यूरोशियो करंट और ओयाशियो करंट मिलते हैं, वार्म करंट और कोल्ड करंट। तो जहाँ पे करंट मिक्स होते हैं ना, ओशन वाटर मिक्स होता है, वहाँ पे भी आपको जो है कोरल मिल सकते हैं, ऐसी कोई कोई दिक्कत नहीं है। जैसे फ्लोरिडा वगैरह में भी जो है यहाँ पे भी पाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी आपका करंट मिक्स होता है, ऊपर से लैब्राडोर करंट और नीचे से आपका जो गल्फ स्ट्रीम होती है वो आपस में मिक्स कर मिक्स करते हैं, है ना। तो ये कुछ कुछ चीज़ें जो है यहाँ पे हैं, जो कि आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। इसके अलावा और कोई जानने की हमें यहाँ पे ज़रूरत है नहीं। आगे बढ़ते हैं, जो अगला टॉपिक हमारे पास है वो है न्यू रामसर साइट। इंडिया में कुछ चार नई रामसर साइट जो है वो मिली हैं। रामसर कहाँ है, कौन से सिटी स्टेट के अंदर पड़ता, कंट्री के अंदर पड़ता है, इंडिया ने जो है इसको कब, इंडिया इसका पार्ट है कि नहीं, इंडिया ने इसको कब रेक्टिफाई किया था, वो तो बिल्कुल बेसिक बेसिक चीज़ें हो गई। जो कितने क्राइटेरिया होते हैं, एक्चुअली टोटल नाइन क्राइटेरिया होते हैं जिनको फुलफिल करना पड़ता है किसी भी साइट को रामसर साइट बनने के लिए। नाइन क्राइटेरिया हमारे सामने है, याद करने की इनको इतनी ज़्यादा ज़रूरत है नहीं, बस एक बार ऊपर ऊपर से देख लेना। जो आ, जो हमारे सामने डिक्लेयर की गई है रामसर साइट, उनमें से जैसे वधावन गुजरात के अंदर है, खजवादिया जो है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी गुजरात के अंदर ये भी है, बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उत्तर प्रदेश के अंदर है, हैदरपुर वेटलैंड जो है ये भी उत्तर प्रदेश के अंदर है। जो नई डिक्लेयर किए गए हैं उसमें से एक भिंडावास है हरियाणा के अंदर, सुल्तानपुर नेशनल पार्क हरियाणा के अंदर, ठोल लेक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये गुजरात के अंदर है। तो ये जो ठोल है और ये वधावन है, ये तो बिल्कुल लेटेस्ट है, और हमारी जो सुल्तानपुर है और जो हमारी बिंडावास है, ये तो चार बिल्कुल सबसे लेटेस्ट हैं। लेकिन उसके अलावा जो हैदरपुर, खजादिया और बखीरा, ये भी बिल्कुल नई हैं, ये भी कोई ज़्यादा पुरानी नहीं है, ठीक है। तो कुछ डिटेल अगर आपको जाननी है तो डेफिनेटली आप यहाँ से उसको पढ़ सकते हो। अगला दोस्तों हमारा टॉपिक आता है वो है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन। ब्लू का मतलब जब मतलब ये पानी से रिलेटेड होगा कहीं ना कहीं, तो ये है बल्कि बीचेस से रिलेटेड है।
जो बेस्ट बीच होते हैं ना उनको ब्लू सर्टिफिकेट दिया जाता है, जो बेस्ट होते हैं, हर चीज़ में बेस्ट होते हैं, साफ़ सफाई में, पोल्यूशन में, वहाँ पे नहाने धोने की सुविधाएं होती हैं, सिक्योरिटी का प्रॉपर तरीके से प्रबंध होता है, लाइटनिंग प्रॉपर होती है, हर, हर चीज़ वहाँ पे बढ़िया होती है, उनको दिया जाता है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट। ठीक है, कौन देता है? ये एक ऑर्गेनाइजेशन है बेसिकली जो कि डेनमार्क के अंदर है, इसका नाम है फाउंडेशन फॉर Environment एजुकेशन। तो 33 क्राइटेरिया आपको फुलफिल करने पड़ते हैं इस सर्टिफिकेट को लेने के लिए, और जिस भी बीच को ये सर्टिफिकेट मिल जाता है वहाँ पे टूरिज्म जो है वो ज़्यादा हो जाता है, तो वहाँ के लोगों की लोकल जो है इनकम भी होती है। तो रिसेंटली जो है इंडिया के दो बीच को यहाँ पे इंक्लूड किया गया, एक हो जाता है हमारा कोवलम तमिलनाडु के अंदर और एक होता है ईडन पौंडीचेरी के अंदर। तो अब ये भी टोटल इंडिया में 10 ऐसे बीच हैं जिनको ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिल चुका है। उनकी लिस्ट जो है आपको यहाँ पे हम लोगों ने प्रोवाइड करा रखी है। ठीक है, ओडिशा के अंदर है गोल्डन, आंध्र प्रदेश के अंदर है ऋषिकोंडा, अंडमान निकोबार के अंदर हमारा आ जाता है राधानगर, ईडन जो है पुडुचेरी अभी हम लोगों ने किया, कोवलम अभी हम लोगों ने किया तमिलनाडु में, कप्पड़ जो है वो केरला में, पाड़ूबिद्री कसारकोड जो है कर्नाटका के अंदर, घोघला गुजरात के अंदर और शिवराजपुर जो है वो द्वारिका मतलब वो भी गुजरात के अंदर। गोवा में भैया किसी भी बीच को अभी तक नहीं मिला है, क्योंकि वहाँ पे तो इतने टूरिस्ट आते हैं, सब उसको बर्बाद करके रखा हुआ है, तो इतना ज़्यादा भीड़ भड़क्का होगा तो कैसे मिलेगा, है ना, वो थोड़ी समस्याएं हैं। आगे बढ़ के देखते हैं दोस्तों, amendment to the coastal regulation zone notification 2019। ठीक है, 2019 में जो हमारा कोस्टल रेगुलेशन जोन था उसके अंदर अभी हम लोगों ने थोड़ा सा मॉडिफाई किया है। बेसिकली सरकार ने ड्राफ्ट इंट्रोड्यूस किया है। क्या है इस मॉडिफिकेशन के अंदर? बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें नहीं हैं, दो चार चेंज किए गए हैं जो आपको थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। देखिए जो ये पिक्चर में आप देख रहे हो ना, इसको बोलते हैं सैंड बार। तो ओशन के अंदर जो हमारी वेव्स वगैरह होती हैं वो सैंड को लेके आती हैं और कई बार जो है इस तरह के सैंड बार्स बन जाते हैं। तो ये सैंड बार क्या करते हैं ना, ये वाटर के फ्लो को रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं, तो इसको हटाना पड़ता है मशीनों के द्वारा, इसे सैंड बार बोलते हैं। तो इसको लेके भी कुछ चेंजेस हुए हैं, तो क्या चेंज है वो थोड़ा देख लेते हैं। पहला चेंज तो ये है, अगर कोस्टल एरिया में कोई कंपनी या सरकार अगर वो ऑयल या नेचुरल गैस का प्लांट लगाती है, ड्रिलिंग करती है, तो उसके लिए जो है उसको परमिशन मिल जाएगी, उसको प्रायर कोस्टल रेगुलेशन जोन के अंदर क्लियरेंस लेने की ज़रूरत नहीं है। पहली चीज़ तो ये होगी। दूसरी चीज़ ये हो गई कि purely temporary and the seasonal structure, coastal area में कुछ ऐसे जैसे आपने किसी ने झोंपड़ी लगा दिया, कोई टेंट लगा दिया हल्का फुल्का, है ना, वो लगा सकते हैं, हाँ, लेकिन बड़ा होटल नहीं लगा सकते। इस तरह की परमानेंट आप वहाँ पे शेल्टर नहीं लगा सकते, टेम्परेरी बेसिस पे लगा सकते हो। ठीक है, मानसून के दौरान वगैरह वो सारी चीज़ें, कोई भोजन वोजन को स्टोर करने के लिए इस तरह की चीज़ें आप लगा सकते हो। दूसरी बात, जो सैंड बार्स होते हैं जैसे अभी हम लोगों ने पिक्चर में देखा, आप इसे हटा सकते हो लेकिन मैनुअल मेथड से। तो वहाँ की जो लोकल कम्युनिटीज़ होती हैं, कोस्टल कम्युनिटी, उनको परमिशन दिया गया है इनको हटाने के लिए, ठीक है। बस यही होता है। कोस्टल रेगुलेशन जोन की अगर हम लोग बात करें तो उसके लिए हमारे कोस्टल एरिया को ढूंढना बहुत ज़रूरी है। देखिए, जब हमारी टाइड आती हैं तो टाइड के अंदर दो रेंज होती हैं, हाई टाइड रेंज और लो टाइड रेंज। और इन रेंज के बीच में जो एरिया होता है उसको ही कहा जाता है कोस्टल रेगुलेशन जोन, जहां पे हम लोग चीज़ों को रेगुलेट करते हैं हाई टाइड और लो टाइड के बीच में, ठीक है। और जो हाई टाइड होती है 500 मीटर पीछे तक जो है हम इसको रेगुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो जो 2019 का जो हमारा रेगुलेशन एक्ट था, जो वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करता था, उसमें अभी हम लोगों ने थोड़ा सा चेंज किया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ग्रोस Environment प्रोडक्ट, ये क्या है? काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है ये। तो उत्तराखंड की सरकार ने बेसिकली अभी इसको अडोप्ट किया है। क्या है ये देखिए, एक हमारे पास होती है दोस्तों इसी से मिलता जुलता कॉन्सेप्ट जिसे कहा जाता है ग्रीन जीडीपी। देखिए, जब हम लोग जीडीपी निकालते हैं, जीडीपी हम लोग के अंदर क्या निकालते हैं? Overall output. इसमें हम लोग जीडीपी में हम लोग ये काउंट नहीं करते भैया कितना फॉरेस्ट डिस्ट्रक्शन हुआ, कितना पोल्यूशन हुआ, कितना सोइल का डिस्ट्रक्शन हुआ, वो सब काउंट नहीं करते। जीडीपी में हमारा मतलब होता है कितना आउटपुट हुआ वो बताओ। एक होती है हमारे पास ग्रीन जीडीपी। हम लोग ग्रीन जीडीपी में क्या करते हैं, जितना भी हमारा इकोसिस्टम डैमेज हुआ है उसकी कॉस्ट निकालते हैं और उस कॉस्ट को अपने जीडीपी में से माइनस कर देते हैं, और जो हमारे सामने आता है उसको कहते हैं ग्रीन जीडीपी। लेकिन जो उत्तराखंड ने किया है वो है ग्रोस Environment प्रोडक्ट। ये थोड़ा अलग होता है। ये होता है कि सरकार ने कितने स्टेप लिए, उन स्टेप्स का क्या पॉजिटिव आउटकम हुआ, कितना हमारा इकोसिस्टम इंप्रूव हुआ, उस इंप्रूव इकोसिस्टम की कॉस्ट हम लोग निकालते हैं, उससे आता है हमारा ग्रीन Environment प्रोडक्ट। तो दोनों में फ़र्क है। जो ग्रीन जीडीपी है वो एक तरह से कंपैरेटिवली नेगेटिव कॉन्सेप्ट है और ये हमारा पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है। ओवरऑल हेल्थ मेजर की जाती है हमारे Environment की और इकोसिस्टम की, कि हमने कितना सोइल इरोजन को रोका, कितनी एयर क्वालिटी को इम्प्रूव किया, कितने पेड़ पौधे हम लोगों ने लगाए, कितना कार्बन स्टोरेज हम लोगों ने किया, वो हमारा इसमें जो है ग्रोस Environment प्रोडक्ट के अंदर उसको काउंट किया जाता है, ठीक है। यही है इसके बारे में और इसमें कुछ खास है नहीं। Green day ahead market portal, ये क्या है? ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। कैसे? तो देखिए, ये तो आप खुद भी पढ़ लोगे, आपको मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ। तो मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने बेसिकली अभी इसको लॉन्च किया है, जी डैम इसको बोला जाता है। ये पूरा मामला क्या है देखिए, मामला ऐसा है कि जो इलेक्ट्रिसिटी यानी कि पावर प्रोड्यूसिंग कंपनीज होती हैं, उन कंपनीज को ऑब्लिगेशन होता है कि इनको कुछ प्रोजेक्शन, कुछ परसेंटेज जो है उनको ग्रीन एनर्जी यूज़ करनी पड़ती है। मतलब जो सोलर पावर प्लांट, मतलब थोड़ा आपको कॉन्सेप्ट वैसे बता देता हूँ। जैसे हमारा एक इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड होता है, है ना, तारें ऐसे लगी होती हैं, तो ये बिजली कहीं ना कहीं तो प्रोड्यूस होती होगी। तो जो कंपनीज होती हैं, जैसे टाटा है, रिलायंस है, वो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, तो उन कंपनी के ऊपर कुछ ऑब्लिगेशन होता है कि उनको कुछ बिजली सोलर पावर प्लांट से या हाइड्रो पावर प्लांट से खरीदना होता है। तो होगा क्या, मान लो ये आपका घर है, आपने अपने घर की छत के ऊपर कुछ सोलर पावर प्लांट लगा रखे हैं और आप खुद बिजली प्रोड्यूस करते हो, और आप जितनी बिजली प्रोड्यूस करते हो उसमें से थोड़ा बहुत अपने घर में यूज़ कर लेते हो, बाकी को आपने ग्रिड से जोड़ रखा है, ग्रिड से। इसका मतलब आप अपने घर में जो बिजली प्रोड्यूस करते हो वो टाटा को और रिलायंस को बेच सकते हो। किस रेट पे बेचोगे ये सवाल है। उसके लिए ये कंपनियां जो हैं वो बिडिंग करेंगी, आपको जो पसंद आए उसको बेच दो। इसी सिस्टम को कहा जाता है green day ahead market, G DAM, जिसमें ये कंपनियां ओपन मार्केट में ग्रीन एनर्जी को खरीद सकती हैं अगर कोई उनको बेच रहा हो तो, और उनको खरीदना मजबूरी होता है तो वो बिडिंग करती हैं। ठीक है, इससे क्या होगा, कंपनीज के अंदर कंपटीशन बढ़ेगा, ग्रीन एनर्जी को प्रमोशन मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको प्रोड्यूस करना शुरू करेंगे, है ना, वो सारी की सारी चीज़ें हैं। तो इससे इंडिया में जो ग्रीन इकोनॉमी है बेसिकली वो भी मार्केट में जैसे स्टॉक मार्केट होता है ना, उस तरह से करना शुरू कर देंगे। इसीलिए जो है ये इसका पूरा पर्पज़ था। यही सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं, नया इसमें कुछ भी नहीं है। देखिए एक चीज़ यहाँ पे इन्होंने बताया है, power purchase agreement based contract to the market based model. अभी जो यूज़ किया जाता है वो पावर परचेज अग्रीमेंट है, मतलब जैसे टाटा को कुछ परसेंटेज अपना 10-15% जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज से खरीदना होता है, मैंडेटरी होता है। लेकिन नया शिफ्ट आने के बाद वो मार्केट बेस्ड हो जाएगा, रादर देन मजबूरी, मार्केट बेस्ड हो जाएगा। तो इसलिए भी इसको हम लोग यहाँ पे कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, मिथेनॉल इकोनॉमी, ये क्या बीमारी है भैया? देखिए मिथेनॉल की जब हम लोग बात करते हैं तो ये एक्चुअली में क्लीन एनर्जी है।
क्योंकि इसको बनाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, बायोमास का यूज़ करते हैं। मीथेनॉल को जो है बहुत सारी चीज़ों से बनाया जा सकता है। कोई भी जो बायोलॉजिकल वेस्ट मटेरियल होता है उससे हम लोग मीथेनॉल बना सकते हैं, राइट। और मीथेनॉल के अंदर खूब सारी एनर्जी होती है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, मीथेनॉल को अपने डीजल के साथ, मीथेनॉल को अपने पेट्रोल के साथ मिक्स करके गाड़ी चला सकते हैं। तो न्यूज़ में क्यों है? न्यूज़ में इसलिए है कि recently India's first indigenous designed high ash coal gasification based methanol production plant was inaugurated at BHEL research and development centre Hyderabad. तो ये सिटी का नाम आपको पता होना चाहिए। इंडिया का पहला कोल गैसिफिकेशन प्लांट वहाँ पे बनाया गया है, जिससे हम लोग मीथेनॉल प्रोड्यूस करेंगे। तो ये कहानी अगर आपको नहीं समझ में आई तो मैं आपको बता देता हूँ ये कोल गैसिफिकेशन क्या होता है। और यहाँ पे नाम लिखा हुआ है, कहाँ गया कहाँ गया, हाई ऐश कोल, मतलब वो किसकी बात कर रहा है? वो लिग्नाइट की बात कर रहा है, वो पीट की बात कर रहा है, क्योंकि लिग्नाइट और पीट के अंदर ऐश कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। तो हम लोग क्या करते हैं, लो क्वालिटी ऑयल को डायरेक्ट यूज़ करने की बजाय अगर हम लोग इसमें गैस, इसको गैस बना दें, इसको अगर हम लोग गैस में कन्वर्ट कर दें तो क्या होगा, तो ये पहले का कंपैरिजन में थोड़ी सी क्लीन हो जाती है। और इसी प्रोसेस को कहा जाता है कोल गैसिफिकेशन, जब हम लोग कोल को गैस में कन्वर्ट कर देते हैं, इसको कहा जाता है सिंथेटिक गैस, इसे सिन गैस भी कहा जाता है। इसमें पता क्या होता है, जो हमारा कोल होता है इसको प्रोसेस किया जाता है, हाई हाई प्रेशर इस पर डाला जाता है, कार्बन मोनोऑक्साइड और ये हाइड्रोजन का मिक्सचर होता है, थोड़ा बहुत इसमें CO2 भी होता है। इन तीनों के मिक्सचर को कहा जाता है सिन गैस। ये गैस होती है और जब इस गैस को हम लोग यूज करते हैं as a energy, as a energy, तो हमें मतलब एज एनर्जी मतलब एज अ गैस बोल सकते हो, हमें एनर्जी मिलता है बेसिकली। और इससे हम लोग मीथेनॉल भी बना सकते हैं और उस मीथेनॉल को हम लोग अपने डीजल में, पेट्रोल वगैरह में यूज़ उसको डेफिनेटली कर सकते हैं। देखिए क्या कहता है, मीथेनॉल एनर्जी के बारे में कहता है कि काफ़ी सफिशेंट होती है, क्लीन होती है, इसमें सल्फर डाइऑक्साइड नहीं होता, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड नहीं होता, सूट भी नहीं होता। सूट बेसिकली जो है सॉलिड मटेरियल होता है जो कि जलने, आग जलने से जो है वो निकलता है। डीजल में हम लोग 33% तक का मिथेनॉल मिक्स कर सकते हैं। अगर 33% का डीजल में हम लोग मिक्स कर देंगे ना तो 80% पोल्यूशन कम हो जाएगा।
ठीक है, तो ट्रांसपोर्ट सेक्टर में काफ़ी हेल्प हो सकती है। ठीक है, तो उसी के बारे में बेसिकली यहाँ पे बात कर रहा है। नीति आयोग ने भी जो है यहाँ पे अपना प्लान पूरा बनाया है। नीति आयोग का कहना है कि हम लोग ट्वेंटी थर्टी तक जो है दस परसेंट जो है क्रूड ऑयल के ऊपर हमारे जो इंपोर्ट इंपोर्ट हम लोग करते हैं उस डिपेंडेंसी को कम कर सकते हैं। दूसरी बात, हमारा इंपोर्ट कम होगा, डॉलर बचेगा हमारा, है ना, हमारा जो फिस्कल डेफिसिट है वो भी कम होगा और इंडिया सेल्फ सफिशिएंट भी होगा। दो हज़ार पच्चीस तक हमारा टारगेट है कि हम लोग उन्नीस रुपये पर लीटर मिथेनॉल प्रोड्यूस करेंगे और इसे हम लोग बाद में ब्लेंडिंग करेंगे। किसके साथ? एलपीजी के साथ ब्लेंडिंग कर सकते हैं, पेट्रोल के साथ कर सकते हैं, डीजल के साथ कर सकते हैं, लेकिन भैया उसके लिए आपको स्पेशल इंजन चाहिए। तो जो कार कंपनी वगैरह है उनके साथ भी बातचीत सरकार कर रही है कि थोड़ा ज़्यादा चेंज नहीं करना होता, हल्का फुल्का चेंज करना होता है कि आप उनके अंदर चेंज करिए। ठीक है, तो मिथेनॉल के साथ साथ एक और जो पोटेंशियल यहाँ पे कैंडिडेट है वो है इथेनॉल। इथेनॉल ब्लेंडिंग, इथेनॉल भी उतना इंपॉर्टेंट है जितना मिथेनॉल है, इवन मिथेनॉल से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मिथेनॉल को आप बहुत सारी जगह से प्रोड्यूस कर सकते हो। जो वेस्ट मटेरियल होता है, खासकर जो शुगर इंडस्ट्री के अंदर जो बच जाता है बाद में, ठीक है, जो वीट के जो रेजिड्यूज होते हैं, किसी भी चीज़ से आप बेसिकली इथेनॉल को प्रोड्यूस कर सकते हो। इथेनॉल के अंदर मीथेनॉल से ज़्यादा एनर्जी होती है। तो न्यूज़ में क्यों है मिथेनॉल? रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा है has advance the target of twenty percent ethanol blending in the petrol by five years to twenty five to twenty twenty five from twenty thirty. पहले सरकार ने अनाउंस किया था कि हम लोग ट्वेंटी थर्टी तक अपने पेट्रोल के अंदर ट्वेंटी परसेंट का मिथेनॉल मिक्स करेंगे। अभी सरकार ने इस टारगेट को रिवाइव कर दिया है और कहा है कि ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक हमारे पेट्रोल के अंदर ट्वेंटी परसेंट इथेनॉल मिक्स होगा। टारगेट को पाँच साल आगे बढ़ा दिया गया। ठीक है, तो इससे होगा क्या, जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंपनी होती हैं, जो रिफाइनरीज होती हैं, या तो उसको वहीं पे मिक्स किया जा सकता है या फिर जो है इसको किसी और पॉइंट पे जाके कहीं और जाके मिक्स किया जा सकता है इथेनॉल का बेसिकली। तो ये जो है पूरे का पूरा मामला यहाँ पे बनने वाला है। जैसे जो हमारी क्रॉप्स होती हैं, जैसे शुगर का मैंने आपको बताया है ना, उसका फर्मेंटेशन होता है, प्योरीफिकेशन होता है, जिससे इथेनॉल प्रोड्यूस होता है। फिर इथेनॉल को हम लोग पेट्रोल के साथ जो है मिक्सिंग कर सकते हैं और जो ट्रक वगैरह के अंदर उसको लेके जा सकते हैं, पेट्रोल स्टेशन पे जाके उसको मिक्स कर सकते हैं। या तो रिफाइनरी में मिक्स कीजिए या पेट्रोल स्टेशन पे जाके मिक्स कीजिए, ये आपकी मर्जी है। ठीक है, इथेनॉल ब्लेंडिंग क्या होता है ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है। लेकिन जो इथेनॉल 99% प्योर होती है उसको हम लोग उसके साथ मिक्स कर सकते हैं। मिथेनॉल को हम लोग, इथेनॉल को बहुत सारी जगह से हम लोग प्रोड्यूस कर सकते हैं। शुगर से कर सकते हैं, शुगर केन जूस से कर सकते हैं, सरप्लस राइस और फूड कॉर्पोरेशन सरप्लस जो राइस होता है उससे कर सकते हैं, कहीं से भी आप इथेनॉल का यूज़ कर सकते हो, बना सकते हो, बहुत कामयाब बढ़िया चीज़ है और सरकार इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस भी कर रही है। अगला जो टॉपिक दोस्तों हमारा आता है वो है recent initiative to promote the bio ethanol. फिर भी देखिए ये भी इथेनॉल से रिलेटेड है। तो पीएम जीवन जैव ईंधन वातावरण अनुकूल फसल अवशेष निवारण, ये एक स्कीम है जो कि सरकार ने चलाई हुई है। इसके तहत हम लोगों ने क्या करना है, बेसिकली प्लांट्स लगाने हैं, ठीक है। इन प्लांट में हम लोग क्या करेंगे, बायो रिफाइनरीज करेंगे। उस बायो रिफाइनरी में हम लोग जब इथेनॉल प्रोड्यूस करेंगे तो उनकी ब्लेंडिंग करेंगे और जो हमारा सरप्लस बायोमास होता है, एग्रीकल्चर वेस्ट मटेरियल होता है, उससे हम लोग बायो इथेनॉल को प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। कुछ पैसा वैसा भी लोड किया है, इतना ज़्यादा जानने की आपको यहाँ पे ज़रूरत नहीं है। Prime Minister has launched pilot project of E hundred dispensing station at three locations in Pune. तो सरकार ने कहा है कि इस तरह के हम लोग हंड्रेड स्टेशंस बनाएंगे जहाँ पे इथेनॉल की मिक्सिंग की जाएगी, ठीक है। National coal gasification mission, national coal gasification mission, देखिए ये भी मैंने अभी आपको बताया था कि हम लोग कोल को गैसीफाई भी कर सकते हैं, है ना। सिन गैस के बारे में अभी हम लोगों ने बात किया था, सिंथेटिक गैस के बारे में। तो ये बेसिकली सरकार चाह, देखिए कोल को ट्रांसपोर्ट करना मुश्किल होता है, लेकिन गैस को ट्रांसपोर्ट करना आसान होता है। उसे हम लोग पाइप वगैरह से ट्रांसपोर्ट आराम से कर सकते हैं और ये क्लीन भी होता है। एक्चुअली जो कोल, जो गैस कोल होती है ना, सिन गैस होती है, इसे सरकार कहती है कि रिन्यूएबल एनर्जी है। और आपको पता है कि पेरिस अग्रीमेंट वगैरह के अंदर हम लोगों को टारगेट अचीव करने हैं रिन्यूएबल एनर्जी वाला, तो इसलिए सरकार चाहते हैं कि हम लोग कोल से कोल गैस की तरफ शिफ्ट हो जाएं, तो हमारा टारगेट की टारगेट भी अचीव हो जाएगा और क्लीन एनर्जी भी हो जाएगी। तो एक ही एक्चुअली जो एक ही तीर से हम लोग कई सारे शिकार यहाँ पे करने की कोशिश कर रहे हैं एक्चुअली में। तो ब्लूप्रिंट ये है कि नेशनल कोल गैसिफिकेशन मिशन का जो प्रिपेयर कर दिया गया by national coal ministry, union coal ministry, क्या कहता है गवर्नमेंट का ये एम है कि वो gasification of 100 million ton coal को 2030 तक अचीव करने वाले हैं। तो 100 मिलियन टन कोल को हम लोग गैस में कन्वर्ट करने वाले हैं। गैस को कैसे कन्वर्ट करते हैं, मशीन आपके सामने है। क्या करते हैं, एक्सट्रीम कंडीशन में, एक्सट्रीम प्रेशर में और एक्सट्रीम टेम्परेचर में हम उसको डालते हैं चैम्बर के अंदर, और चैम्बर से वो गैस निकल के आती है जिसमें थोड़ा सा कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, थोड़ा हाइड्रोजन होता है, थोड़ा बहुत सी ओ टू होता है, इसे कहते हैं सिन गैस। फिर हम लोग पाइप से इसको कहीं पे भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। कोल का भी यूज़ हो गया, कोल क्लीन भी हो गया, हमारा टारगेट भी अचीव हो गया, तो सारे के सारे स्टेक होल्डर हमें खुश रहेंगे। तो ये जो है एक प्लान जो है सरकार उसको करने की कोशिश कर रही है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। First climate hazards and vulnerability atlas of India. Atlas का मतलब क्या होता है?
एटलस का बेसिकली मतलब होता है मैपिंग। तो उन एरियाज को हम लोग मैप करने वाले हैं with the help of Indian meteorological department, जहां पे ज़्यादा हैजार्ड्स आते हैं और जो ज़्यादा वल्नरेबल होते हैं, किसके? डिजास्टर्स के। और हमारे यहाँ पे कितने डिजास्टर्स की बात करते हैं? Extreme rainfall, droughts, cold wave, heat wave, thunderstorm, cyclone और लाइटनिंग। तो एक एटलस बनाया जाएगा जिनमें उन कुछ खास जगह को आइडेंटिफाई किया जाएगा जहां पे इस तरह के डिजास्टर्स ज़्यादा आते हैं, और जब हम उनको आइडेंटिफाई कर लेंगे तो फिर उनसे बचने के लिए कुछ स्टेप भी ले सकते हैं, है ना। इसके बारे में इतना ही था और कुछ नहीं है इसमें। डीप ओशन मिशन, ओशंस में क्या पाया जाता है? वहां पे पाए जाते हैं पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स। ये पॉलीमेटेलिक जो नोड्यूल होते हैं वो काफ़ी प्योर फॉर्म में मेटल पाई जाती है। ये ओशन के बॉटम में पाए जाते हैं। लेकिन समस्या यह है दोस्तों, ओशन के बॉटम में पहुंचना काफ़ी मुश्किल होता है क्योंकि वहां पे एक्सट्रीम लेवल ऑफ प्रेशर होता है, तो इंसान तो वहां नहीं जा सकते बॉटम पे, तो कुछ स्पेशल रोबोट्स को भेजा जाता है। और ये बहुत ही हाई लेवल की टेक्नोलॉजी होती है। बेसिकली आपको सुनने में इतना नहीं लग रहा होगा, बट बहुत हाई लेवल टेक्नोलॉजी होती है। तो सरकार चाहती है कि हम भी जो इंडियन ओशन के अंदर बॉटम पे जो पॉलीमेटेलिक नोड्यूल होते हैं, जैसे मैंगनीज के नोड्यूल होते हैं, कॉपर पाया जाता है, कोबाल्ट पाया जाता है, कि हम इनको एक्सट्रैक्ट करें, क्योंकि चाइना वो करता है। तो इससे हम लोगों का जो इंपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंसी भी कम होगा और हम लोग एक्सपोर्ट करके कुछ ना कुछ डॉलर भी कमा सकते हैं। तो ये डीप ओशन मिशन एक्चुअली सरकार ने लॉन्च किया है, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, हम लोग पहले तो रोबोट, रोबोट्स भेजेंगे और उसके बाद जो है ह्यूमन बींग्स को भी भेजेंगे नीचे ओशन बॉटम पे। ठीक है, क्यों कर रहे हैं हम लोग ये सब? ये हम लोग कर रहे हैं अपनी ब्लू इकोनॉमी को सपोर्ट करने के लिए। ठीक है, और कौन सी मिनिस्ट्री है यहाँ पे? Ministry of earth science. Ministry of earth science. इसके लिए ऑलरेडी हम लोगों ने मिशन चलाया हुआ है, जिस मिशन का नाम है समुद्र, स्पेलिंग थोड़ी गलत हो गया, ठीक है, समुद्रयान, जिसमें हम लोग क्या, ये रिसेंटली हम लोगों ने लॉन्च किया और इसके अंदर हम लोगों ने प्रोग्राम चलाया जिसका नाम है मत्स्य सिक्स थाउजेंड। सिक्स थाउजेंड का मतलब है सिक्स थाउजेंड मीटर। ठीक है, मत्स्य जो है संस्कृत का वर्ड है जिसका मतलब होता है फिश। यहाँ पे हम लोग क्या करने वाले हैं, तीन ह्यूमन बीइंग को भेजेंगे ओशन बॉटम पे। कितनी देर के लिए? बारह घंटे के लिए।
ठीक है, तो वहाँ हम लोग नीचे जाएंगे, थोड़ा बहुत रिसर्च करेंगे, जो नोड्यूल्स वहाँ पे पाए जाते हैं उनको आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक है, और फिर बाद में उसको हम लोग यहाँ पे एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो यही था इसके बारे में, और कोई खास ज़्यादा है नहीं। अगर हम लोग एक कोई और मिशन की बात करें तो एक और मिशन चलाया गया है जिसे कहा जाता है फाइव डीप एक्सपेडिशन। ये एक ग्लोबल इनिशिएटिव है जिसके तहत जो पांच बड़े बड़े ओशंस हैं उनके डीपेस्ट पॉइंट पे जो है हमने विजिट किया है, डीपेस्ट पॉइंट पे। जैसे पैसिफिक ओशन के अंदर मरियाना ट्रेंच है, वहाँ पे भी हम लोगों ने विजिट किया। जैसे हमारा इंडियन ओशन में जो है जावा ट्रेंच है, ये भी डीपेस्ट पॉइंट है, इसको हम लोगों ने विजिट किया। ठीक है, तो इसके लिए इतनी ज़्यादा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी चाहिए। अभी इंडिया के पास ये टेक्नोलॉजी नहीं है, लेकिन कुछ जैसे यूके और फ्रांस वगैरह के साथ मिलकर हम टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहे हैं और जल्दी ही हम लोग भी ओशन बॉटम में विजिट करेंगे और वहाँ पे जो पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स हैं उनको निकाल के भी लेके आएंगे। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा। ठीक है जी, चलिए, shift in the earth's axis. ठीक है, अर्थ अपने एक्सिस पे रोटेट करती रहती है, लेकिन ये जो अर्थ का एक्सिस होता है वो फिक्स नहीं होता। अर्थ का एक्सिस जो थोड़ा बहुत वो है शिफ्ट होता रहता है। मैं यहाँ पे मैग्नेट की बात नहीं कर रहा हूँ, मैग्नेटिक पोल की, नो, मैं यहाँ पे नॉर्मल एक्सिस की बात कर रहा हूँ। तो नॉर्मल एक्सिस भी जो है वो शिफ्ट होता रहता है, है ना। तो 23 एंड हाफ का जो भी टिल्ट है ये हमेशा 23 एंड हाफ नहीं रहता है, ये थोड़ा सा टिल्ट होता रहता है। इसे हम लोग एक्सियल टिल्ट भी बोलते हैं। तो अपनी जगह से बेसिकली खिसकता रहता है। और ऐसा ऑब्जर्व किया गया कि पिछले 20 सालों में ये उम्मीद से ज़्यादा टिल्ट हो गया। और मज़े की बात यह है कि इसका कारण है क्लाइमेट चेंज। क्यों? क्लाइमेट चेंज की वजह से जो पोलर एरिया में आइस मेल्ट हो गई, जिसकी वजह से हमारे पोल की रोटेशन में थोड़ा सा फ़र्क पड़ गया और अर्थ के टिल्ट के अंदर भी बहुत मामूली सा फ़र्क, कुछ सेंटीमीटर का फ़र्क पड़ गया, जिसकी वजह से एक्सिस जो है वो थोड़ा चेंज हो गया। इससे हमारा डेली लाइफ पे कोई ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा नहीं, लेकिन हमारा जो डे एंड नाइट है वो कुछ मिली सेकेंड जो है वो चेंज हो सकता है।
ये अभी रिसेंटली ऑब्जर्व किया गया है। तो हम लोग देख सकते हैं कि इंसान अपनी एक्टिविटी से कितने ज़्यादा अर्थ की रोटेशन भैया अर्थ के एक्सिस के अंदर ही चेंज कर दिया हम लोगों ने, ठीक है। हालांकि ये नेचुरल फिनोमिना भी है, लेकिन इस बार वो ह्यूमंस की वजह से थोड़ा सा ज़्यादा स्ट्रोंग हो गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला जो टॉपिक है दोस्तों वो है आईपीसीसी का सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट। ये असेसमेंट रिपोर्ट क्या करती हैं, ये समय समय पे अपना साइंटिफिक एविडेंस पेश करती हैं, जिसमें ये बताती हैं कि भैया जो क्लाइमेट चेंज को लेके काम किए जाने चाहिए वो क्या होना चाहिए, कितना होना चाहिए, क्या पीछे पास्ट में हुआ है, क्या फ्यूचर में होगा। तो एक ब्रॉड पिक्चर हम लोगों को वो लोग देते हैं। तो इस समय जो है आईपीसीसी की जो सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट है, ठीक है, वो उन्होंने पेश किया है, जिसका टाइटल है द फिजिकल साइंस बेसिस। इससे पहले भी पांच रिपोर्ट आ चुकी हैं। सबसे पहली जो रिपोर्ट आई थी वो आई थी 1990 में। जो ए जो फिफ्थ रिपोर्ट आई थी वो आई थी 2013 के अंदर। लगभग हर सात साल के अंदर, छः सात साल के अंदर एक रिपोर्ट ये लोग इशू करते हैं। अब यहाँ पे मेन मुद्दा क्या है, आईपीसीसी के बारे में तो पढ़ने की आपको ज़रूरत नहीं है। 1988 में सेटअप किया गया था, वो सारी सारी चीज़ें तो अलग चीज़ हो गई, ठीक है। रिपोर्ट क्या कहती है वो थोड़ा सा यहाँ पे देखना रहेगा। देखिए रिपोर्ट का मेन पॉइंट क्या है। रिपोर्ट का मेन पॉइंट ये है बेसिकली कि इंसान चाहे जितने भी स्टेप ले ले, टू परसेंट का जो टेम्परेचर हाइक है वो तो होके ही रहेगा भैया, जो मर्जी कर लीजिए, ऐसा उन्होंने ऑलरेडी बोल दिया है। अगले 20 सालों में 2040 तक हमारा अर्थ का टेम्परेचर 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड को, जो कि प्री इंडस्ट्रियल लेवल से है, प्री इंडस्ट्रियल लेवल मतलब हम लोग 750 आप बोल सकते हो, उससे 1.5% इंक्रीज होने ही वाला है, आप चाहे कुछ भी कर लीजिए। बेसिकली गाड़ी जो है वो स्टेशन से छूट चुकी है। इनका कहना है कि जो लास्ट डेकेड था 2010 से 2020 तक का, वो पिछले one lakh twenty five thousand years में सबसे गर्म डेकेड था, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में क्या बोला इन्होंने, कहा कि पिछले टू मिलियन ईयर्स में, टू मिलियन मतलब 20 लाख सालों में, इस समय कार्बन डाइऑक्साइड का कॉन्सेंट्रेशन सबसे ज़्यादा है। सोचने की बात है, इसके पीछे कारण क्या है? कारण है fossil fuels, coal, petrol, diesel, वो यहाँ पे सबसे बड़ा कारण है। अब ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हमें पहले से पता ना हो, लेकिन जब आईपीसीसी की रिपोर्ट इसको बोलती है तो भैया वो गारंटी के साथ बोलती है, एविडेंस के साथ बोलती है।
इन्होंने एक चीज़ और कही, इन्होंने कहा कि 1901 और 1971 के बीच में जो ओशन का लेवल जो का जो राइज है वो एक्चुअली उससे जितना हज़ार साल में हुआ था ना ओशन का लेवल इंक्रीज, वो इन पिछले 70 सालों में उन 1901 से लेकर 1970 तक जो है 3 गुना हो गया। और ये तो तब की बात है, आज तो आप इमेजिन ही नहीं कर सकते कितना ज़्यादा होगा। इन्होंने कुछ और हमें चेतावनी दी है। क्या चेतावनी दी है? इन्होंने कहा कि जो लो लाइंग एरिया है वहाँ पे फ्लड आया कर आएगा, कोस्टल इरोजन बहुत बड़े लेवल पे होगा, थर्मल एक्सपेंशन होगा, ड्रोट्स पड़ेंगे, हीट जो है हीट वेव चलेगी। हिमालय के बारे में कहा कि जो हिमालय के ग्लेशियर्स हैं वो मेल्ट होंगे, वाटर साइकिल पूरा डिस्टर्ब हो जाएगा, मानसून डिस्टर्ब हो जाएगा, फ्लड आएंगे। इन इंडिया के बारे में कुछ खास चीज़ें भी बोली हैं इसने। क्या कहा इंडिया के बारे में? हीट वेव चलेंगे भैया इंडिया में। मॉनसून के बारे में ये कहा कि जो हमारा पेनिनसुलर इंडिया है वहाँ पे मॉनसून स्ट्रोंग होगा, क्योंकि इंडियन ओशन गर्म होगा, ज़्यादा इवेपोरेशन होगा, तो वहाँ पे मॉनसून स्ट्रोंग होगा। हिमालय रीजन में क्या होगा, ज़्यादा फ्लड आएंगे, कुछ सालों तक फ्लड आएंगे, उसके बाद वहाँ पे ड्रोट्स आएंगे। तो ये कुछ चीज़ें उन्होंने इंडिया के बारे में भी बेसिकली बोली हुई है। उन्होंने ये भी कहा कि पैसिफिक ओशन और अटलांटिक ओशन के कंपैरिजन में इंडियन ओशन जो है थोड़ा सा ज़्यादा गर्म हो रहा है। अगर इन धरती को बचाना है तो जल्दी से जल्दी नेट ज़ीरो को अचीव करना पड़ेगा, ये भी उन्होंने कहा। फिर करंट सिनेरियो की बात उन्होंने वही बार बार घुमा फिरा के बात कही है, 2050 तक नेट ज़ीरो अचीव करो एंड ऑल that, वो हम लोग बाद में डिस्कस कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं सीधा। एमिशन गैप रिपोर्ट ये क्या है, देखिए क्या कहती है। तो कौन इसको रिलीज़ करता है पहले आपको वो पता होना चाहिए। United Nation Environment Programme UNEP इसको जो है रिलीज़ करता है। एमिशन गैप रिपोर्ट मतलब जो आपका टारगेट था और जो आप स्टेप ले रहे हो उसके बीच में कितना गैप है। एक तरीके से आप इसको भी कह सकते हो एमिशन गैप रिपोर्ट। दूसरी बात, the report in the annual series ये क्या कहता है, एमिशन गैप रिपोर्ट किसके बीच में gap, between where green house emission are predicted to be in 2030 and where they should be to avert the worst impact of the climate change. यानी कि 2030 तक आपने अपना जो भी टारगेट सेट किया था ग्रीन हाउस गैस को रिलीज करने का लिए, आप प्रेजेंट में उनको अचीव करने के लिए कितने स्टेप ले रहे हो, उसके बीच में जो गैप है वो एमिशन गैप रिपोर्ट है। और जितना वो गैप है उतने ज़्यादा और आपको स्टेप लेने की ज़रूरत है अगर आपको अपने टारगेट अचीव करने हैं तो।
ठीक है, और भी इन्होंने कई सारी बातें बोली। इन्होंने कहा कि भैया जितना मर्जी जोर लगा लीजिए, 2.7 डिग्री की जो वार्मिंग है आप उसको नहीं रोक सकते। ठीक है, इन्होंने एक पेंडेमिक के बारे में बड़ी अच्छी बात बोली। इन्होंने कहा कि पेंडेमिक के दौरान एक्चुअली जो कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन है वो five four, five point four percent कम हुआ, क्योंकि इंडस्ट्री बंद पड़ी थी, डिमांड थी नहीं, प्रोडक्शन कम हो रहा था। लेकिन इन्होंने ये भी कहा कि पेंडेमिक ओवर होने के बाद एकदम से जब सी ओ टू का प्रोडक्शन बढ़ेगा तो वो जितनी भी कसर थी ना वो सारी सारी कसर पूरी हो जाएगी, ये भी इन्होंने कहा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रोडक्शन गैप रिपोर्ट, इसको भी यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम ही इसको रिलीज करता है। ये क्या करता है? This report measures the gap between government's planned production of the fossil fuel and global production level consistent with the meeting of the Paris Agreement temperature limit. ठीक है, तो 20 हम लोगों ने पेरिस अग्रीमेंट जब किया था तो वहाँ पे हम लोगों ने कुछ अपने कमिटमेंट किया था कि हम लोग टेम्परेचर को 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड और 2 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे रखने की कोशिश करेंगे। तो जो हम लोगों ने वादा किया था उसके और सरकार जितना फॉसिल फ्यूल को प्रोड्यूस कर रही है उसके बीच में बेसिकली जो गैप है उसे प्रोडक्शन गैप कहा जाता है। ठीक है, इसने भी घुमा फिरा के वही बातें कही हैं कि नेट ज़ीरो को जो है टारगेट को जल्दी से जल्दी अचीव कीजिए, उसको रिकग्नाइज़ कीजिए, क्योंकि कुछ कंट्री ने बेसिकली इसको रिकग्नाइज़ नहीं किया था, जैसे इंडिया ने नहीं किया था। अब तो इंडिया ने कर लिया है, लेकिन जब ये रिपोर्ट आई थी इंडिया ने इसको, अ, जो है नहीं किया था। ठीक है, इनका कहना है कि 2030 तक जो ग्लोबल जो वर्ल्ड पावर्स हैं वो 110 ज़्यादा फॉसिल फ्यूल प्रोड्यूस करने वाली हैं। तो इसका मतलब आपका जो 2 डिग्री और 1.5 डिग्री का जो टारगेट है वो तो बड़ा मुश्किल से ही अचीव हो पाएगा, बेसिकली हो ही नहीं पाएगा, आप ये इतना भी कह सकते हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इत-, देखिए छोटी छोटी रिपोर्ट है, हर रिपोर्ट के बारे में दो-दो घंटे का लेक्चर करने की ज़रूरत नहीं होती है। कौन उसको इशू करता है, उसका एम क्या है, इतना करके जो है आप निकल लीजिए। एग्जाम के पर्सपेक्टिव से उतना ही आता है। W M O report on the terrestrial water storage, World Meteorological Organization, इसे हम लोग डब्ल्यू कहते हैं, इसने रिपोर्ट इशू की है टेरेस्ट्रियल वाटर स्टोरेज के ऊपर कि दुनिया में वाटर कहाँ कहाँ कितना स्टोरेज हो रहा है, बेसिकली वो इसका मतलब है, इसे वाटर स्टोरेज, अ, कहा जाता है। ठीक है, देखिए क्या कहता है, कहता है कि ओवरऑल जो टेरेस्ट्रियल वाटर स्टोरेज है वो ड्रॉप हुआ है, वो कम हुआ है।
हाँ, पिछले 20 सालों में हर साल 1 सेंटीमीटर पर ईयर जो स्टोरेज कैपेसिटी है वो कम हो रही है। और सबसे ज़्यादा जो लॉस हुआ है वो कहाँ हुआ है? अंटार्कटिका के अंदर और ग्रीनलैंड के अंदर, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी आइस मेल्ट हो गई, तो जो वाटर वहाँ पे स्टोर्ड था वो अभी उतना नहीं रहा। एक चीज़ आपको और यहाँ पे बताता चलूँ, इसने इंडिया के बारे में भी बहुत खास बात बोली है। इसने कहा अगर आप अंटार्कटिका को और ग्रीनलैंड को छोड़ दो तो इंडिया ऐसा कंट्री है जहां पे सबसे ज़्यादा वाटर लॉस हो रहा है, 2 सेंटीमीटर से लेके 4 सेंटीमीटर पर ईयर। और इंडिया में भी नॉर्थ इंडिया में सबसे ज़्यादा वाटर लॉस हो रहा है। तो अगर आप वाटर स्टोरेज की बात करो तो सबसे ज़्यादा वाटर कहाँ पाया जाता है? ओशियंस के अंदर पाया जाता है, 96.5%। ये तो हो गया ओशियंस में। 0.9% पाया जाता है सलाइन वाटर, जो कोस्टल एरियाज वगैरह में वो सब रहता है। 2.5% दुनिया में जो है फ्रेश वाटर है। इस 2.5% में से 68.7% वो कहाँ पे है? वो ग्लेशियर और आइस कैप्स में है। भैया बाद में तो कुछ बचा ही नहीं। 30% बचा वो ग्राउंड वाटर के लिए। ये 30% टोटल 30% नहीं है, ये 2.5 का 30% है। और 1.5% जो है वो सरफेस और अदर फ्रेश वाटर में, जैसे लेक में, रिवर्स वगैरह में वो पाया जाता है। और ये जो सरफेस पे वाटर पाया जाता है फ्रेश वाटर, इसका 70% मिलता है ग्राउंड आइस और परमाफ्रोस्ट, जैसे साइबेरिया वाले रीजन में या जो आ, बहुत हाई पीक्स पे जो माउंटेन में पाया जाता है। और इसी का 3% मिलता है एटमॉस्फेयर के अंदर, 2.6% मिलता है मार्शलैंड के अंदर, 0.49 मिलता है रिवर्स के अंदर। यहाँ से ऑलरेडी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है और आपके एनसीईआरटी में डायरेक्ट इसके बारे में सब कुछ लिखा हुआ है। ठीक है, आप एनसीईआरटी से भी पढ़ सकते हो, यहाँ से देखना है तो यहाँ से भी देख सकते हो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो टॉपिक है हमारे पास, छोटा सा टॉपिक है, क्या कहता है टॉपिक, कहाँ गया ये रहा। देखिए, bio monitoring using environmental DNA, बड़ी ही इंटरेस्टिंग और बड़ी ही ज़बरदस्त डिस्कवरी है ये। देखिए, अगर आपको बायोडाइवर्सिटी को मेज़र करना है तो उसका क्या तरीका होता है? सबसे बढ़िया, सबसे बढ़िया तरीका होता है कि आप एनिमल्स के डीएनए के सैंपल लीजिए और उसको मॉनिटर कीजिए। एक तरीका और होता है जो कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, जब भी एनिमल्स कहीं पे मूव करते हैं या कुछ भी करते हैं तो अपने डीएनए को वहाँ पे छोड़ देते हैं। जैसे उनकी स्किन हो गई, उनके बाल हो गए, दांत हो गए, इन सब के अंदर डीएनए होता है ना। तो हम लोग क्या करते हैं, हर एनिमल का डीएनए लेने के बजाय हम लोग वहाँ के सैंपल्स ले सकते हैं।
जैसे मान लो वहाँ पे कोई वाटर बॉडी है, तब वाटर का सैंपल लीजिए, उस वाटर के सैंपल को स्टडी कीजिए ना कि उसके अंदर वहाँ पे कितने डिफरेंट डीएनए हैं। जितने डिफरेंट डीएनए मतलब उतने ही डिफरेंट वहाँ पे ऑर्गेनिजम्स हैं, उतने ही डिफरेंट वहाँ पे जन, जानवर पाए जाते हैं, जंतु पाए जाते हैं। इसे कहा जाता है bio monitoring using environmental DNA. बहुत सेफ होता है और एक्यूरेट भी होता है और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है। लेबर भी बचती है, समय भी बचता है। इवन आप एयर का सैंपल भी ले सकते हो, एयर के अंदर भी डीएनए होते हैं, सोइल के अंदर भी डीएनए होते हैं, वाटर बॉडीज़ के अंदर भी डीएनए होते हैं। तो अगर आपको किसी जगह की बायोडाइवर्सिटी को मेज़र करना है तो आप वहाँ से डीएनए से मेज़र कर सकते हो, आसान है ना। और फ्यूचर में इसकी बहुत सारी एप्लीकेशन होने वाली है। एस्चुरी वाले रीजन में क्या क्या पाया जाता है, फ्रेश वाटर के अंदर क्या क्या पाया जाता है, उनकी सब की जो है जानकारी हमें मिल सकती है इस मेथड के थ्रू। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए। Kasturi Rangan committee on the Western Ghat. देखिए वेस्टर्न घाट बहुत ही इको सेंसिटिव है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी है और हॉटेस्ट हॉटेस्ट हॉटस्पॉट भी है। मतलब यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी काफ़ी अच्छी पाई जाती है, लेकिन 70% लॉस हो चुका है। तो उसके लिए हम लोगों ने पहले कमेटी बनाई थी जिसे कहा जाता है गदगिल कमेटी। गदगिल कमेटी ने 2011 के अंदर अपनी रिपोर्ट सबमिट किया था और गदगिल कमेटी के अंदर कुछ ऐसी बातें कही गई थी जिनको इंप्लीमेंट करना पॉसिबल नहीं है। गदगिल कमेटी ने कहा था कि सारे के सारे वेस्टर्न घाट को इको सेंसिटिव एरिया डिक्लेयर कर दिया जाए, यहाँ पे किसी तरह की भी कमर्शियल एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए। बहुत बड़ी बड़ी बातें उन्होंने कही थी जिसको आज के समय में like a developing country and all that हम लोग उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। गदगिल रिपोर्ट को स्टडी करने के लिए एक और रिपोर्ट हम लोगों ने बनाई, एक और कमेटी बनाई जिसे कहा गया कस्तूरी रंगन कमेटी रिपोर्ट। इसने भी अपनी रिपोर्ट जो है वो सबमिट करवाई और इस रिपोर्ट में जो है कुछ बातें कही गई जो कि गदगिल कमेटी से थोड़ा सा लीनियंट है, इतनी ज़्यादा सख्त नहीं है। इन्होंने क्या कहा, पहली बात इन्होंने ये कहा कि वेस्टर्न घाट के अंदर माइनिंग, क्वेरिंग और सैंड माइनिंग को बैन किया जाए, कोई भी थर्मल पावर प्लांट वहां पे नहीं लगाया जाए। हाइड्रो पावर प्लांट आप लगा सकते हो with some terms and conditions, कोई भी पॉल्यूटिंग इंडस्ट्री वहां पे ना लगाई जाए, ठीक है। टाउनशिप वगैरह जो रेजिडेंशियल एरिया होते हैं वो भी नहीं लगाए जाएं। कुछ कुछ चीज़ें उन्होंने वहाँ पे बोली हैं।
हालांकि गदगिल वाल से थोड़ा लीनियंट है, लेकिन इसके अंदर भी ठीक ठाक प्रोविज़न कहे गए हैं। वेस्टर्न घाट की इंपॉर्टेंस आपको बताने की जरूरत नहीं, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, हॉटेस्ट हॉटस्पॉट है, बहुत सारे टाइगर रिजर्व और बायोस्फीयर रिजर्व यहाँ पे पाए जाते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा सेंसिटिव है। लेकिन डेवलपमेंट हम लोगों को करना मजबूरी होती है। रोड्स यहाँ पे निकाले जाते हैं, इंडस्ट्री यहाँ पे की जाती है, जिसकी वजह से वेस्टर्न घाट काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रॉय हो रहा है, तो उसको प्रोटेक्ट करना है। National mission for clean Ganga, आ, ये तो आप बहुत सालों से टॉपिक कर ही रहे होंगे, इसमें नया वैसे कुछ है नहीं, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, हर साल जो है गंगा उत्सव मनाते हैं। और इस बार गंगा उत्सव पे कुछ ऐसा किया गया जिसको गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड के अंदर जगह मिली। एक्चुअली हुआ ये कि सरकार ने बोला था लोगों को कि वो गंगा को लेके कुछ पोएम लिखें, कोई डायलॉग लिखें, कोई पोएम लिखें, कुछ ना कुछ लिखें और उसकी फ़ोटो क्लिक करके हमारे फेसबुक पेज पे डालें। तो लाखों की संख्या में वो लोगों ने वो किया और जिसको बना, जिससे हम लोगों ने बना लिया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड। ठीक है, national mission for clean Ganga, इसके बारे में थोड़ा आपको पता होना चाहिए। देखिए, पहले हमारे पास एक बॉडी हुआ करती थी जिसे कहा जाता था national Ganga river basin authority. ये पहले कांग्रेस की सरकार में हुआ करती थी। तो जब ये बीजेपी की सरकार आई तो इन्होंने जब नमामि गंगे प्रोग्राम हम लोगों ने चलाया 2016 के अंदर, तो हम लोगों ने इस बॉडी को रिप्लेस कर दिया एक नई बॉडी से, जिसका नाम हम लोगों ने रखा नेशनल गंगा काउंसिल। ठीक है, और इस मिशन को जो इम्प्लीमेंट करते हैं वो है national mission for the clean Ganga. ये इसकी इम्प्लीमेंटेशन वाली बॉडी है जिसको इम्प्लीमेंट करती है, और इसी के तहत ये जो गंगा उत्सव मनाया जाता है, क्योंकि इससे लोगों को अवेयरनेस मिलता है कि गंगा को प्रोटेक्ट करना है, उसकी इंपॉर्टेंस पता चलती है। और गंगा के बारे में आपको कुछ खास बताने की ज़रूरत नहीं है। गंगा जो है वो थर्ड लार्जेस्ट रिवर है वर्ल्ड की बाय वाटर डिस्चार्ज, और ये सुंदरबन डेल्टा जो है लार्जेस्ट डेल्टा है, वर्ल्ड हेरिटेज यूनेस्को साइट भी है, वो 1997 में डिक्लेयर किया गया था। गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरीज वगैरह वो आपका जियोग्राफी का बेसिकली स्टैटिक पोर्शन हो जाता है। ओशन क्लीनअप, ठीक है, क्या है पूरा मामला देखिए। ओशन क्लीनअप जो है वो नीदरलैंड बेस्ड एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, जिनका काम है कि वो ओशंस को जो है साफ़ करेंगे। और हमारे ओशंस के अंदर बेसिकली दो जगह ऐसी मिलती हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा गार्बेज होता है। एक हमारे पास वेस्टर्न गार्बेज पैच है और एक हमारे पास ईस्टर्न गार्बेज पैच है। अगर आप चाहो तो आपको मैं दिखा सकता हूँ। ये देखिए, ये है वेस्टर्न गार्बेज पैच, ये है ईस्टर्न गार्बेज, ये कितना सारा गार्बेज है यहाँ पे। तो ये जो कंपनी है बेसिकली जो नीदरलैंड बेस्ड है, ठीक है, इन्होंने ये प्रोग्राम चलाया है ओशन क्लीन अप। तो ये इनको साफ़ करने वाले हैं और इसमें कुछ खास करने के लायक है नहीं। तो दो पैच हैं, पूछ सकते हैं आपसे एग्जाम में कहीं कहाँ पे मिलते हैं। पहला जो पैच है वो कैलिफोर्निया के पास में पाया जाता है, दूसरा जो पैच है वो जापान के पास में पाया जाता है। ये बस आपसे वो पूछ सकते हैं और एग्जाम में और कुछ खास यहाँ पे है नहीं। आ, Kawal tiger reserve, tiger reserve ये कहाँ पे पाया जाता है? ये है दोस्तों तेलंगाना के अंदर। यहाँ पे उन्होंने प्रोग्राम लॉन्च किया था जिसके लिए न्यूज़ में था, द हिंदू में भी आर्टिकल आया था। प्रोग्राम था बर्ड वॉक। तो यहाँ से देश भर में फोटोग्राफर्स और जो जो नेचर एंथुजियास्ट होते हैं, जो बर्ड वॉचर्स होते हैं, उनको बुलाया गया था बेसिकली, और उनको थोड़ा बहुत ट्रेनिंग दिया गया, उनको यहाँ पे घुमाया फिराया गया। तो उसे जो है इसीलिए कावल टाइगर रिजर्व जो है वो न्यूज़ में था। ठीक है, इससे ज़्यादा और कुछ करने का आपको ज़रूरत है नहीं, इतना आपके लिए काफ़ी है। और यहाँ पे टीक के जो है फॉरेस्ट पाए जाते हैं, बहुत बढ़िया। इंदौर जो है वर्ल्ड इंडिया का पहला वाटर प्लस सिटी बन गया है। इसका मतलब ये है कि इंदौर जितना ज़्यादा पानी हम लोग घरों में यूज़ करते हैं उसी को हम लोग ट्रीट भी करते हैं। मतलब रिवर वगैरह में जाने से पहले हंड्रेड परसेंट वाटर को ट्रीट किया जाता है। ठीक है, इसीलिए जो है इसको फर्स्ट वाटर सरप्लस सिटी कहा गया है। वैसे ही इंदौर वो जो है क्लीनेस्ट सिटी का भी अवार्ड उसको मिल चुका है स्वच्छ स्वच्छ सर्वेक्षण मिशन के तहत 2021 में। तो क्लीनेस्ट क्लीनेस्ट सिटी तो पहले ही था, अभी वो वाटर सरप्लस भी बन गया है। छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। Swastik technology for the disinfecting water, क्या है इसका मतलब? देखिए, safe water and the sustainable technology initiative from the Indian knowledge base. इसमें यह है कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी और हमारी जो कन्वेंशनल ट्रेडिशनल नॉलेज है उन दोनों का यूज़ किया जाता है जिससे पानी की क्वालिटी को इम्प्रूव किया जा सकता है। जैसे पहले तो लोग घड़ों का यूज़ करते थे, घड़े घड़े में थोड़े मिट्टी विट्टी डाल देते थे, उससे पानी साफ़ हो जाता था, है ना। आ, आ, जो है कुछ नीम के पत्ते डाल देते थे उसमें, तो जो बैक्टीरिया वगैरह है वो मर जाते थे। आजकल हम लोग जो है आरओ का यूज़ करते हैं, मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, लेकिन दोनों के अपने फ़ायदे हैं, दोनों के अपने नुकसान हैं। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, दोनों टेक्नोलॉजी को मिक्स करके जो है क्लीन वाटर जो है हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं। उसी टेक्नोलॉजी का नाम है स्वास्तिक टेक्नोलॉजी। ठीक है, डिसइंफेक्टिंग वाटर करने के लिए। बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी अमेंडमेंट एक्ट 2021 किया गया। आ, जो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट के में जो है कुछ चेंजेस किए गए। क्या चेंजेस हैं? सबसे बड़ा जो चेंज यहाँ पे किया गया वो किया गया आयुष को लेके। ठीक है, आयुष मतलब जैसे हमारे पास आ, आ, यूनानी, सिद्धा, आयुर्वेद है ना, वो उनको सबको लोग हम लोग बोलते हैं यहाँ पे। तो होम्योपैथी, तो उनको लेके हम लोगों ने यहाँ पे चेंज किया। एक्चुअली जो इनको प्रैक्टिस करते हैं, जो प्रैक्टिशनर्स होते हैं, जो आयुष वाले, उन्होंने सरकार से कहा था कि आप कुछ ऐसा कीजिए हमारे लिए कि हम लोगों को जल्दी हम लोगों को जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा इलाज दे सकें और हमसे बहुत ज़्यादा प्रूफ भी ना मांगा जाए।
हाँ, इसका इफ, कितना इफेक्टिव होगा। देखिए जो आयुष वाली टेक्नोलॉजी होती है ना, कोई बहुत ज़्यादा साइंस बेस्ड नहीं होती है, ये एप्लीकेशन बेस्ड होती हैं। हजारों सालों से इनको अप्लाई किया जाता है और फिर इनका बेनिफिट देखा जाता है। ये कोई से लेबोरेटरी के अंदर नहीं होता है। तो इनको लेके जो है कुछ ना कुछ चेंजेस किए गए हैं। तो बिल ने क्या प्रपोज किया है, to exempt AYUSH practitioners from intimate from intimating biodiversity board for accessing the biological source of the knowledge. तो उनको हर बार जब किसी नॉलेज को एक्सेस करना होगा तो बोर्ड की परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इससे जो है रिसर्च वो फास्ट पेस हो जाएगा और जो है वो आ, जो है डीक्रिमिनलाइज सर्टेन ऑफेंसेस। तो जो आयुष वगैरह के अंदर कोई चीज़ें कर दी जाती हैं उसको अभी डीक्रिमिनलाइज यहाँ पे किया जाएगा। और तो इसके अंदर कुछ खास था नहीं। बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 था, उसको हम लोगों ने अमेंड किया क्योंकि पुराना हो गया और लगातार डिमांड आ रही थी। 2000 के दो के बारे में आपको पढ़ना है तो आप देख सकते हो। जो बायोडाइवर्सिटी एक्ट 2002 है हमारा 2002, उसका मेन पर्पज़ क्या था? उसका मेन पर्पज़ था कि नॉलेज को फेयर तरीके से यूज़ करना है, और अगर वो नॉलेज को हम लोग यूज़ करके कुछ प्रॉफिट कमाते हैं तो वो इक्विटेबल होना चाहिए और सभी जो लोकल ट्रेडिशनल नॉलेज है उसको भी बेनिफिट होना चाहिए। बेसिकली बायोपायरेसी को रोकने के लिए वो चलाया गया था। बायोपायरेसी का मतलब ये होता है, जैसे आपको एग्जांपल दूं, जैसे कोई यूएसए की कंपनी है, उसने क्या किया, हल्दी जिसे टर्मरिक कहते हैं, हल्दी को पेटेंट करवा लिया कि हल्दी जो है वो पेन किलर है। अरे भैया, इंडिया में तो हल्दी हज़ारों सालों से यूज़ की जा रही है, दूध में मिला के पियो ताकत आती है, कमजोरी दूर हो जाती है। आपने उसमें क्या किया? इसे कहा जाता है बायोपायरेसी, जब आपके ट्रेडिशनल नॉलेज को चोरी कर लिया जाता है। चलो चोरी तो आपने कर लिया, कम से कम हमें बेनिफिट तो दो, बेनिफिट भी नहीं दिया जाता। तो ये बायोपायरेसी ना हो, इसके लिए हम लोगों ने बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002 बनाया था। और यहाँ पे तीन लेवल पे इसको जो है इंप्लीमेंट किया जाता है। नेशनल लेवल पे national biodiversity authority, state level पे स्टेट बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी और डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी। तो अगर कोई साइंटिस्ट अगर वो रिसर्च करना चाहता है इंडिया की बायोडाइवर्सिटी के ऊपर, तो पहले उनको यहाँ से परमिशन लेनी पड़ती है, अपना पर्पस बताना पड़ता है, कहाँ कहाँ आप विजिट करोगे वो सब बताना पड़ता है, तब जाके आप जो है जा सकते हो। ठीक है, वो यहाँ पे जो है पूरा बात कही है। Recently there has been a change in the IUCN status in the five bird species. तो ये पांच बर्ड स्पीसीज हैं, इनके स्टेटस को चेंज कर दिया गया है। ठीक है, जैसे आईयूसीएन, जैसे जो है फिन वीवर है, पहले आईयूसीएन का स्टेटस एंडेंजर्ड हुआ, एंडेंजर्ड कर दिया गया है, पहले वल्नरेबल हुआ करता था। लेसर फ्लोरिकन है, पहले ये एंडेंजर्ड हुआ करता था, अब ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड हो गया। ये इसके बारे में आपको पता होना चाहिए क्योंकि क्रिटिकली एंडेंजर्ड हुआ है। तो जो क्रिटिकली एंडेंजर्ड हुए हैं ना, वो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नॉर्मल वाले आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये आप ज़रूर पढ़ें लेसर फ्लोरिकन के बारे में, एग्जाम में डेफिनेटली यहाँ से सवाल आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं छोटे दोस्तों। अगला जो छोटा सा टॉपिक हमारे सामने है वो ये है conservation assured tiger standard CATS जिसको बोला जाता है। ये पूरा मामला क्या है?
एक्चुअली ग्लोबल टाइगर डे जब मनाया गया तो उसमें जो है ministry of environment forest climate change ने अनाउंसमेंट किया कि इंडिया के जो 14 टाइगर रिजर्व हैं उनको कैट्स का स्टेटस दिया गया। और कैट्स का स्टेटस उसको दिया जाता है जो अपने वहाँ पे सबसे ज़्यादा सबसे बढ़िया स्टेप लेते हैं टाइगर को कंजर्व करने के लिए। ठीक है, कौन कौन से टाइगर रिजर्व हैं उसकी लोकेशन भी आपको, मतलब उसके नाम आपको यहाँ पे बताए गए हैं। कैट्स के बारे में थोड़ा आपको पढ़ना है तो वो भी आप पढ़ सकते हो। इसको 2013 में लॉन्च किया गया था बेसिकली ग्लोबल टाइगर फोरम और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया ने मिलके इसको किया था। ठीक है, दुनिया भर में 125 साइट्स को आइडेंटिफाई किया जिसमें से 94 इंडिया के अंदर ही पाई जाती हैं। आगे बढ़ते हैं, इंडियन टाइगर के बारे में थोड़ा आपको पढ़ना है तो आप उसकी जानकारी भी यहाँ से ले सकते हो आराम से, कोई बड़ी बात नहीं है। ठीक है, चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। World's first five country biosphere reserve, दुनिया का एकमात्र ऐसा बायोस्फीयर रिजर्व बनाया है जिसके अंदर पांच कंट्री इन्वॉल्व हैं भैया, पांच कंट्री इन्वॉल्व हैं। कौन कौन सी कंट्री हैं? ऑस्ट्रिया, स्लोवेनिया, क्रोएशिया, हंगरी और साइबेरिया। बस ये आपको पता होना चाहिए। और ये बायोस्फीयर रिजर्व डिक्लेयर कौन करता है? यूनेस्को के द्वारा किया जाता है। ठीक है, तो ये देखिए आप यहाँ पे, ये आपका सर्बिया है, हंगरी है, क्रोएशिया है, स्लोवानिया है और आपका ऑस्ट्रिया है। ये पांच कंट्री के बीच में जो जगह दिख रही है ना आपको, ये बायोस्फीयर रिजर्व है। ठीक है, कई सारे बड़े बड़े फ्लोरा फोना यहाँ पे पाए जाते हैं, कुछ के नाम यहाँ पे दिए हुए हैं, आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो। बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में जो एक प्रोग्राम होता है मैप, जिसको बोलते हैं man and biosphere reserve. Biosphere reserve को डिक्लेयर करने का पर्पज़ क्या होता है? इसका पर्पज़ होता है कि जो वहाँ की बायोडाइवर्सिटी है और जो वहाँ की लोकल कम्युनिटी है, दोनों आपस में बढ़िया से रहें और आपस में मिल बैठ के बात करें, काम करें और एक दूसरे की डेवलपमेंट में सहायता करें। तो लोकल कम्युनिटी वो बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करेगी और जो वहाँ की बायोडाइवर्सिटी है, इकोसिस्टम है, वो लोकल लोगों को सर्विस प्रोवाइड कराए, है ना, जैसे टिम्बर प्रोवाइड कराते हैं या जो जो फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते हैं, वो सारी सारी चीज़ें। तो ये यूनेस्को बेसिकली उसको करता है और यूनेस्को के इस प्रोग्राम के तहत इंडिया में 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं। सबके नाम और सबकी लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। कोरिंगा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे पाई जाती है, बस ये आपको पता होना चाहिए। देखिए यहाँ पे हमारी रिवर आती है जिसका नाम है गोदावरी रिवर, और यहीं पे एक और रिवर आती है जिसका नाम है, एक्चुअली इसको कहा जाता है काकीनाडा बे। और काकीनाडा बे में जहाँ पे गोदावरी रिवर का डेल्टा है, इसके आसपास हमारा मिलता है Coringa wildlife sanctuary. Coringa wildlife sanctuary के अंदर भी एक्चुअली जो हमारे ओलिव रिडले टर्टल होते हैं वो आते हैं और नेस्टिंग करते हैं, इसीलिए इसको डिक्लेयर कर दिया गया इको सेंसिटिव जोन, मतलब यहाँ पे कोई भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी वगैरह नहीं हो सकती। ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है, बस इससे ज़्यादा और कुछ करने का यहाँ पे है नहीं। गोदावरी के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ना है तो वो ऐसे हम लोगों ने यहाँ पे अलग से दिया हुआ है। ठीक है, चलिए दोस्तों, लेकिन अभी तक इसको रामसर साइट डिक्लेयर नहीं किया गया है। हालांकि रामसर साइट के सारे के सारे क्राइटेरिया को ये फुलफिल करता है।
परम्बिकुलम टाइगर रिजर्व ये भी थोड़ा सा न्यूज़ में था। क्यों था? क्योंकि यहाँ पे जो है रिवर जो है यहाँ पे जो है परम्बिकुलम और शोलयार और थेक्कड़ी फॉरेस्ट हैं, इनको एवरग्रीन जो फॉरेस्ट थे और मॉइस्ट फॉरेस्ट ड्राई डेसिडियस सब तरह के यहाँ पे ये डेसिडियस पाए जाते हैं। और एक्चुअली यहाँ पे क्या हुआ कि पेंडेमिक के दौरान इसको बंद कर दिया गया था, जिसकी वजह से यहाँ पे लार्ज स्केल पोचिंग हो रहा था। अभी जब पेंडेमिक के दोबारा इसको ओपन किया गया है तो एकदम से बहुत ज़्यादा टूरिस्ट यहाँ पे आ गए और जिसकी वजह से ये थोड़ा सा न्यूज़ में था, क्योंकि सरकार ने नंबर ऑफ टूरिस्ट के ऊपर यहाँ पे थोड़ा सा कंट्रोल करने के लिए बात कही थी। और ये जो परम्बिकुलम एक्चुअली जो हमारा टाइगर रिजर्व है, यहाँ पे जो है क्या क्या मिलता है, लायन टेल्ड मकाक, नीलगिरी ताड़, लेपर्ड, वाइल्ड बोर, बहुत कुछ भैया यहाँ पे पाया जाता है। ठीक है, कोई खास नहीं है, इन्फॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, हल्का फुल्का। बक्सा टाइगर रिजर्व ये न्यूज़ में था क्योंकि बक्सा टाइगर रिजर्व में तेईस साल के बाद टाइगर देखा गया। भैया तेईस साल से वहाँ पे टाइगर ही नहीं था और इसीलिए बक्सा टाइगर रिजर्व है थोड़ा सा न्यूज़ में है। कहाँ पाया जाता है, इसकी लोकेशन क्या है वो आपको पता होना चाहिए। वेस्ट बंगाल के अंदर पाया जाता है, पहली बात तो ये। वेस्ट बंगाल में जो जो जलाय जो जलपाईगुड़ी डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ पे पाया जाता है। और लोकेशन आपको दिखा देता हूँ, देखिए ये है आपका बक्सा, इसके ईस्ट में मिलता है मानस और ये है हमारा भूटान और यहाँ पे मिलता है Phibsoo. Phibsoo actually wild life जो सेंचुरी है भूटान के अंदर, वो इसकी कंटिन्यूटी है। ठीक है, बक्सा एक तरफ है, मानस एक तरफ है, ये आपको जो है इसके बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, और तराई रीजन में पाया जाता है, एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन आपको वैसे बता देता हूँ। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों बक्सा के बाद। और यहाँ पे एक बहुत ही खास क्रेन पाई जाती है, ये देखिए, जिसे कहा जाता है ब्लैक नेक्ड क्रे। बक्सा के लिए काफ़ी फेमस है ये। ठीक है, अगर एग्जाम में पूछ लिए तो आप इसको यहाँ पे बता सकते हो। डुगोंग के बारे में रिसेंटली तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने जो है आ, इंडिया अनाउंस किया है India's first conservation reserve for the dugong in the Palk Bay. Dugong basically एक, एक सी काउ के जैसा होता है, सी काउ। इसकी पिक्चर अगर आपको मैं दिखाऊं तो मैंने कहीं तो शायद डाला था इसका पिक्चर, आ, ये रहा इसका, देखिए ये है डुगोंग। ठीक है, यूपीएससी में ऑलरेडी डुगोंग को लेके सवाल पूछा जा चुका है। और क्या कहता है देखिए, पहले तो आपको तमिलनाडु वाली न्यूज़ पता होनी चाहिए। डॉल्फिन जैसा थोड़ा थोड़ा डॉल्फिन लाइक होता है, इसकी टेल होती है, ठीक है, इसका सेवेंटी ईयर्स का लाइफ स्पैन होता है। और जो है दो ढाई साल से चार सात आठ साल के अंदर जो है ये जो फीमेल है वो ब्रीडिंग करती हैं। अट्ठारह महीने तक का जो है जेस्टेशन पीरियड होता है। थोड़ा थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपको डोगों के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि यूपीएससी में तो ऑलरेडी डोगों के बारे में सवाल आ ही चुका है। और क्या कहता है, ये सी ग्रास को जो है कंज्यूम करता है।
थ्रेट आप इसके यहाँ पे देख सकते हो। कंजर्वेशन मेजर की बात करें तो 2008 में इंडिया ने साइन किया था कि यूनाइटेड नेशन Environment प्रोग्राम का जो कंजर्वेशन का माइग्रेटरी स्पीसीज है, क्योंकि ये भी खुद माइग्रेटरी स्पीसीज है। अंडमान निकोबार का जो है ये स्टेट एनिमल है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए बस, और इसमें कुछ खास है नहीं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। मलायन जायंट स्क्विरल जो है first of its kind study by the zoological national park has projected that the number of the Malayan, अभी उन्होंने कुछ रिपोर्ट इशू किया होगा जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने, तो इन्होंने कहा है कि जो इंडिया में आ, ये जो पाई जाती है मलायन जायंट स्क्विरल, ये भैया 2050 तक 95 90 परसेंट जो है पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी बिल्कुल। तो उन्होंने ये कहा है। तो दुनिया के सबसे लार्जेस्ट स्क्विरल्स में से जो है ये पाई जाती है। ये फ्लाइंग स्क्विरल नहीं है, फ्लाइंग स्क्विरल अलग होती है, ठीक है। कहाँ पाई जाती है? सिक्किम, आसाम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय वगैरह के अंदर ये पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं, देखिए बरैम्बरेटेनेसिस ये क्या है? ये एक तरह का मोस है। कहाँ पाया जाता है? अंटार्कटिका के अंदर पाया जाता है। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इंडिया के साइंटिस्ट ने इसको डिस्कवर किया है। तो 1984 में एक्चुअली हम लोगों ने पहला स्टेशन वहाँ पे अंटार्कटिका में डाला था। और हमारे पास वहाँ पे एक्चुअली दो स्टेशन है, एक का नाम मैत्री है, एक का नाम जो है थोड़ा मेरे ध्यान नहीं, मैत्री है और एक हिमाद्री तो आर्कटिक में है। खैर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि दूसरे का नाम क्या है मैत्री के अलावा। तब से लेके अभी तक हम लोगों ने वहाँ पे कुछ भी नया डिस्कवर नहीं किया था। पहली बार हम लोगों ने वहाँ पे एक नए मोस को डिक्लेयर एक्चुअली डिस्कवर किया है। अगली न्यूज़ है छोटी सी, वो है पायरोस्त्रिया लीजिया के बारे में है। ये एक्चुअली एक कॉफ़ी टाइप का प्लांट होता है जिसको अभी हम लोगों ने डिस्कवर किया है कहाँ पे? अंडमान निकोबार के अंदर, ठीक है। पंद्रह मीटर का ये टोल होता है, ठीक है। आईयूसीएन स्टेटस में जो है क्रिटिकली एंडेंजर्ड होता है। पहले कहाँ पे पाया जाता है? पहले जो है जैसे जारवा और चिड़िया टोपू फॉरेस्ट वगैरह में वहाँ पाया जाता है। मेडागास्कर में भी अच्छा खासा ये पाया जाता है, लेकिन ये क्रिटिकली एंडेंजर्ड होता है, ठीक है। नाम थोड़ा ध्यान रखो, ये बस आपने ध्यान रखना है। कॉफ़ी जैसा, कॉफ़ी फैमिली से बेसिकली बिलोंग करता है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। वाइट चीक्ड मकाक बड़ा ही खूबसूरत है दिखने में भी, लेकिन इसकी खास बात क्या है कि इसको भैया अरुणाचल प्रदेश के अंदर देखा गया। पहले इसको कभी अरुणाचल प्रदेश के अंदर नहीं देखा गया था, ठीक है, बस इसीलिए थोड़ा सा न्यूज़ में था। और इसको actually wild life protection act के अंदर भी रिकॉग्नाइज नहीं किया गया है, लेकिन डेफिनेटली जब भी इस एक्ट को एक्ट फ्यूचर में अमेंडमेंट किया जाएगा तो इसको ज़रूर यहाँ पे ऐड किया जाएगा, क्योंकि अभी तक हमें पता ही नहीं था कि अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। ये सिर्फ चाइना के अंदर पहले देखा गया था, तो अभी मिला है तो इसको हम लोग ऐड कर सकते हैं फ्यूचर में। काजीरंगा नेशनल पार्क एक नेट कार्बन एमिटर, तो एक रिपोर्ट आई थी जिसमें कहा गया था कि काजीरंगा नेशनल पार्क जो है ज़्यादा सी ओ टू रिलीज करता है जितनी वो एब्जॉर्ब करता है। उसका रीज़न है वहाँ पे पाए जाने वाले बैक्टीरिया, जो कि जो है रेस्पिरेशन करते हैं और CO2 को प्रोड्यूस करते हैं। ये वहाँ पे सबसे बड़ा कारण वहाँ पे बताया गया था, ठीक है। और उसके अलावा जो वहाँ पे डेसिडियस फॉरेस्ट होते हैं उनकी कैपेसिटी वैसे भी कंपैरेटिवली कम होती है एवरग्रीन फॉरेस्ट के कंपैरिजन में। काजीरंगा नेशनल पार्क जो है वो एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, यूनेस्को द्वारा डिक्लेयर किया गया था 1985 में। और यहाँ पे जो है एक टाइगर रिजर्व भी है और बर्ड एरिया भी इसको डिक्लेयर किया गया है। वन ऑन राइनोज के लिए काफ़ी फेमस है, इसको मैं तो आपको बताने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। इररिकवरेबल कार्बन के बारे में ज्योग्राफी वाली वीडियोस में ऑलरेडी हम लोग बात कर चुके हैं, तो दोबारा बात करने का कोई मतलब नहीं है। दोस्तों इररिकवरेबल कार्बन का मतलब ये होता है कि जो हमारे फॉरेस्ट होते हैं वो बहुत बड़ी मात्रा में कार्बन को स्टोर करते हैं, जैसे अमेज़न के जंगल हो गए, साइबेरिया के जंगल हो गए, कोंगो के जंगल हो गए। तो ये कहा गया कि ये इतनी मात्रा में कार्बन स्टोर करते हैं, अगर बाई चांस इस इन फॉरेस्ट को हम लोगों ने रिमूव कर दिया तो उस कार्बन को रिकवर करना लगभग इम्पॉसिबल होगा। इसीलिए इन फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, इनको मैनेज करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबल हैं, ठीक है। कुछ लोकेशन आपको दिखा सकता हूँ मैं। देखिए ये आपकी जो है कोंगो हो गया, ये आपका अमेज़न फॉरेस्ट हो गए, ये आपके साइबेरियन फॉरेस्ट हो गए, और ये आपके जो है बोरियल फॉरेस्ट हो गए कनाडा में। बहुत इंपॉर्टेंट है ये हमारे इकोसिस्टम के लिए, क्योंकि बहुत सारे CO2 को ये एब्जॉर्ब करके रखते हैं और बहुत सेंसिटिव भी हैं, ठीक है। यही बस इन्होंने कुछ बातें यहाँ पे बोली हैं। आगे बढ़ते हैं, सुल्तानपुर नेशनल पार्क कहाँ पे है? हरियाणा के अंदर है और इसको अभी अभी रामसर साइट भी डिक्लेयर किया गया है, ये भी आपको पता होगा। एक्चुअली इसके बीच में एक लेक पाई जाती है, उस लेक को रामसर साइट डिक्लेयर किया गया है, ठीक है। और इसीलिए बेसिकली ये न्यूज़ में भी था। न्यूज़ में इसीलिए भी है क्योंकि हरियाणा की सरकार ने यहाँ पे होम स्टे अलाउ कर दिए हैं, मतलब टूरिस्ट लोग अब वहाँ पे कुछ होटल वगैरह बनने लगेंगे तो आप वहाँ पे जाकर आराम से रुक सकते हो। और ये काफ़ी फेमस है बर्ड वॉचर्स के लिए, तो जिसको बर्ड वगैरह देखने का शौक है तो आप आराम से यहाँ पे जाके साथ जा सकते हो। एक और न्यूज़ हरियाणा से ही आती है, बसाई वेटलैंड। ये वेटलैंड को आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हो, गुड़गांव में पाई जाती है। तो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स यहाँ पे बना दी गई, जिसकी वजह से इस वेटलैंड का इंक्रोचमेंट हो गया और इसको काफ़ी खतरा है। तो कई सारी रिपोर्ट सामने आई जिसमें कहा गया कि 40-60% ये पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुकी है, ख़त्म हो चुकी है। आ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक बसाई वेटलैंड को हरियाणा के सरकार ने प्रोटेक्टेड एरिया डिक्लेयर नहीं किया, इसको आइडेंटिफाई नहीं किया। लेकिन जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है बर्ड लाइफ इंटरनेशनल, और ये IUCN का पार्टनर भी है, इसने इसको इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया डिक्लेयर किया हुआ है। कहाँ पे पाया जाता है? जो साहिबी रिवर है, ठीक है, और जो कि यमुना की ट्रिब्यूटरी है, उस वो जो है यहाँ पे पानी सप्लाई करती है, जो कि अरावली हिल्स राजस्थान से ओरिजिनेट होती है। ये एक चीज़ें हम लोग ज्योग्राफी में भी अच्छी खासी तरीके से कर चुके हैं, तो नया इसमें कुछ है नहीं।
पोचमपल्ली के बारे में भी ऑलरेडी हम लोग ज्योग्राफी में कर चुके हैं। देखो दोस्तों, पोचमपल्ली जो है वो तेलंगाना में पाया जाना वाला एक विलेज है और इस विलेज को अभी यूनाइटेड नेशन की एक एजेंसी है जिसका नाम होता है United Nation World Tourism Organization, इसको बेस्ट टूरिज्म वर्ल्ड जो है विलेज डिक्लेयर किया गया है। बेस्ट टूरिज्म विलेज दिखने में ही कितना खूबसूरत है। और पोचमपल्ली ऐसा नहीं है कि इससे पहले फेमस नहीं था, इससे पहले भी फेमस था। ये this is one of the silk city in India, one of the silk city in India. और सिर्फ इतना ही नहीं, एक चीज़ और, एक चीज़ के लिए और फेमस है ये। इंडिया में जो भूदान मूवमेंट चली थी वो सबसे पहले यहीं चलाई गई थी, ठीक है, 1951 के अंदर। थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन ये भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे जो सिल्क बनाने की टेक्नोलॉजी यूज़ की जाती है और उसको जो है यहाँ पे जियोग्राफिकल इंडिकेटर का स्टेटस भी मिल गया है। और उस स्पेशल तरीके का नाम, जो स्टाइल यहाँ पे होता है सिल्क बनाने के लिए, उसका नाम होता है इकत। तो दो चार इन्फॉर्मेशन आपको थोड़ा पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, लास्ट टॉपिक है ये आज का, श्रीनगर। श्रीनगर को भी बेसिकली डिक्लेयर किया गया है यूनाइटेड नेशन क्रिएटिव, इसको क्रिएटिव सिटी का दर्जा दिया गया है श्रीनगर को। किसमें दिया गया है? क्राफ्ट में। और इंडिया में पहले भी कई सारी सिटीज़ को दिया जा चुका है, ऐसी बात नहीं है। और एक्चुअली सात कैटेगरी ऐसी होती हैं जिसमें क्रिएटिव सिटी का दर्जा दिया जाता है, जैसे फिल्म हो गया, आपका क्राफ्ट होता है, आपका गैस्ट्रोनॉमी होता है, फोक आर्ट होता है, लिटरेचर होता है, म्यूज़िक होता है। तो जैसे मुंबई को फिल्म वाली कैटेगरी में दिया गया है, याद है कि डिटेल दिखा भी होगा, हाँ, मुंबई को फिल्म में दिया गया, हैदराबादी को गैस्ट्रोनॉमी में दिया गया, जयपुर को क्राफ्ट में दिया गया, और कश्मीर को भी क्राफ्ट और फोक आर्ट में दिया गया है। बनारस को जो है म्यूज़िक में दिया गया है, चेन्नई को creative city of the music उसको भी दिया गया है। तो पहले भी इंडिया की कई सारी सिटीज़ को मिल चुका है, इसमें अभी श्रीनगर का नाम भी ऐड हो गया है। एक्चुअली जो सरकार है उसने कश्मीर और ग्वालियर दोनों सिटीज़ का नाम भेजा था, लेकिन ग्वालियर को फ़िलहाल नहीं डाला गया है। हो सकता है फ्यूचर में इसको जो है जो है उसको डाल दिया जाए, ऐसी भी पॉसिबिलिटी है। तो दोस्तों यही है हमारे टोटल Environment के current affairs, जो कि काफ़ी डिटेल में हम लोगों ने करे और I hope आपको समझ में आया होगा। कुछ चीज़ें इसमें आपको ऐसा लगा कल्चर की भी हैं, कोई बात नहीं, दो तीन पॉइंट ऐसे हो सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हम लोगों ने काफ़ी डिटेल में करने की कोशिश की है। कई टॉपिक ऐसे रहे होंगे जो ज्योग्राफी में हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, तो उसको बहुत ज़्यादा डिटेल में करने का यहाँ पे कोई फ़ायदा था नहीं, लेकिन कंटेंट आपको पूरा मिल गया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जब लिंक पे जाओगे उस पर क्लिक कर सकते हो, इस डॉक्यूमेंट को डाउनलोड कर सकते हो। सिर्फ डॉक्यूमेंट को पढ़ना ही काफ़ी नहीं है, आप वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि जब वीडियो को देखते हो सुनते हो तो आपकी रिटेनिंग पावर इंक्रीज़ होती है, उसके बाद आप इस कंटेंट को पढ़ सकते हो। तो वन स्टॉप सोल्यूशन है, अगर आपके पास समय की कमी है तो ये कंटेंट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। आपके पास समय है, अगर आपने दूसरे सब्जेक्ट कवर ऑलरेडी कर लिए हैं, अच्छे खासे टेस्ट सीरीज लगा रहे हो, रिवीजन भी हो गया है, फिर आप अपने स्टैंडर्ड सोर्स को भी इसके साथ साथ अप्लाई कर सकते हो, उसको भी पढ़ सकते हो। अदरवाइज देखिए, वैसे तो मोस्टली टॉपिक आपको जो वहाँ पे मिलेंगे यहाँ से रिपीटेड ही टॉपिक मिलने वाले हैं, लेकिन कुछ टॉपिक आपको नया मिलता है तो आप वो यहाँ पे ऐड कर सकते हो। दोस्तों इसी के साथ हम इस सेशन को ओवर करते हैं। मैराथन सेशन को काफ़ी लंबा चौड़ा सेशन गया, कोई बात नहीं, नंबर भी यहाँ से आते हैं, सिलेक्शन भी यहाँ से आपको मिलेगा। I hope आप सभी लोग इसको अच्छे से देखोगे। थोड़ी बहुत कमियाँ अगर रह गई होंगी कोई बात नहीं, आप उसको अपने सोर्स से पढ़ सकते हो। इसी के साथ इस सेशन को हम लोग यहाँ पे एंड करते हैं। सभी बच्चों को जो इस साल का अटैम्प्ट दे रहे हैं, सभी को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट. अपने ऊपर बिलीव रखो, अपने नोट्स के ऊपर बिलीव रखो, जो दुनिया की फालतू नेगेटिव एनर्जी है उनसे दूर रहो, डाइवर्जन को कम से कम करो, अपना गोल, आपका मोटिव हमेशा आपके दिमाग में होना चाहिए। इसी के साथ एंड की इस सेशन के एंड, एंड करते हैं। Thank you very much, all the best, जय हिंद।